Hello and welcome dear student, आपका स्वागत है वन शॉट सीरीज में। और आज मैंने जो चुना है टॉपिक डिस्कशन के लिए वो है एसी अल्टरनेटिंग करंट। जी हाँ, Electromagnetic Induction की थ्योरी पर ही बेस्ड अल्टरनेटिंग करंट होता है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि दोनों चैप्टर ना अलग-अलग अपने-अपने तरीके से काम करें। तो, अ, पूरी तरीके से आपको ध्यान देना है कि अल्टरनेटिंग करंट जो है, एक तो वेटेज भी इसका काफी अच्छा है, चैप्टर छोटा है, वेटेज अच्छा है, मतलब टोटल 6 मार्क का ये चैप्टर आता है विथ ऑप्शन। और विदाउट ऑप्शन अगर कंपल्शन का बात करें तो कंपल्शन में ये 4 मार्क्स का आता है। अच्छा, कई बच्चे इसमें घबरा जाते हैं कि यार अल्टरनेटिंग करंट जो है ना वो थोड़ा डिफिकल्ट लगता है। क्यों लगता है? इसके पीछे का एक ही रीजन है, साइन और कॉस और इंटीग्रेशन इसमें भर भर के आते हैं। तो हमें वही कोशिश करनी है कि किस तरीके से उस पर उसकी जो शॉर्टकट्स हो गए या फिर उस पर इस तरीके से काम किया जाए कि हमें यह चैप्टर जो है स्मूथली कवर करते आना चाहिए। ठीक है, तो शुरू करते बच्चों यहाँ से। सबसे पहले तो हमको इसमें डिस्टिंग्विश करना जरूरी है कि जो सोर्स ऑफ एनर्जी है, हम जो कंसीडर कर रहे हैं इलेक्ट्रिक करंट का जो सोर्स है, ऐसे हमारे पास दो सोर्सेस है। एक जो कन्वेंशनली हम इस्तेमाल करते हैं जो कि होता है सेल या फिर बैटरी, जिसको इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है। हमारा पूरा Current Electricity का चैप्टर जो है वो इसी पर बेस्ड था कि हम एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में करंट भेजते हैं। इसमें दो पोलैरिटीज होती है, एक जो होती है जिसको हम लोग हाई पोलैरिटी को most of the time plus बताते हैं, राइट, और ये प्लस बताते हैं, और जो लो होता है पोटेंशियल उसको माइनस बताते हैं। इसमें एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में ही करंट जो है पास होता है। अच्छा, सेकंड जो है वो है अल्टरनेटिंग करंट सोर्स, जो एसी जनरेटर, जो कि इसके पहले वाले चैप्टर में था, लेकिन मैं इसको यहां पर रिवाइज करके देने वाला हूं। AC generator is the source of AC alternating current. ये एसी सिर्फ नॉमिनल बताया जाता है, एसी मतलब अल्टरनेटिंग करंट, अल्टरनेटिंग वोल्टेज, ये दोनों को हम लोग पैरेलली लेने वाले हैं। अच्छा, <clears throat> the polarity of voltage और करंट पीरियोडिकली चेंजेस, रिवर्सेस, और इसका सिंबल ये है। कैसे होता है चेंज, इस पर हमें काम करना है। तो आगे वाला टॉपिक जो है बच्चों वो है एसी जनरेटर से रिलेटेड। तो मैं इसको थोड़ा सा ऐसे समझाऊँगा। देखो, मेरे पास ये एक बुक है, है ना, साइंस एनसाइक्लोपीडिया की बुक है। आप ऐसे विजुअलाइज करके चलो कि यहाँ बराबर एज एज से मैं एक फ्रेम अज्यूम कर रहा हूं, मतलब मेरे पास एक ऐसा फ्रेम है, राइट, और उस फ्रेम पर मैंने कॉपर वायर की वाइंडिंग दे दी है। मैंने क्या किया, उस फ्रेम पर कॉपर वायर की वाइंडिंग दे दी है। तो 1 number of turn, second turn, third turn, ऐसे एन नंबर ऑफ टर्न्स का इस्तेमाल मैंने यहाँ पर किया।
अच्छा, इसको, इस फ्रेम को, अभी फ्रेम मतलब जो कॉइल मैंने कंसीडर की है, है ना, रेक्टेंगुलर कॉइल इस तरीके से, इस कॉइल को उठा के मैंने इस डायरेक्शन में रख दिया। तो ऐसा क्यों दिखा रहा हूं, क्योंकि मुझे ना बोर्ड में डायग्राम दिखानी है। तो मेरे लिए बच्चों क्या होगा, मुझे इस साइड से अगर बात करूं तो मुझे सिर्फ ये साइड दिखने वाली है, ये साइड मतलब जो वायर था, वायर ऐसे जाके ऐसे आया, ऐसे अंदर गया, फिर वाप-, वापस से ऐसे कुछ आ रहा है। तो स्पेसिफिकली इसका जो एरिया है, ये एरिया हमें नहीं दिखेगा, हमें जो है वो साइड दिखने वाली है। तो वो साइड मैं यहां पर दिखाने वाला हूं। तो ये साइड मैंने यहां पर दिखा दी, समझ में आ गया, वो साइड मैंने दिखा दी। दूसरा टास्क जो है, हमने एरिया वेक्टर के बारे में पढ़ा है। तो एरिया वेक्टर जो होगा ना, ये बॉडी है, ये, ये कॉइल है और इसका एरिया वेक्टर, तो एरिया वेक्टर निकालने का तरीका ये होता है, इसका जो सरफेस है इस सरफेस पर डाल दो नॉर्मल। तो इस सरफेस पर मैंने नॉर्मल डाल दिया, तो ये जो नॉर्मल है बच्चों, that is its area vector. Okay, तो सेकेंड टास्क भी जो मेरा है मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर दिया है कि यहाँ मैंने दे दिया एरिया वेक्टर। अच्छा चलिए, एरिया वेक्टर भी मेरे पास आ गया। ओके, फिर टर्म क्या है, फिर क्या है, मुझे ना अभी इमेजिन करना है कि मैं जिस रूम में ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो मैं इमेजिन करूँगा कि इस पर्टिकुलर डायरेक्शन में नॉर्थ पोल है और यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड लाइन आ रही है और इस डायरेक्शन में साउथ पोल है। तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन, और मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है। यूनिफॉर्म का मतलब जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती है वो एक दूसरे को पैरेलल है। तो ऐसे मुझे रिप्रेजेंट करना हो तो मैं यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड को कुछ इस तरीके से दिखाऊंगा। ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, राइट। तो ये मैग्नेटिक फील्ड को दिखाने का तरीका ये होगा। अच्छा, ये जब ऐसे मैं लाता हूँ तो, तो मुझे एक बात समझ में आ रही है कि this magnetic field vector which I will call B bar is parallel to what? Is parallel to A bar, right? Is parallel to what? Is parallel to A bar. अच्छा चलो इसको मैं दिखाता हूँ। Is parallel to A bar. ये यहाँ पर A bar था ना मेरा, राइट? यहीं पर तो A bar था। ओके, अभी करना क्या है, इस फ्रेम को करना है रोटेट। इमेजिन करना है कि इस फ्रेम को आप कर रहे हो रोटेट। तो जैसे इस साइड से देखते हैं तो इसका रोटेशन शुरू हो गया। तो रोटेशन जब होता है तो इस तरीके से ये रोटेट होना शुरू हो जाएगा। देखिए ये जो टॉपिक है एसी से रिलेटेड है, लेकिन मैं इसके पहले वाला चैप्टर जो था उससे कंक्लूड कराने वाला हूँ, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगने वाला, बस इसको, अ, हल्के से मतलब कवर कर लेते हैं, एटलीस्ट समझ में तो आए कि क्या चीज़ हो रही है। तो Electromagnetic Induction के हिसाब से यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसी थी and the area is rotated, तो एसोसिएटेड फ्लक्स जो है, जो कॉइल के एरिया के साथ में जो फ्लक्स एसोसिएटेड था दैट इज चेंजिंग। यहाँ मैक्सिमम पास हो रहा था, यहाँ पर जीरो हो गया, फिर मैक्सिमम हो गया। तो इसमें क्या करना है बच्चों, flux associated with coil is changing. तो मैं अभी उसी कॉइल को ले लेता हूं, और ये जो कॉइल है ये रोटेट हुई है और रोटेट होके अज्यूम कर लीजिए यहाँ तक आई है। तो रोटेशन के बाद आपको पता चला कि एरिया वेक्टर जो है, एरिया वेक्टर भी तो रोटेट हो गया। तो जो एरिया वेक्टर, जो एरिया वेक्टर मेरे लिए यहाँ पर था, यहाँ पर था, तो एरिया वेक्टर रोटेशन होके यहाँ पर एरिया वेक्टर आ गया। तो कॉइल जो है, कॉइल रोटेट हो गई by an angle theta, okay, by an angle theta. तो एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड जो था पहले पैरेलल था, now it has also made an angle of theta, ये भी थीटा ही तैयार हो गया है, राइट। ये दोनों एंगल थीटा यहाँ पर मिल चुके हैं। अच्छा अभी क्या, तो अभी ये है कि मैं फ्लक्स जो है, मैग्नेटिक फ्लक्स जो है, flux which is B A cos theta होता था, मैं ऐसे दिखा दूँगा। लेकिन जो कॉइल है मैंने आपको बताया इसमें नंबर ऑफ टर्न्स है, एन नंबर ऑफ टर्न्स है, तो मैं बोलूँगा कि भाई एन नंबर ऑफ टर्न्स होने की वजह से टोटल फ्लक्स जो है वो मिलेगा N B A cos theta. चलो यहाँ तक आ गए। फिर अभी और एक कंडीशन डालते हैं कि मैं ना इसका रोटेशन का जो रेट था, इसका जो रोटेशन का रेट था वो मैं फिक्स करा देता हूँ। I am going to assume that it is rotating with constant angular velocity. तो अगर कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी है तो मैंने रोटेशनल डायनेमिक्स में आपको पढ़ाया है, if omega is constant over here so you can say omega can be theta by T, so therefore theta can be equal to omega T. तो इस रिजल्ट का इस्तेमाल, इस रिजल्ट का इस्तेमाल मैं करने वाला हूँ, कहाँ करने वाला हूँ, तो यहाँ। सो बच्चों फाई इज इक्वल टू आ गया N B A cos theta की जगह पर रख देता हूँ omega T. So E M F जो होता है वो होता था minus d phi by d t, तो minus d phi by d t minus N B A, और क्योंकि differentiation with respect to time है तो अंदर सिर्फ रह जाएगा कॉस, तो कॉस ओमेगा टी। इसको डिफरेंशिएट करने के बाद यहाँ रिजल्ट क्या मिलने वाला है, तो E इक्वल टू, <clears throat> क्योंकि माइनस एन बी ए है तो माइनस एन बी ए और कॉस को डिफरेंशिएट कर दिया तो माइनस, डिफरेंशिएट कर दिया तो minus omega sine omega t. इसमें माइनस और माइनस, ठीक है, प्लस हो गया तो एन बी ए ओमेगा और बच्चों यह आ गया sine omega t, right. So E is equal to this value we have got. Yes, this is one of the most important result which we have got. एक चीज और पता चली है कि what ever, what ever, देखिए बच्चों ई एम एफ जो है इसको हम कहते हैं ई एम एफ। थोड़ी देर के लिए अज्यूम कर लो ई एम एफ मतलब इसकी वर्क करने की एबिलिटी। क्या वर्क करने की ability, you can say charge को सर्कुलेट कराना है पूरे सर्किट में, तो जो उसको एबिलिटी मिली है उसी को हम ई एम एफ करने वाले हैं। यहाँ पर, यहाँ तो कोई फिजिकल कोई सेल तो अटैच नहीं है, यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड और मैकेनिकल एनर्जी का ही इस्तेमाल हो रहा है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कराने के लिए। तो E is equal to ये फॉर्मूला मिल चुका है, ये इंपॉर्टेंट है। तो मैं इसमें जो है ना इसको, इसको कह दूँगा ई नॉट, तो ई नॉट आ गया एन बी ए ओमेगा, और हालाँकि ओमेगा आपको पता है twice pi into frequency. तो इसको कहा जाएगा, इसके बाद इसको कहा जाएगा पीक वैल्यू ऑफ ईएमएफ। इसको क्या कहा जाएगा? पीक वैल्यू ऑफ ईएमएफ। ठीक है बच्चों, तो इसको कहा जाएगा पीक वैल्यू ऑफ ईएमएफ। ये, ये एक इंपॉर्टेंट है। तो फिर मेरे पास जो फॉर्मूला है, that formula ये बन जाएगा E equal to E naught sine omega T. तो जो मुझे इस चैप्टर में आपको बताना है, जो मुझे इस चैप्टर में बताना है, ये पूरा मतलब पूरा के पूरा चैप्टर जो है ना, इसका जो दिल दिमाग सब कुछ है, दिल दिमाग गुड़ना गुड़गा गुड़गा नहीं गुर्दा किडनी, सारा का सारा यही है, मतलब यही सारा काम करने वाला है। इसीलिए भाई इसको वेटेज दिया मैंने, इसको एक्सप्लेन करा दिया। तो ये पहले वाले चैप्टर में भी है आपको, इसके पहले वाला Electromagnetic Induction, तो उसमें भी आपको अच्छे तरीके से इसको समझना पड़ेगा। अच्छा, ये क्या दिखा रहा है समझ लो, E equal to E naught sine omega T, okay, omega तो कांस्टेंट था, तो ये चीज हूबहू यही चीज आपने कहां पर देखी है? आपने देखी है सिंपल हार्मोनिक मोशन चैप्टर में, राइट। <clears throat> ये कहां देखी है? ये देखी है आपने सिंपल हार्मोनिक मोशन चैप्टर में, जिसमें ये जो थी ये पीक वैल्यू थी और ये जो वैल्यू थी ये इंस्टेंटेनियस वैल्यू थी। तो बच्चों मैं और एक चीज यहां पर ऐड कर दूं तो देखिए क्या होगा, इसके अक्रॉस इस तरीके से ईएमएफ जनरेट हो रहा है और इसका जो डायग्राम होता है E equal to E naught sine omega T का जो डायग्राम होता है वो कुछ इस तरीके से निकालते हैं हम लोग, क्योंकि ये साइन को फॉलो करता है तो मैं यहां दे देता हूं ओमेगा टी। और अभी एक चीज आपको बहुत ही क्लियरली अंडरस्टैंड होगी, मैं कुछ इस तरीके से ये पैरेलल लाइंस डाल देता हूं और मुझे क्या करना है ना, ये वाई एक्सिस जो है ये ईएमएफ से रिलेटेड है और x axis omega T, omega T मतलब इन सिंपल शॉर्ट थीटा। अच्छा ये टिल्ट दिख रहा है ना, कोई बात नहीं, सीधे हो गया। तो अभी करना क्या, देखो क्या होता है, यह है आपका sine omega T. Omega T की वैल्यू क्या आ सकती है, तो जीरो आ सकती है, थर्टी डिग्री आ सकती है, फोर्टी फाइव आ सकती है, नाइन्टी आ सकती है। लेकिन अगर छोटे-छोटे टर्म्स लिए जाए तो बहुत लंबा हो जाएगा, है ना। तो इसमें कौन-कौन से एंगल प्रोमिनेंटली लिए जाते हैं, जीरो रेडियन, फिर आता है पाई बाई टू रेडियन, फिर आता है पाई, फिर आता है थ्री पाई बाई टू, है ना, फिर आता है टू पाई। तो इसको ध्यान रखने का, अ, मतलब रिमेंबर करने का तरीका है zero, one pi by two, two pi by two, three pi by two, four pi by two, right. और फिर ये आ गया फाइव पाई बाई टू।
क्योंकि जैसे ही जीरो होता है तो sine of zero value zero होने वाली है, साइन जीरो जीरो होने वाला है, और जीरो मल्टीप्लाई बाय एनीथिंग क्या होगा, जीरो होगा। तो यहाँ से शुरुआत तो हो गई है। अच्छा, पाई बाई टू पर क्या होगा, तो साइन अगर पाई बाई टू रख दे, पाई बाई टू का मतलब होगा नाइनटी। साइन नाइनटी क्या है, साइन नाइनटी क्या होगा, साइन नाइनटी वन होगा, तो one multiply by E naught, E naught, तो ये प्लस ई नॉट आ गया। अच्छा, साइन होने की वजह से इसका ग्राफ थोड़ा ऐसे आता है, ऐसे नहीं होगा कि स्ट्रेट लाइन आप जोड़ दो। कुछ कुछ बच्चे तो क्या कर देते हैं ना, ऐसे जोड़ देते हैं, बोलते हैं हाँ यही है। ऐसे नहीं बच्चों, ट्रायंगल नहीं तैयार करना, ये स्ट्रेट लाइन नहीं तैयार करना है, यहाँ पर स्ट्रेट लाइन से अलग होता है ये सारा। फिर क्या होगा, pi value, sine of pi, sine one eighty degree क्या होता है, साइन वन एटी डिग्री होता है जीरो, ये आ गया। फिर ये ग्राफ यहाँ तक आ गया। फिर क्या हो गया, three seven, sorry, two seventy, three pi by two, two seventy, sine two seventy, तो साइन टू सेवेंटी वाली वैल्यू ये यहाँ पर रख दिया, तो sine two seventy value minus one होती है, minus one into E naught, minus E naught, बस यही चलता रहेगा। साइन टू पाई जीरो, बस यही चलता रहेगा। तो इस तरीके से हमें जो दिख रहा है ये दिख रहा है बच्चों अल्टरनेटिंग वोल्टेज। तो अल्टरनेटिंग वोल्टेज जिसका पोलैरिटी हर समय चेंज हो रहा है, जो इसके पहले वाले इसमें मैंने स्टेटमेंट दे दिया था, AC generator is the source of AC, the polarity of voltage और current alternately changes and periodically reverses. Okay, फिर अभी दूसरा लॉजिक ये है, दूसरा पॉइंट ये है कि चलो ये हो गया ईएमएफ से रिलेटेड, करंट का क्या होता होगा, करंट को क्या होता होगा या करंट से रिलेटेड क्या होता होगा। तो बच्चों गौर करने वाली बात यहाँ पर यह होगी कि करंट का अगर मुझे फार्मूला देना है, बस सेम वे में करंट का फार्मूला दूँगा और बताऊँगा current I equal to I naught sine, और यहाँ लिख दूँगा मैं ओमेगा टी प्लस फाई। तो फिलहाल के लिए मैं फाई डाल देता हूँ। अब बोलोगे सर ये फाई कहाँ से आ गया, ये कहाँ से आ गया और ये क्यों आ गया और कैसे है, इसका मतलब क्या है। तो फाई जो होगा फेज डिफरेंस होगा। ऐसे नहीं था कि आज तक बेचारा एक रजिस्टर ही हमारे साथ काम कर रहा था, अभी रजिस्टर के अलावा, अभी रजिस्टर के अलावा कैपेसिटर भी है और इंडक्टर भी है। तो ये दोनों जो है ना, ये बहुत अलग तरीके से काम करते हैं। ये दोनों डिवाइस खुद के पास ना एनर्जी भी स्टोर करके रख सकते हैं, तो इसी वजह से इनका बिहेवियर थोड़ा अलग हो जाएगा। तो हमें ये चीज समझनी है, नॉट नेसेसरी कि voltage and current every time every second same way increase होगा या डिक्रीज होगा, ऐसे नहीं होने वाला। तो चीज जो होने वाली है, जो समझ में आ रहा है, ये जो होने वाला है वो ही इंपॉर्टेंट है। वो जो होने वाला है वो ये है कि जो फाई की वैल्यू है that will be different for different resistors and will be different for different combinations.
रजिस्टर के लिए अलग, कैपेसिटर के अलग, इंडक्टर के लिए अलग, इंडक्टर कैपेसिटर के कॉम्बिनेशन के लिए अलग, रजिस्टर कैपेसिटर के लिए अलग। अरे बाप रे बाप, इतने सारे कॉम्बिनेशंस बनाए जाएँगे तो इतने सारे कॉम्बिनेशंस का करना क्या है? करना कुछ नहीं है। मैं हूं यहाँ पर, मैं आपको अच्छे तरीके से इसको कैसे याद रखना है वो सारा सारा समझा दूंगा। बस मुझे सिर्फ आपका एक नॉलेज, छोटा सा रिक्वायरमेंट है, वेक्टर का एडिशन और सब्ट्रैक्शन का नॉलेज, और दूसरी चीज वेक्टर का रिजल्टेंट कैसे निकाला जाए वो। बस इन दोनों के अलावा मुझे आपसे कोई और रिक्वायरमेंट नहीं होगी। और बाकी जो चीज़ ज़रूरी है मैं अभी यहाँ पर एक एक करके बताने वाला हूँ। तो चलो फाइव आ गया, ये करंट की वैल्यू आ गई। बच्चों ये जो है ना, इसे कहा जाएगा इंस्टेंटेनियस करंट, और ये जो है ना आई नॉट, इसको कहा जाएगा इसके बाद पीक वैल्यू ऑफ करंट। तो मेरे पास आपके लिए ना कुछ चीजें हैं, क्या चीजें मैं समझा दूं यहाँ पर। जो रिक्वायरमेंट है मेरे लिए, मेरे पास आपके लिए वो ये है जो आपको बहुत गहराई से ध्यान में रखना है। सबसे पहली चीज जो आपको ध्यान में रखनी है, हमारे पास जो आने वाला है, एक आने वाला है इंस्टेंटेनियस, ये आने वाला है इंस्टेंटेनियस। तो इंस्टेंटेनियस देखिए मैं एक फॉर्मूला लिख देता हूँ, E equal to E naught, ये sine omega T, I equal to I naught sine omega T, ये प्लस फाइव कर देता हूँ। तो ये दो यहाँ पर मैं लिख के रख देता हूँ कि हाँ है। मेरे लिए जो रिक्वायरमेंट होगी, रिक्वायरमेंट में सबसे पहले रिक्वायरमेंट जो होगी वो होगी कि इंस्टेंटेनियस चीज़ क्या है। तो इंस्टेंटेनियस चीज़ है क्या? तो इंस्टेंटेनियस जब भी आता है तो आपको ये समझना है ई या फिर हम लोग आई के बारे में बात कर रहे हैं, मतलब इसके बारे में बात कर रहे हैं, या तो इसके या तो इसके, मतलब दिया है इस तरीके से। तो सबसे पहली चीज हो जाएगी इंस्टेंटेनियस की। दूसरी चीज जो हो जाएगी वो हो जाएगी पीक वैल्यू। दूसरी चीज हो जाएगी पीक वैल्यू ऑफ या तो करंट या फिर वोल्टेज, जैसे भी दिया हो। तो उसके अनुसार अगर बात करूं तो पीक वैल्यू मतलब क्या, या तो ई नॉट या आई नॉट। तो पहले करंट लिखा तो मैं पहले आई नॉट लिख देता हूं या फिर ई नॉट, ये होती है पीक वैल्यू। तीसरी जो चीज ध्यान में रखनी है आपको वो होगी एवरेज वैल्यू, वो होगी एवरेज वैल्यू। तो एवरेज वैल्यू ऑफ करंट, पहले करंट पे बात कर दूं या फिर या फिर या फिर वोल्टेज। इसमें दो चीजें होगी बच्चों, इसमें दो चीजें होगी। पहला होगा ओवर full cycle, full cycle मतलब ऐसे पूरा के पूरा वेव, तो पूरा के पूरा वेव समझ लो, पूरा के पूरा वेव जो होता है वो zero to two pi radian का होता है। अगर टाइम पीरियड में बात करूँ तो zero to time period T होता है। तो एवरेज ओवर फुल साइकिल अगर बात करूँ तो ये ऊपर वाला और ये नीचे वाला, ऊपर का एरिया पॉजिटिव नीचे का एरिया निगेटिव, इस तरीके से इसका आंसर आने वाला है जीरो। या फिर हम इंटीग्रेशन के बाद भी लाने वाले आंसर जीरो ही आने वाला है। और दूसरी चीज जो होगी इसमें ही, दूसरी चीज जो होगी वो होगी ओवर हाफ साइकिल, ये होगी ओवर हाफ साइकिल। तो हाफ साइकिल मतलब या तो ऐसे है ना, यहाँ से देखिए हाफ साइकिल, ये तो फुल साइकिल है, या तो जीरो से पाई तक या फिर पाई से टू पाई तक, बोर्ड में तो यही लेना है। मीनवाइल, मीनवाइल अगर आप एंट्रेंस के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो बीच की भी कंडीशन आने वाली है, लेकिन फिलहाल मैं इतना बात करूँगा, या तो जीरो टू पाई या फिर पाई टू टू पाई। तो इसमें कंडीशन ये है, तो ये हाफ वेव, ये हाफ वेव है, ये हाफ वेव है, तो हाफ वेव जो होगा इस पर मुझे एवरेज निकालना है, या तो फिर I average निकालूँगा जो कि हमें two I naught by pi मिलने वाला है, या फिर ई एवरेज मिलने वाला है two E naught by pi, ये ध्यान में रख लो। और लास्ट सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज होने वाली है, लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो होने वाली है वो ये होने वाली है यहाँ पर फोर्थ पॉइंट, यस यही सबसे इंपॉर्टेंट है, R M S value. R M S मतलब root mean square value, R M S value root mean square value, तो root mean square, square value I R M S मैं लिख लूंगा I naught divided by root two, या फिर अगर मुझे ई आर एम एस के बारे में बात करना है, वोल्टेज के बारे में बात करना है, आर एम एस वैल्यू, तो ये होगा E naught by root two. आपको पूरा चैप्टर पढ़ने के पहले ना इनको कैटेगराइजेशन करना जरूरी होगा कि ये क्या है, ये बंदे किस तरीके से काम करते हैं। फॉर्मूला तो एक ही होगा, एक ही होगा, या फिर फॉर्मूला तो कुछ इसी तरीके से दिखने वाला है। इसमें आपको इंस्टेंटेनियस मिल गया, पीक मिल चुका है, और पीक से, पीक से आपको एवरेज मिल चुका है। जब बताया नहीं जाए तो ये actually full over half cycle ही होता है, क्योंकि फुल साइकिल का मीनिंग तो सबको पता है, तो फुल साइकिल पे बात करना मीनिंगलेस होता है एक्चुअल में। लेकिन एंट्रेंस में अगर पूछा जाए कि ओवर फुल साइकिल तो आप झट से जीरो आंसर दे देना, हाफ साइकिल पर जीरो नहीं आता है, ये इंटीग्रेशन के बाद हमको निकालना है, two E naught by pi आता है या फिर two I naught by pi आता है। फिर आर एम एस जो है ना यही इंपॉर्टेंट है, यही सबसे मतलब मेन जो इसका एक्टिवेशन जो होगा, जो हमें काम करवाना है जिससे, ये यही होता है। इसको आर एम एस वैल्यू को ना कई बार ऐसे भी बताया जाता है, इसको कहा जाता है इफेक्टिव वैल्यू, इसको कहा जाता है इफेक्टिव वैल्यू, या फिर वर्चुअल वैल्यू भी कहा जाता है, या फिर कहा जाता है कि जैसे कोई गैल्वानोमीटर है, वोल्टमीटर है, so value measured बाय जो डिवाइसेस हो गए, जैसे कि वोल्ट मीटर होगा या फिर एमीटर होगा या फिर गैल्वेनोमीटर होगा, ये जो डिवाइसेस जो वैल्यू मेजर करके दिखा पाते हैं, उसमें भी दो टाइप है, अलग टाइप है, हमें एसी के बारे में बात करना है। तो अभी फिलहाल जैसे देख लीजिए, तो आरएमएस वैल्यू का मतलब होता है या तो इफेक्टिव वैल्यू, या फिर इसको वर्चुअल भी कहा जाता है, या फिर वैल्यू मेजर्ड बाय वोल्ट मीटर या फिर एमीटर। ये इंपॉर्टेंट है आरएमएस वैल्यू हमारे लिए। अगर कोई बता दे आपको कि a source operates on 220 volt, a source, sorry extremely sorry, a device operates on, extremely sorry, device operates on 220 volt. जब कोई आपको ऐसा बता दे अ डिवाइस वर्क्स ऑन 220 वोल्ट, तो आपको समझना है ये 220 वोल्ट क्या है। क्या 220 वोल्ट इंस्टेंटेनियस है, पीक है, एवरेज है या आरएमएस है? तो जब बताया जाए ए डिवाइस वर्क्स ऑन, तो कोई भी डिवाइस काम करता है आरएमएस वैल्यू पर, कोई भी डिवाइस काम करता है आरएमएस वैल्यू पर, एवरेज पर काम नहीं करता है। जो अगर बल्ब में कोई बल्ब लूँ तो बल्ब अगर ऑन कर दिया जाए तो बल्ब ऑपरेट होगा आरएमएस वैल्यू पर, ना कि एवरेज या फिर ई नॉट या फिर आई नॉट या फिर इंस्टेंटेनियस पर नहीं। किस पर काम करने वाला है? आरएमएस पर ऑपरेट होने वाला है, ये बात समझ लो। तो मैं बोलूँगा इस चैप्टर का मेन स्लाइड तो यही है, इसको आपको ध्यान में रखना है, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। <clears throat> फिर एक सम यहाँ पर दिया है, ये तो इजीली आप सॉल्व कर सकते हो, तो मैंने आपको 1 मार्क का क्वेश्चन है, बोर्ड से लिया है। An alternative EMF is given by E equal to 220 sine omega t. तो इसको देख के आपको समझ रहा है बात, इसको अगर कंपेयर करूँ मैं E equal to E naught के साथ में, फिर आ जाएगा साइन और ये ओमेगा टी, हाँ यही है। इसमें पूछा है what will be the value at t equal to t by twelve. Okay, तो यहाँ जो स्मॉल टी दिख रहा है ना, इसका ये मीनिंग दिया गया। ओमेगा क्या होता है, तो ओमेगा जो होता है omega twice pi divided by आप टाइम पीरियड ले सकते हो, ले सकते हो, बस वैल्यूज रख देना बच्चों। 220 sine omega t, 220 sine omega 2 pi by T multiply by small T की जगह पर टी बाई ट्वेल्व, कैंसिलेशन करवा दो, पाई बाई सिक्स आ गया, sine pi by six one by two होता है। चलो 220 का हाफ हो गया 110। तो इस तरीके से ये एक रिजल्ट हमारा है। ओके चलिए, अभी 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 जो हमने जितना बात किया उसी पर आगे कंटिन्यूएशन होता है। एवरेज और mean value of alternating EMF क्या होता है, राइट? एवरेज वैल्यू क्या होता है समझ लो इसको।
एवरेज और mean value of alternating EMF और current over full cycle is always zero, जो तो पहले ही बता दिया था। Over full cycle is always zero. Okay, therefore average और mean value is always defined over half cycle. ये फुल साइकिल का जीरो आ गया किस्सा, और ओवर हाफ साइकिल होता ही होता है, है ना। Defined over half cycle, defined over half cycle. तो एक्सप्रेशन भी फाइंड आउट करना है हमको, इसका एक्सप्रेशन भी फाइंड आउट करना है, और किस तरीके से, चलो देखो इसमें कैसे करना है, एवरेज वैल्यू फाइंड आउट कैसे करते हैं। तो देखिए हाफ साइकिल पर मुझे आंसर इसका देना है, मैं इसको ऊपर उठा दूं। चलो एवरेज के लिए किस तरीके से काम करना है वो समझ लो। सबसे पहले तो एवरेज किस चीज का निकालना है, वैल्यू ऑफ अल्टरनेटिंग ईएमएफ बोला है, तो ईएमएफ पर फोकस करते हैं। Let E equal to E naught sine omega T, ये हो गया, ये पहली स्टेप हो गई। फिर average over half cycle is given by, तो फॉर्मूला देखिए E average is equal to, formula किस तरीके से समझ लो। फॉर्मूला ऐसे होता है, आपको ऊपर भी इंटीग्रेशन देना है और नीचे भी इंटीग्रेशन देना है। तो over half cycle, over half cycle, तो मैं ओवर हाफ साइकिल के लिए जीरो टू इस्तेमाल करने वाला हूँ। देखिए अलग-अलग एक्सप्रेशंस हो सकते हैं इसके, लेकिन आंसर एक ही आने वाला है। तो ओवर हाफ साइकिल अगर देना है तो हाफ साइकिल मतलब टी डिवाइडेड बाय टू, क्योंकि पूरी एक जो साइकिल है वो पूरी एक साइकिल टाइम पीरियड टी की होती है। तो अगर एक पूरी ऑसिलेशन, एक पूरी साइकिल टाइम पीरियड टी की है तो हाफ जो है वो टी बाई टू की हो गई। ओके, यहाँ पर भी मुझे zero to T by T T लेना है। आप सोच रहे हो कि ये कहाँ से आ गया, समझ लो हम कोई एक्सपेरिमेंट अगर करते हैं बच्चों, तो एक्सपेरिमेंट में अलग-अलग ऑब्जर्वेशन जो होते हैं, मान लीजिए पांच ऑब्जर्वेशन मैंने ले लिए, तो मैं उन पांचों की वैल्यू ऐड करा देता हूँ और डिवाइडेड बाय फाइव करता हूँ। क्यों? कि मुझे मीन वैल्यू मिले, है ना, वो एक तरीका होता है। लेकिन जब इसका अगर शेप देखोगे तो आप शेप जो है साइन कर्वेचर में आ रहा है, तो इसकी वजह से ना यहाँ पर वैसे डायरेक्टली सॉल्व नहीं होगा, ये इंटीग्रेशन से सॉल्व होने वाला है। तो ये इसका ही तरीका होता है जो हम एवरेज निकालते हैं, उसका ही मॉडर्न तरीका है। ओके, दिखने में थोड़ा सा डरावना लगता है, लेकिन वही तरीका है जो आप स्कूल में करते थे, लेकिन थोड़ा अलग दिख रहा है। अच्छा, इसमें क्या लिखा जाए तो जो ईएमएफ की वैल्यू है तो ई वैल्यू और इसको इंटीग्रेशन में dt के साथ वेरी करना है, टाइम के साथ वेरी करना है। नीचे क्या, तो नीचे डाल देते हैं dt, ये इतना आप कर सकते हो। ओवर हाफ साइकिल बोलने की वजह से मुझे ऐसा इसमें लिखना पड़ेगा। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। तो E average is equal to मैं ऊपर zero to T by two और ये जो दिख रहा है E, E naught sine omega T लिख देता हूं और यहां पर डी टी लिख देता हूं और divided by zero to T by two और ये लिख देता हूं डी टी। तो चलो नीचे का तो टर्म ले लो, integration of D T is what, T, integration of D T is what, T, small T. ऊपर से ई नॉट निकल गया। आप इंटीग्रेशन ऑफ डी टी में यहाँ पर दे देता हूँ, अगर किसी को तकलीफ हो तो। Integration of D T is nothing but small T, इसमें लिमिट लगवा दो आप zero to T by two, upper limit आ जाएगी यहाँ पर माइनस ये लोअर लिमिट आ जाएगी, तो फाइनल क्या बचेगा बच्चों, टी बाई टू, है ना, ऐसे बचने वाला है। तो यहाँ पर T by two, by two वाला टू आ गया ऊपर, बाई टू वाला टू कहाँ आ गया, ऊपर आ गया, बाई टू वाला टू ऊपर आ गया, ओके। फिर ये आ गया zero two sine omega T और ये डी टी। अभी इसको इंटीग्रेट कराना है two E naught by T, चलो इंटीग्रेट करवाते हैं, क्या आएगा बच्चों। तो साइन जो होता है ना वो होता है निगेटिव, साइन का आंसर क्या होता है, निगेटिव होता है, राइट। तो साइन का पहले तो साइन का इंटीग्रेशन ले लेते हैं, वो होता है negative cos omega T divided by, क्योंकि इसमें ओमेगा टी था तो इसका डिफरेंशिएशन में ओमेगा बच जाएगा, ये आ गया zero to what, T by two. फिर ये माइनस साइन और ओमेगा को इधर ला दो, so minus two E naught by omega को अलग, अंदर बच गया कॉस, तो कॉस ओमेगा और ये अपर लिमिट यहां पर डाल दो आप T by two minus cos omega और लोअर लिमिट है जीरो, ठीक है। तो इससे अभी आगे बढ़ते हैं, आगे क्या होगा, तो minus E average is equal to minus two E naught by omega, है ना। तो कॉस ओमेगा को ऐसे लिखते हैं, हम्म, तो कॉस ओमेगा, कॉस ओमेगा मतलब two pi by capital T into that T by two now, है ना, ओमेगा की जगह टू पाई बाई टी और ये minus cos of zero is equal to minus two E naught by omega. Cos देखिए टी टी कैंसिल हो गया, टू टू कैंसिल हो गया, तो कॉस पाई बचता है। कॉस पाई का आंसर आता है माइनस वन, माइनस वन, ये माइनस साइन और इसका वन, तो ये बच्चों आ गया माइनस टू, तो minus two E naught by omega, omega को भी लिख देता हूं मैं, omega is two pi divided by capital T और इसका ऊपर का आंसर आ गया माइनस टू, ऊपर का आंसर आ गया माइनस टू, राइट। तो अभी क्या होगा, ये माइनस माइनस टू इसको कैंसिल करा दो, है ना, तो टू ई नॉट, इसमें कुछ तो और एक दिक्कत क्या रह गया, हाँ ये टी, ये टी रह गया ना मेरा, राइट। तो ये टी और ये टी कैंसिल हो चुका है, तो two E naught by pi, so E average is equal to, तो इस तरीके से बच्चों मैं इंटेंशनली आपको डेरिवेशन करा के दे रहा हूँ कि कहाँ गड़बड़ हो सकती है। जैसे मेरे से गड़बड़ क्या हो गई, तो ये टी को मैंने कैरी नहीं किया, उस साइड में जाते जाते ना कैरी नहीं की कर पाया तो रह गया था, तो ये आपको समझना पड़ेगा यहाँ पर। तो ई एवरेज जैसा है two E naught by pi आ चुका है, तो क्वेश्चन में ई एवरेज पूछा है उसके हिसाब से ही आंसर निकाला है। अगर I R M S पूछता, अगर I R M S होता तो I R M S का रिजल्ट भी, R M S value of current का रिजल्ट भी टू, यहाँ पर ई नॉट की जगह क्या आता, आई not by pi ही आता, राइट, गॉट it. चलो अभी क्या पूछा गया इसमें, ऑब्टेन एक्सप्रेशन फॉर it, तो एक्सप्रेशन तो हमने मिला दिया, राइट। चलो आगे बढ़ते हैं। एक क्वेश्चन दिया गया है, if peak value of an alternating EMF is 100 volt, ये क्या वैल्यू है, ये वैल्यू है पीक वैल्यू। कौन सी वैल्यू है बच्चों, ये पीक वैल्यू है, इस पर थोड़ा ध्यान दो। तो पीक वैल्यू का मतलब इन्होंने जो दिया है, पीक वैल्यू का मतलब दिया 100, तो हमें ई नॉट की वैल्यू दी गई सीधे सीधे, right. What is the mean value over half cycle, तो इसमें भी बहुत क्लियर दे दिया है ओवर हाफ साइकिल, क्योंकि फुल साइकिल का अगर बात करें तो फुल साइकिल पर, फुल साइकिल पर तो जीरो ही आंसर आना था, हाफ साइकिल पर लाना है। तो हमें अभी आंसर मिल चुका है two E naught by pi, E naught की वैल्यू 100 रख दो, और हाँ टू डिवाइडेड बाय पाई की वैल्यू जो होती है, टू डिवाइडेड बाय पाई की वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली 0.637 आपको याद रखना है। 0.637 कितना, 0.637, 2 बाय पाई का मीनिंग 0.637, इससे काफी हद तक आपका मतलब सम सॉल्व करने में इजी हो जाएगा, आसान हो जाएगा। अननेसेसरी एग्जाम के टाइम में फिर वापस नहीं करना है इसको। तो 0.637 इंटू 100 कर दिया, ये आंसर आ गया। गुड, आगे यस, ये थोड़ा सा, अ, एडिशनल पॉइंट मैं करवा के ले रहा हूं, ये आरएमएस वैल्यू से रिलेटेड हो है। चलिए इसको समझते हैं क्या दिया गया है। डीसी मीटर जो होते हैं या एमीटर जो होते हैं, डीसी मीटर और एमीटर, उनमें एक प्रोविजन होती है, आपने कॉलेज में देखा होगा एक्सपेरिमेंट करते समय, जो डीसी मल्टीमीटर होता है उसमें दो नॉब्स होते हैं। जो मल्टीमीटर होता है, मान लीजिए ऐसे मल्टीमीटर है, उसमें दो नॉब होते हैं, इसमें से एक नॉब जो होता है ना वो ब्लैक कलर का होता है, है ना, एक ब्लैक कलर का होता है, अभी ब्लैक नहीं दिखेगा इसलिए मैं थोड़ा सा कलर में चेंज कर रहा हूँ, तो ठीक है, ये ब्लैक और एक ये जो होता है ये रेड होता है। तो ये बताता है कि आप वायर का पॉजिटिव टर्मिनल कनेक्ट करा दो, यहाँ निगेटिव कनेक्ट करा दो, है ना। तो इस तरीके से ये होता है। और यहाँ पर इसका मतलब डिफ्लेक्शन जो होगा, है ना, ये होगा, यहाँ पर रीडिंग्स होगा। ये इस तरीके से वोल्टमीटर मल्टीमीटर होते हैं। तो इसमें एक प्रोविजन क्या है कि करंट को आपको एक स्पेसिफिक डायरेक्शन से ही भेजना पड़ेगा। लेकिन अभी एसी के पास दिक्कत क्या है कि current is every second changing, current every second changing, alternately changing, ये हर समय चेंज हो रहा है। तो इसमें क्या होगा, अगर मैं डीसी एमीटर या डीसी वोल्टमीटर को अप्लाई भी कर देता हूँ तो दिक्कत इस बात की है कि every second the current will change its polarity. तो यहाँ जो डिफ्लेक्टर है that will not be able to deflect to anywhere else. ये डीसी पे काम कर रहा है, एक स्पेसिफिक डायरेक्शन से करंट जाएगा, वो उधर जाएगा, करंट जीरो हो गया, ये वापस आ जाएगा, इसके लिए काम करा है इसको। और ये जो फ्रिक्वेंसी है जो एसी की, वो एवरी सेकंड 50 टाइम्स चेंजेस, तो इतना चेंज तो ये सहन नहीं कर पाएगा, ये मतलब जीरो रीडिंग देना शुरू कर देगा। तो मतलब क्या है कि it is not a good point to use DC. ये जो डीसी एमीटर या फिर वोल्टमीटर है, है ना, इसका इस्तेमाल नहीं करना है, इसका इस्तेमाल नहीं करना है। ये क्या रीड करता है, यहाँ पर क्लियरली बताया गया, ये क्या रीड करते हैं बच्चों, ये रीड करते हैं average value of current and voltage, ठीक है, potential difference. Okay, these ammeters are prepared for from moving coil galvanometer. The average values of alternating current and EMF over full cycle is zero. Average value जो है इसकी जीरो है, जो यहाँ पर दिया है average value is what, zero है। तो एवरेज वैल्यू अगर जीरो तो ये भी आंसर क्या देने वाला है, जीरो ही देने वाला है। When DC meters are connected across source of AC, there will be reading, reading will be zero, ठीक है, so reading will be zero. ये तो क्लियरली समझ में आ रहा है, ओके। फिर क्या बताया, एसी वोल्टमीटर या फिर मीटर ये कैसे डिजाइन किया तो समझ लो, कुछ इस तरीके से आइडिया लगा दिया। अज्यूम करो कि ये वो डिवाइस है, ये यहाँ से ना वायर है मान लीजिए, और वायर इस ड्रम पर ऐसे रोटेटेड है और ये ऐसे ला दिया, यहाँ पर पॉइंटर डाल दिया और इसको मैंने स्प्रिंग लगवा दिया। जब करंट इस वायर में से जाएगा, देखिए मैं एसी के बारे में बात कर रहा हूँ, जब करंट इस वायर में से जाएगा, इस वायर में से जाएगा, तो करंट कैसे भी जाओ, देखिए करंट अगर खुद का डायरेक्शन चेंज कर रहा है तो आप आई स्क्वायर पर बात करते हैं। आई स्क्वायर जो होता है, स्क्वायर ऑफ करंट, वो डायरेक्शन इंडिपेंडेंट होता है। और आपने हीट के बारे में पढ़ा है तो heat was I square R T, right, heat was I square R T. तो इसमें करंट का स्क्वायर होता है, मतलब क्या है कि हम लोग हीटिंग इफेक्ट का इस्तेमाल करेंगे मेजरमेंट्स के लिए।
जैसे यहाँ current directly proportional to theta होता है, मतलब थीटा जितना मिल रहा है उतना ही करंट मिल रहा है, ये कॉन्फिडेंस के साथ हम बोल सकते हैं। लेकिन यहाँ पर करंट के स्क्वायर पर बात हो रही है, मतलब वन एम्पियर अगर जाता है तो ये आई स्क्वायर पे बात करता है, टू एम्पियर जा रहा है तो टू का स्क्वायर फोर पे बात करेगा, है ना। तो इस तरीके से जो डिफ्लेक्शन होगा वो आई स्क्वायर पर डिपेंड होगा। कैसे होगा? जैसे हीट डेवलप हो जाए तो ये वायर जो है बच्चों, ये वायर जो यहाँ पर दिखाई है, ये वायर हीट होना शुरू हो जाएगी और गर्म होने की वजह से उसका थर्मल एक्सपेंशन होता है। इसको ड्रम पर इस तरीके से रोटेट किया है, इसको ड्रम पर इस तरीके से रोटेट किया है कि मान लो कुछ इस तरीके से रोटेट किया है कि जब ये एक्सपांड होता है वायर तो नीचे तो स्प्रिंग दिया था मैंने, तो नीचे का स्प्रिंग इसको खींचता है, तो जब ये खींचता है तो नीचे खींचता है तो क्या होता है, ये ड्रम रोटेट होता है। ये नीचे आता है तो रोटेट होता है, नीचे मतलब इतना भी एग्जैगरेटेड मैं दिखा रहा हूँ उतना नहीं होता है, बस ये रोटेट होता है। तो इसके ऊपर जो लगा हुआ पॉइंटर है, क्योंकि हीटिंग इफेक्ट की वजह से है ना गर्म हो रहा है, तो जब गर्म हो रहा है, एक्सपेंशन हो रहा है, तो नीचे का जो स्प्रिंग था, स्प्रिंग उसको नीचे खींच रहा है, तो नीचे खींचते समय ये ड्रम रोटेट होगा। तो जब रोटेट होगा तो कुछ इस तरीके से रोटेट होगा। तो ये पॉइंटर भी हमें कुछ तो रीडिंग देने वाला है। हाँ ओके, तो ये हीटिंग इफेक्ट पर काम करने वाला है। फिर क्या बताया, तो बेसिस, इसका जो बेसिक पार्ट है वो बेसिक पार्ट क्या है बच्चों, the basis of heating effect of current, इस वो डिजाइन किया जाता है, right. Heat produces in a resistance is directly proportional to square of current. Heat produced is directly proportional to square of current, which always positive through the value of alternating current. कैसे भी हो पॉजिटिव निगेटिव, ये आई स्क्वायर क्या आने वाला है, हमेशा पॉजिटिव आने वाला है। गुड। तो इसका एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है, इसके लिए मैंने एक आर्टिकल लाया, बहुत ही मतलब दिखेगा क्या आपको उस पर ही मुझे डाउट है, आपको पढ़ते आना चाहिए, बस उसके लिए मैं थोड़ा यहाँ पर चेंजेस करवा दूं। इसको ला देता हूं मैं वापस लास्ट में। इसको ऐसे समझो, मैंने यहाँ पर नीचे दो डिवाइसेस लिए, मैंने यहाँ पर मतलब दो अलग-अलग सर्किट लिए जिसमें रजिस्टर वही है, जिसमें रजिस्टर वही है, दोनों में रजिस्टर वही है। तो मैंने क्या किया, इसमें एक अल्टरनेटिंग करंट का सोर्स लगवा दिया। जैसे अल्टरनेटिंग करंट का सोर्स लगवा दिया तो करंट तो चेंज हो रहा है, लेकिन करंट चेंज भी हो रहा है, तो जो कोई करंट चेंज होगा उसके हिसाब से यहाँ पर देखिए हम बात करेंगे, ये रजिस्टर जो है, रजिस्टर में एनर्जी का लॉस होगा। मान लीजिए ये बल्ब है या कोई और डिवाइस है या फिर हीटर है, अज्यूम कर लीजिए, तो हीटर बेस्ट होगा समझने के लिए। तो जब करंट पास होता है तो अज्यूम कर लीजिए इसने in time T heat H develop कर दिया, किसने इस सर्किट के अंदर टाइम टी में ये डिवाइस में हीट एच जनरेट हो गया। अभी ये उस समय की बात चल रही है जब ऑलरेडी डीसी के सोर्सेस मार्केट में बहुत ज्यादा थे, है ना, बहुत ज्यादा तरीके से थे। तो एक काफी अच्छा मार्केट एस्टेब्लिश था जिसमें डीसी सोर्स से रिलेटेड ही पूरा, मतलब दूसरा कोई सोर्स अवेलेबल नहीं था, राइट। तो इसमें अभी अगर बात करें निकोला टेस्ला ने जिस तरीके से काम किया, तो उस तरीके से अगर बात करें तो इन्होंने जो है ना कि बताया एसी सोर्स जो है बहुत कॉस्ट इकोनॉमी है, बहुत ही सस्ता होता है और अच्छे तरीके से ट्रांसपोर्ट करा सकते हैं हम एक जगह से दूसरी जगह पर। तो फिर क्या हुआ, मुझे सेम हीट, मुझे सेम हीट सेम टाइम में प्रोड्यूस करनी है, क्योंकि इसका तो मतलब ये चेंज नहीं होगा कि जो काम करने का तरीका है। मुझे ये हीटर अगर है तो हीटर में मैं एज अ कस्टमर क्या सोचूँगा, इसने उतना ही हीट तैयार करना चाहिए उतने टाइम में कम पैसे में, है ना। तो मैं क्या करूँगा, मैं क्या करूँगा, समझ लो, इसको समझ लो कि मैं इस तरीके से एसी सोर्स लाऊँगा, लेकिन उस समय में तो डीसी सोर्स था, उस समय में तो डीसी सोर्स था। तो समझने की बात यह है कि अगर मैं डीसी का कोई सोर्स लगवा दूँ, अच्छा अभी फिलहाल के लिए इसके आई नॉट बाई रूट टू को समझ मत लो, इसको मत लो आप, इसको मत लो, मैंने शायद थोड़ा सा गलत कर दिया यहाँ पर, हम्म, कोई दिक्कत नहीं है, सही है, वो भी सही है, वो भी सही है। तो मैं सोचूँगा इसमें से करंट मैंने आई पास करवा दिया, कितना करंट पास करवा दिया मैंने, I current pass करवा दिया, इसमें से मैंने I current pass करा दिया, और I current pass होने के बाद रजिस्टर में से I current pass होने के बाद मुझे पता चला कि हाँ इसने हीट एच जनरेट किया इतने टाइम टी में। अभी मेरे लिए इंपॉर्टेंट ये था कि इसमें से मैंने करंट आई पास किया, लेकिन इसमें से जो करंट पास किया वो तो I naught sine omega T था, मतलब हर सेकंड में चेंज हो रहा है। तो अभी मेरे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि जो करंट मैंने इसमें से भेजा है इसने भी उतना ही हीट डेवलप किया जितना, जितना इसमें था। पर्पज एक है, दोनों डिवाइस में सेम हीट प्रोड्यूस होना चाहिए, सेम टाइम में होना चाहिए। तो चीज ये है कि मुझे अगर पता है कि मैं एसी इस्तेमाल कर रहा हूं तो mathematically it is seen that and observe practically also observe कि जो आई नॉट है, आई नॉट को डिवाइडेड बाय रूट टू कर दो आप, आई नॉट को डिवाइडेड बाय रूट टू कर दो आप, जो नंबर मिलेगा उतना करंट ये डीसी में से पास होना चाहिए। अगर ये एसी सर्किट जिसमें से पीक वैल्यू आई नॉट है, आई नॉट पास होने के बाद में टाइम टी में हीट डेवलप हो रहा है, तो मुझे इसका रिप्लेसमेंट डीसी से चाहिए। डीसी जो कि इसमें से डीसी में से करंट पास होगा कितना, तो अगर यहाँ आई नॉट है तो इसमें से पास करना पड़ेगा I naught by root two, इसमें से पास करना पड़ेगा I naught by root two, तब जाके उतने टाइम में उतनी हीट डेवलप होगी। एक तरीके से आप बोल सकते हो ये जो वैल्यू मैं बता रहा हूं इसको कहा जाता है आरएमएस, इसको कहा जाता है RMS value. RMS value is that value of DC current, you can say. RMS value is that value of DC current which when passed through the circuit produces same heat in same time as was produced by that AC circuit.
स्लोली समझते हैं। हाँ, <clears throat> suppose alternating current I equal to I naught sine omega t is flowing through resistor R. H is the amount of heat produced in time t. Okay. The steady current DC, the steady current DC is required to produce the same amount of heat in same resistor in same time t. It is found to be I naught by root 2. क्या बताया? The steady current required, इस पर ध्यान दो, the steady current required is found to be I naught by root 2. I naught by root 2. मगर दोनों एक दूसरे से इक्विवेलेंट हो गए। अगर मुझे एसी की जगह डीसी इस्तेमाल करना है या फिर डीसी की जगह एसी इस्तेमाल करना है तो मेरा एक कन्वर्जन फैक्टर मिल चुका है। अगर इसकी पीक वैल्यू आई नॉट है, ये जितना काम कर रहा है उतने टाइम में इसने भी काम उतना ही करना चाहिए, तो यहाँ आई नॉट है तो मुझे यहाँ आई नॉट बाय रूट टू इस्तेमाल करना पड़ेगा। एक तरीके से यह कन्वर्जन फैक्टर आ गया और काम करने का तरीका यही होता है, क्योंकि हमें तो रिक्वायरमेंट यही होती है कि उस रजिस्टर ने उतना ही डेवलप करना। चलो बहुत ज़्यादा इस पर डिस्कशन हो चुका है, अभी खत्म करते हैं इस चीज़ को। तो I naught by root two is called as, yes, I naught by root two is called as mean square value of alternating current, R M S, root mean square, sorry. चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ, ये क्या था सर, ये क्या था? तो इट इज फाउंड that, ये हमें अभी प्रूव करना है बच्चों। क्या प्रूव करना है? ये हमें प्रूव करना है। I R M S I naught by root two और ई आर एम एस होता है E naught by root two. ये अभी प्रूव करना है, ये प्रूव कर देते हैं। इनको क्या कहा गया ये भी समझ लो, यहाँ पर दिखाता हूँ मैं। अच्छा, ये थोड़ा सा दिक्कत भरे काम होगा। R M S values are also called as effective values और virtual values of E M F and current. Effective या फिर वर्चुअल कहा जाएगा, इस पर ध्यान देना है आपको, इस पर ध्यान देना है। आगे बढ़ते हैं, सॉरी, हाँ, तो हमें ये प्रूव करना है कि I R M S equal to I naught by root two, इस पर कैसे काम करें। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहां देख लो। So let I equal to I naught sine, sir omega t ले या ओमेगा टी प्लस अल्फा, तो कोई दिक्कत नहीं, ओमेगा टी ले लीजिए, ले लिए। अभी मुझे आर एम एस चाहिए, तो आर एम एस वैल्यू किस तरीके से निकालते हैं, तो आर एम एस समझ लो। अगर मैं I R M S लिख देता हूं तो लिखने का तरीका ये है, रूट रूट, ठीक है, रूट, फिर मीन और मीन कहाँ से कहाँ तक, तो इसमें बच्चों जीरो टू ओमेगा टी है तो zero to T, zero to T, यहाँ मैं डी टी डाल देता हूँ, ये कंपलसरी होता है। तो इसके अंदर क्या, तो हम देखिए आई आर एम एस था तो मीन, मीन वैल्यू क्या है, देखिए रूट निकाल दिया मैंने, मीन स्क्वायर, तो स्क्वायर के लिए यहाँ पर दे दो आई स्क्वायर और ये डी टी। क्या क्या बताया मैंने, समझ लो इसको, क्या क्या बताया, किस तरीके से बताया। आई आर एम एस, तो पहले मैंने निकाला आर रूट, रूट मीन के लिए मैंने ये लाइन निकाल दिया, ऊपर इंटीग्रेशन नीचे इंटीग्रेशन, नीचे में डी टी डाल दिया, स्क्वायर, स्क्वायर किसका, तो ये वैल्यू उठा के डालना है मुझे यहाँ पर, तो जो आई दिख रहा है आई का स्क्वायर और ये डी टी। लेकिन ऐसे निकालना थोड़ी तकलीफ हो जाती है, तो क्या करते हैं कई बार आई आर एम एस इसको इधर स्क्वायर करवा देते हैं, तो ये स्क्वायर रूट निकल जाएगा थोड़ी देर के लिए। Zero to T I square D T और नीचे इंटीग्रेशन ऑफ डी टी जो था वो कैपिटल टी मिल जाएगा। अच्छा अभी क्या, one by T integration zero to T, ये अभी अच्छा दिखेगा। आई स्क्वायर, तो आई में ये वैल्यू आपको रखना है, आई में ये वैल्यू आपको रखना है, ये वैल्यू रख दो। तो रखने के बाद आई का स्क्वायर होने की वजह से ये मिलेगा मुझे आई नॉट का स्क्वायर और ये मिलेगा मुझे साइन स्क्वायर ओमेगा टी, और डी टी जो था वैसे ही डी टी मैंने यहाँ पर डाल दिया। फिर बाहर क्या आएगा, बाहर आ जाएगा आई नॉट का स्क्वायर, ये टी वैसे ही जीरो टू टी, और अंदर रह गया sine square omega T D T. तो बच्चों को मेरा ये सजेशन है, पर्सनली मेरा ये सजेशन है कि अननेसेसरी ऐसी चीज ना कैरी मत करो। इसको मान लीजिए ऐसे कर लो, इसको एग्जाम में ऐसे कर लो कि आई आर एम एस का स्क्वायर लिख के रख दो और इसको इक्वेशन वन डाल दो, आगे सॉल्व मत करो, इसको रख दो। अभी क्या करना है, जिस बच्चे को इंटीग्रेशन काफी अच्छी तरीके से आता है तो उसने इंटीग्रेशन सॉल्व करके दिखाना ही पड़ेगा। अगर नहीं दिखा पाता है तो एक फाइनल इसका रिजल्ट आने वाला है टी बाई टू, उस रिजल्ट को ध्यान में रखो। तो पहले मैं इसको सॉल्व कर दूं, तो जिन बच्चों का मैथमेटिक्स वीक है उनके लिए क्या है, तो हाफ मार्क चला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन नहीं अगर जाना है तो ऑब्वियसली इसको सॉल्व करना पड़ेगा। तो क्या करना है समझ लो इसको, इसके आगे यहां पर लेता हूं मैं। So now zero to T sine square omega T D T can be written as zero to T, तो साइन स्क्वायर का ये एक्सपांशन हर बच्चे ने याद करना है, इसमें साइन स्क्वायर कई बार आने वाला है। तो साइन स्क्वायर जो होता है वो होता है वन माइनस कॉस, क्योंकि साइन स्क्वायर थीटा अगर होता तो one minus cos two theta, theta की जगह पर ओमेगा टी और डिवाइडेड बाय होता है टू, ठीक है, ये डी टी। फिर आगे इज इक्वल टू, तो ये वन बाय टू को बाहर निकाल दो, अंदर क्या बचेगा, तो अंदर बचेगा इंटीग्रेशन ये डी टी और minus integration zero to T cos two omega t d t. Okay, यहां तक भी सही चल रहा है। Is equal to one by two integration d t, तो ये टी मिल जाएगा, माइनस यहां पर क्या देखिए integration cos two omega t is हाँ sine two omega t divided by two omega zero to capital T, ये वैल्यू आ गई। आगे क्या बच्चों को अभी समझ में आ रहा है, ये इसका आंसर जीरो आता है, कैसे आता है मैं सिर्फ दिखाने वाला हूँ। टी माइनस ये वन बाई टू ओमेगा आप निकाल दो, तो अपर लिमिट और लोअर लिमिट डालते हैं, तो sine two omega capital T minus sine two omega multiply by zero, ठीक है। तो वन बाई टू ये टी माइनस ये one by two omega sine two omega t sine two omega two pi by capital T multiply by T, और यहाँ पर आ गया बच्चों साइन जीरो। तो यहाँ अगर आप ध्यान दो तो टी टी कैंसिल हो गया और sine of four pi, sine of four pi होता है zero, sine of four pi होता है zero, right. So sine of four pi zero, sine zero zero, मतलब इनका डिफरेंस ये तो जीरो हो गया, मतलब ये पूरी तरीके से ना, ये पूरी तरीके से आपका आंसर जीरो ला के देने वाला है। अगर ऐसे जीरो है तो जीरो से मल्टीप्लाई बाय यहाँ पर करा दी तो ये जीरो हो जाएगा, मतलब बचा क्या, तो बचा टी बाई टू। तो ये जो मैथमेटिकली बता रहा हूं मैं आपको, जीरो टू टी में अगर गलती से कहीं पर भी साइन ओमेगा टी और डी टी आ जाता है तो बच्चों आपने ना इस बात को याद रखना है, नहीं जमेगा, हाँ यस, इसको ध्यान रखना है। तो इसके बेसिस पर अभी मैं इस इक्वेशन को, इक्वेशन नंबर वन को मॉडिफाई करना शुरू कर दूंगा। तो जगह कम है तो मैं बोलूंगा यहाँ पर use equation one, use in equation one. तो वन इक्वेशन देखिए, I R M S का स्क्वायर is equal to ये I naught square by T multiply by, ये रिजल्ट मिला मुझे टी बाई टू, तो टी टी कैंसिल हो गया, तो I R M S का स्क्वायर इज इक्वल टू मिला आई नॉट बाई टू, दिख तो रहा है ना, हाँ आई नॉट बाई टू। तो लास्ट, चलो ठीक है मैं कलर चेंज कर देता हूँ, मैं जहां पे रिजल्ट लिखना है मुझे यहाँ पर रिजल्ट लिखना है। यस, फाइनल रिजल्ट आ चुका है। तो I R M S is equal to, ये इसको रूट निकाल दो तो देखिए क्या हो जाएगा, ये, ये स्क्वायर था ना, ये I R M S I naught का स्क्वायर था, राइट, डिवाइड बाई टू, तो स्क्वायर रूट निकाल दो तो आई नॉट का स्क्वायर जो था, तो आई नॉट का स्क्वायर जाता था तो ये आई नॉट बन जाएगा यहाँ पर, और डिवाइडेड बाई टू था तो ये रूट में चला जाएगा। अच्छा चलो यार ये आ गया, इस तरीके से ये आ चुका है, इस तरीके से ये आ चुका है I R M S equal to I naught by root two, got it. तो ये, ये, ये होता है तरीका ये पूरा सॉल्व करने का। तो इस तरीके से मैंने आपको क्या बताया, अननेसेसरी इसको कैरी मत कर दो यार लास्ट तक। तो साइन स्क्वायर ओमेगा टी दिख गया ना, तो इसको अलग रख दो, इसको इक्वेशन दे दो, सॉल्व कर दो। जिस बच्चे को तकलीफ हो रही है उसने, उसने क्या करना है, यहाँ पर sine square omega T D T का आंसर टी बाई टू डाला है तो वह बस वैसे लिखना है। गॉट it, clear हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं। A resistor with resistance R carries a sinusoidally varying AC. Obtain expression for heat produced in the resistor in one complete cycle. Okay, तो हीट का जो फॉर्मूला है वो होता है आई स्क्वायर आर टी। लेकिन क्योंकि करंट हर समय चेंज हो रहा है, क्योंकि करंट हर समय चेंज हो रहा है, तो मैं इसको ऐसे लिख देता हूं D H equal to I square R D T. ये समझ लो, ऐसा क्यों लिखा, करंट की वैल्यू हर समय अलग-अलग है, करंट की वैल्यू हर समय चेंज हो रही है, तो जो हीट प्रोड्यूस होगा उस पर्टिकुलर टाइम पर अलग होगा, अलग टाइम पर अलग होगा, इसका एवरेज निकालना है। तो एवरेज निकालने के लिए h equal to integration लिखना है मुझे डी एच, जीरो से कहां तक, टी, क्योंकि इन्होंने बोला है वन कंप्लीट साइकिल, इनका कहना है इन वन कंप्लीट साइकिल, ठीक है। तो इज इक्वल टू, तो देखिए is equal to zero to T, इसको लिख देता हूं मैं आई स्क्वायर और ये आर और ये डी टी, राइट। आई की जगह पर क्या रखना है बच्चों, आपको पता है अभी, आई की जगह पर आई नॉट साइन ओमेगा टी, इसका स्क्वायर आ जाएगा, ये आर आ जाएगा और ये डी टी आ जाएगा। तो इसमें से कौन कॉमन निकलेगा, आई नॉट स्क्वायर बाहर निकलेगा, आर बाहर निकलेगा और इंटीग्रेशन के अंदर रह जाएगा, इंटीग्रेशन के अंदर रह जाएगा साइन स्क्वायर ओमेगा टी और ये डी टी, राइट, बस ये वैल्यू रह जाएगी। तो अभी फिर क्या, फिर क्या, तो ऑलरेडी मैंने इतना सारा एक्सप्लेनेशन इसके पहले दे दिया है। तो H is equal to I naught का स्क्वायर आर मल्टीप्लाई बाय इसका अभी, अभी आप देख सकते हो ना, जो मैंने डेरिवेशन करा के दिया है, डेरिवेशन इन द सेंस जो मैंने डिराइव करा के दिया है इक्वेशन जो जिस तरीके से किया है, इससे रिजल्ट मिला था T by two, capital T by two, तो लिख दो इसको कैपिटल टी बाई टू। तो फाइ-, फाइनल फॉर्मूला मिला एच इज इक्वल टू, देखिए आई नॉट का स्क्वायर बाई टू और आर इंटू टी। अच्छा ऐसे नहीं लिखना है रेफर टू इक्वेशन, आप नोटबुक में लिख देते हो रेफर टू दैट इक्वेशन, तो फाइनल बोर्ड एग्जाम में नहीं लिखना है refer to that equation, solve करके दिखाना पड़ेगा, एक्सपेक्टेड ये है। तो I naught square by two जो है, I naught square by two है, देखिए बच्चों I R M S था I naught by root two, तो I R M S का स्क्वायर होगा I naught square by two. बस वही तो चीज चल रही है। तो मैं यहाँ लिख दूँ I R M S का स्क्वायर और ये आर और ये टी। प्राइमरीली ये आपका आंसर हो चुका है, ये आंसर आ गया। लेकिन ये जो आंसर आया है तो मुझे क्या होता है, बोर्ड में जो बताया गया है, बोर्ड में क्या किया है, ओमेगा इक्वल टू हम लोग इस्तेमाल करते हैं टू पाई बाई टी को। So T is equal to आ जाएगा टू पाई बाई ओमेगा। तो हो सकता है आपको टेक्स्ट बुक में ऐसे दिख जाए I R M S का स्क्वायर और आर और टी की जगह पर two pi divided by omega. जैसे भी हो आप दोनों रिजल्ट सेम ही आ रहा है, R into two pi by omega या फिर वहां पर टाइम पीरियड टी डाल दो। गॉट इट, क्लियर हो रहा है? चलो आगे बढ़ते हैं। और एक क्वेश्चन दिया है, क्वेश्चन थोड़ा गो थ्रू कर लो आप, क्वेश्चन गो थ्रू कर लो, ये भी टेक्स्ट बुक्स है। थोड़ा माइक चेक कर लूँ मैं, पावर है नहीं है, ये सारी चीज़ें देखना पड़ता है बच्चों। अच्छा ठीक चल रहा है। चलिए <clears throat> आगे क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन क्या है, find the time required for a 50 hertz alternating current. अच्छा 50 हर्ट्ज अल्टरनेटिंग, ये 50 हर्ट्ज क्या होता है? यह होता है सीधे सीधे frequency. Okay, to change its value from 0 to R M S. देखिए 0 टू आर एम एस ये बहुत इंपॉर्टेंट है, 0 टू आर एम एस। तो करंट का जो फॉर्मूला हमारे पास है I equal to I naught sine omega T, इसका इस्तेमाल हमको करना है। और इन दोनों के बीच का रिलेशन देखिए I R M S I naught by root two होता है। ये क्यों लिया है, इसके पीछे साइंस समझ लो। फ्रीक्वेंसी 50 है, 0 टू R M S value, तो करंट की इंस्टेंटेनियस वैल्यू, करंट की इंस्टेंटेनियस वैल्यू जो है, इंस्टेंटेनियस वैल्यू मतलब ये जो आई है इसकी जगह पर आपको लिखना है I naught by root two. इन्होंने कहा है इंस्टेंटेनियस वैल्यू, ये देखिए from 0 to R M S लिखा है, है ना, चेंजेस फ्रॉम 50 हर्ट्ज है, तो क्वेश्चन पूछा गया फाइंड द टाइम, कितना टाइम लगेगा, तो time required for what, required for changing from 0 to R M S value. तो इससे मैं फाइनली आर एम एस तक पहुंचा है, मतलब ये इंस्टेंटेनियस वैल्यू को आप I naught by root two ले लो, जैसे उठा के यहाँ पर डाल दिया I naught by root two, ये आई नॉट ये sine omega T, I naught I naught cut. फिर इसके आगे तो मैथ्स पता है, देखिए ओमेगा साइन किस एंगल को one by two, one by root two answer मिलेगा, 45 डिग्री मतलब पाई बाय फोर को, तो ओमेगा टी की जगह पर पाई बाय फोर डाल दो, omega two pi by T था, मल्टीप्लाई बाई ये स्मॉल टी आया, देखिए pi by four, pi pi cancel करवा दिया, फिर इसके बाद में तो है ही टी बाई एट।
लेकिन कैपिटल टी बाय एट है, मुझे टाइम चाहिए, और टाइम पीरियड और फ्रीक्वेंसी में रिलेशन ये होता है कि time period is reciprocal of frequency. तो ये स्मॉल टी वैसे ही दिया है, एट भी वैसे दिया है, लेकिन टाइम पीरियड की जगह पर वन बाय एफ रखा है। सॉल्व कर दिया one by four hundred, solve कर दीजिए two point five ten raise to minus three second. इतने सेकंड में करंट जीरो से आर एम एस तक पहुंचेगा। इस तरीके से ये सवाल हो गया solve. What is phasor? Yes, a phasor is a rotating vector represent a quantity varying sinusoidally with time. आप किसी भी चीज को अभी मिस कर दिया तो चलेगा, लेकिन इससे आगे आपको स्किप नहीं करना पड़ेगा। ये इसको एक बार समझ लो। मैं इसके लिए आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बताने वाला हूं। जैसे मान लीजिए मेरे पास एक फॉर्मूला है E equal to E naught sine omega T. अगर ये फॉर्मूला मेरे पास है तो मैं इसमें क्या-क्या चीजें ऑब्जर्व करूंगा उस पर थोड़ा फोकस करो। सबसे पहले मैं इस चीज पर फोकस करूंगा कि मेरे लिए ना ये ई नॉट कौन है। तो मैं ई नॉट को कह देता हूं यहां पर peak EMF, peak value of EMF, right. ये जो है ई नॉट जो है ये क्या है बच्चों, ये पीक वैल्यू ऑफ ईएमएफ है। तो अभी रूल क्या है समझ लो। हमें फेजर जो निकालना है, जिसको हम लोग फेजर कह रहे हैं, एक तरीके का एक वेक्टर है। तो जो फॉर्मूला आपको दिख रहा है, जो फॉर्मूला आपको दिख रहा है उसमें हमें सबसे पहले तो ये चीज करनी है कि इस तरीके से एक्स और वाई क्वाड्रेंट तैयार कर देना है। इस तरीके से ये क्वाड्रेंट तैयार कर देना है, ठीक है, क्वाड्रेंट। फिर आगे क्या करना है, फिर आगे क्या करना है समझ लो। इसमें जो फॉर्मूला आपको दिख रहा है, ये फॉर्मूला में पहले तो ई नॉट को समझ लो। ई नॉट जो है, E naught is peak value. तो मुझे जो वेक्टर लेना है, जो वेक्टर लेना है उस वेक्टर का जो लेंथ होगा, क्या होगा, उस वेक्टर का जो लेंथ होगा वो लेंथ का मैग्नीट्यूड होगा ई नॉट। क्या बताया, वापस बता रहा हूं मैं, समझ लो। जो वेक्टर मैं लेने वाला हूं उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड जो होगा, लेंथ जो होगा, वो होगा ई नॉट। उसके बाद सेकंड, वो वेक्टर रोटेट हो रहा है। दूसरा पॉइंट, वो वेक्टर रोटेट हो रहा है। पहला पॉइंट वेक्टर का लेंथ ले लिया, पीक वैल्यू। दूसरा पॉइंट, वो वेक्टर रोटेट हो रहा है। तीसरा पॉइंट, कैसे रोटेट हो रहा है, एंटी क्लॉकवाइज रोटेट हो रहा है। कैसे रोटेट हो रहा है, एंटी क्लॉकवाइज रोटेट हो रहा है। Got it, anti clockwise rotate हो रहा है। अच्छा, उसके बाद क्या, एंटी क्लॉकवाइज रोटेट हो रहा है, उसके बाद एंटी क्लॉकवाइज रोटेट हो रहा है, लेकिन कितनी स्पीड से, उसका एंगुलर स्पीड है ओमेगा। क्या एंगुलर स्पीड है उसका, ओमेगा। तो अभी मान लीजिए ये वेक्टर, ये वेक्टर जिसका लेंथ है ई नॉट और ये वेक्टर रोटेट हो रहा है विथ एंगुलर स्पीड ओमेगा, किस डायरेक्शन में रोटेट हो रहा है? एंटी क्लॉकवाइज। फिर आप पूछोगे ये यहीं पर क्यों निकाला, नीचे क्यों नहीं निकाला, तो समझ लो इसमें मैंने दिया है साइन ओमेगा टी। तो अभी अगर टाइम टी है तो अज्यूम कर रहा है अभी टाइम टी पर मान लीजिए ये यहां पर पहुंच चुका है, सो ओमेगा टी ये एंगल हो चुका है। तो अभी देखिए हमने किस तरीके से, कितना अच्छे तरीके से इस इक्वेशन को, इस इक्वेशन को मॉडिफाई करा दिया एक वेक्टर में, इसे कहा जाएगा फेजर। अच्छा, इसकी स्पेशलिटी क्या है? इस पर से क्या मुझे इक्वेशन मिल सकता है? क्या इस पर से मुझे इक्वेशन मिल सकता है? हाँ मिल सकता है, हंड्रेड परसेंट मिल सकता है। कैसे मिलता है वो समझ लो। इसकी वाई एक्सिस पर मैं इसका प्रोजेक्शन डाल दूंगा। अभी कुछ बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे यार प्रोजेक्शन क्या है, तो देखिए बोर्ड में प्रिपरेशन कर रहे हो तो, लेकिन ये चीजें तो इलेवंथ में हुई होती है। प्रोजेक्शन का मतलब ये होगा, यहाँ पर यहाँ से फुट ऑफ परपेंडिकुलर डाल दिया, ये ओमेगा टी अटैच्ड है तो ओमेगा टी यहाँ पर है। अगर मान लीजिए ये हाइपोटेनियस है, अज्यूम कर लीजिए ये हाइपोटेनियस है, तो हाइपोटेनियस अगर है तो अपोजिट साइड की वैल्यू मुझे इन टर्म्स ऑफ हाइपोटेनियस और एंगल कैसे दी जाएगी? तो आपने पढ़ा है sine theta equal to opposite side divided by hypotenuse, sine theta equal to opposite by hypotenuse. तो opposite side is given by hypotenuse into sine. ये अपोजिट साइड जो होगी वो होगी हाइपोटेनियस इनटू साइन, और यहां पर थीटा की जगह कौन है? Omega t. तो मैंने आगे वाली चीज दी है, लेकिन समझ लीजिए जब आप वेक्टर को रिजॉल्व करते हो तो आपको समझ में आएगा। यही चीज मैं यहाँ पर दिखाऊंगा क्योंकि यही लेंथ यहाँ पर है, तो यहाँ का मतलब यहाँ पर ले लेता हूँ। तो यस, ये जो प्रोजेक्शन है ऑन वाई एक्सिस, इसको कहूंगा मैं अभी प्रोजेक्शन। तो इसका प्रोजेक्शन, इसका जो कंपोनेंट है ऑन वाई एक्सिस, इसका रिजल्ट मिलता है E naught sine omega T. ये हमें उस पर्टिकुलर टाइम का प्रोजेक्शन देता है। जैसे टाइम बढ़ेगा एंगल बढ़ेगा, एंगल बढ़ने की वजह से ये फिर रिजल्ट भी बढ़ने वाला है, चेंज होने वाला है। तो ये प्रोजेक्शन जो है यही आपका इक्वेशन था। इतना सही ढंग से इसको बनाया गया है। I hope you are understanding this one. आपको ये समझ में आ गया। मैं थोड़ा स्लो ले रहा हूँ क्योंकि रिवीजन भी है और स्लो इसलिए कि कहीं ना कहीं आपका नुकसान ना हो जाए, कि फास्ट में होता क्या है, एक समाधान हो जाए कि यार फास्ट में हो गया कुछ तो चीज़ें, तो आपके हाथ में तो बटन वहां पे है ही, आप मतलब फास्ट फॉरवर्ड कर सकते हो, 1.25, 1.5 की स्पीड भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन उन बच्चों का तो नुकसान नहीं होना चाहिए कि जिनको लग रहा है कि यार मैंने तो मतलब मैंने तो जब हुआ है क्लास में तब मैंने किया ही नहीं, तो अभी अगर जो करना है तो फुल डिटेल में करना है, तो ठीक है डिटेल में समझ लो इसको, है ना। तो ये रिजल्ट आ गया बच्चों फेजर पे, क्लियर हो गया आपका, ओके गॉट इट, क्लियर है, ओके आगे बढ़ते हैं। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन में ये है कि an alternating EMF equal to E naught sin omega t is applied to a resistor of resistance R. Write an expression for Write an expression, expression निकालना है फॉर करंट थ्रू रजिस्टर। किसके लिए? करंट थ्रू रजिस्टर। चलो करंट का रिजल्ट निकालना है। फिर क्या बताया, show variation of EMF and current with omega T. Okay, ये भी दिखा देते हैं। और फिर पूछा है कि draw phasor diagram. Okay, phasor भी डायग्राम निकालना है। ओके, इतना सारा करना है, तो जगह मेरे पास इतना ही बचा है, मैं इसलिए देख रहा हूँ कि जगह कितना है। चलो इतनी जगह पे मुझे ये सारी चीज़ें करनी पड़ेगी, तो यहाँ शुरुआत कर देता हूँ मैं ऐसे। थोड़ा स्पेस की रिक्वायरमेंट होगी, देखते हैं कम ज़्यादा करते हैं। चलो यहाँ से शुरुआत करते हैं। तो गिवन क्या बताया गया यहाँ पर, E equal to E naught sine omega T, ये वैल्यू बताई गया। अच्छा ठीक है, लेकिन इसके पहले हमको, हमको जो है ना बच्चों यहाँ पर रजिस्टर, तो पहले तो ये भी निकालना पड़ेगा डायग्राम जो रहेगी है, तो डायग्राम ये आने वाली है। चलो थोड़ा फास्ट, यस, तो यहाँ क्या करना है समझ लो। यहाँ मैंने डाल दिया रजिस्टर जिसका वैल्यू है आर, और यहाँ पर मैंने डाल दिया E equal to E naught sine omega T. ठीक है, ये डाल दिया मैंने यहाँ पर। अभी नीचे जो क्वांटिटी है इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। As current I equal to that voltage divide by resistance, यहाँ से शुरुआत करना है। आपको समझना है कि आपका ये जो चेंजिंग है, मतलब जिससे सारा चेंज होने वाला है वो ये है, जिससे पूरा इक्वेशन चेंज होने वाला है, ये मेन इक्वेशन है। तो आपको I equal to, जैसे आप लेते हो ना voltage equal to current into resistance Ohm's law के हिसाब से, तो current is voltage divide by resistance आना चाहिए। So current is what, voltage divide by resistance, तो वोल्टेज यहाँ पर डाल दिया। सो देयरफॉर क्या होगा, I equal to ई की जगह पर E naught sine omega T, और यहाँ पर डिवाइडेड बाय जो आर था वैसे ही, let E naught by R equal to I naught. अभी इसको नाम क्या देना है तो समझ लो, ये तो ई नॉट जो था बच्चों ये था peak value, peak value of EMF. तो इस तरीके से पीक वैल्यू को डिवाइड बाय रेजिस्टेंस, तो ये हो गया हमारे लिए पीक value of current, है ना। So E naught divided by R की वैल्यू आ गई I naught, which is nothing but peak value of current. तो ये पीक वैल्यू ऑफ करंट यहाँ पर मिल चुकी है। ओके, गॉट इट। तो चलो क्लियर हो गया, यहाँ तक आ गया। अभी इसके आगे क्या, इसके आगे क्या, तो फॉर्मूला मिल गया I equal to I naught sine omega T. तो मेरे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि ये फॉर्मूला अगर मैं देखूं, अगर ये फॉर्मूला मैं देखूं और ये फॉर्मूला देखूं तो फॉर्मूला नंबर वन मान के चलिए और ये फार्मूला नंबर टू मान के चलिए। तो इन दोनों को अगर देखूं तो दोनों में साइन में, साइन अगर बात करूं तो साइन ओमेगा टी और यहां पर भी ओमेगा टी है। तो यहां पर पहला मैं नोट डाउन ये कर दूंगा कि EMF and current are in phase. क्या बताया मैंने आपको, are in phase, are in phase, यह सबसे पहला पॉइंट है। कैसे फेज है, तो आप इसका साइन ओमेगा टी, तो साइन के अंदर जो था ओमेगा टी इसको, और इसके अंदर साइन ओमेगा टी है तो omega t minus omega t हो गया जीरो। फेज डिफरेंस मुझे मिलने वाला है जीरो। ये एक चीज हो गई। अच्छा आगे बढ़ते हैं। अभी क्या हो गया, करंट का इक्वेशन मिल गया। सेकंड, शो that, हाँ for show that EMF and current with respect to omega T. ठीक है, पहले मैं फेजर डायग्राम निकाल दूं। तो फेजर डायग्राम के लिए पहले फेजर डायग्राम निकाल दूं। तो फेजर डायग्राम के लिए वेक्टर ले लेते हैं। एक्सट्रीमली सॉरी, ये क्वाड्रेंट निकाल देता हूं मैं। ये y है और ये x है। ओके, तो सबसे पहले मैं ईएमएफ पर बात करता हूं, क्योंकि EMF equal to E equal to E naught sine omega T है, तो ई नॉट वेक्टर की लेंथ जो होगी वो होगी ई नॉट. ठीक है, ये हो गया वेक्टर ई नॉट। ये रोटेट हो रहा है किस स्पीड से, एंगुलर स्पीड ओमेगा से। ओके, यहां पर एंगल कितना है, ओमेगा टी, ये तो आपने पहले भी दिया है। अभी अगर करंट के बारे में बात करो तो करंट के बारे में बात करो तो I equal to I naught sine omega T. तो करंट के लिए जो फेजर आएगा, करंट के लिए जो फेजर आएगा वो फेजर जो होगा उसका लेंथ कितना होगा, तो करंट का जो फेजर है इसका लेंथ है आई नॉट, और आई नॉट बराबर इस पर ही ओवरलैप मुझे डालना पड़ेगा, इस पर ही ओवरलैप डालना पड़ेगा। ये हो गया आपका आई नॉट, और I naught sine omega T ही है क्योंकि ओमेगा टी ही आ रहा है, दोनों फेज में है। इसका मतलब ये हो रहा है ई नॉट और आई नॉट दोनों के दोनों वेक्टर जो है एक ही लाइन में मिलने वाले हैं, both are in same phase. ठीक है, दोनों के दोनों का एंगुलर स्पीड ओमेगा है। अच्छा, इनका प्रोजेक्शन देख लेते हैं, करंट का प्रोजेक्शन और यहाँ पर वोल्टेज का प्रोजेक्शन, राइट। तो करंट का प्रोजेक्शन अगर बात करूं, करंट का प्रोजेक्शन, तो ये वैल्यू मुझे मिल सकती है I naught sine omega T, दिख नहीं रहा, ठीक है, इसको लिख दूँगा मैं I naught sine omega T. और इसके अलावा ये जो प्रोजेक्शन दिख रहा है मुझे, ये प्रोजेक्शन मिलने वाला है E naught sine omega T. Current का projection I naught sine omega T और वोल्टेज का projection E naught sine omega T. इस तरीके से मुझे प्रोजेक्शन भी मिल गया। फिर नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट क्या चीज है समझ लो, यहाँ पर पूछा गया है show that the variation of EMF and current with respect to omega T. तो with respect to omega T दिखाना है मुझे। तो सबसे पहले मैं ऐसा समझूँगा यहाँ पर, ओके, तो अभी इतने की जरूरत नहीं है पर ठीक है। देखिए क्या होगा, यह मान लीजिए जीरो, यह आ गया आपका पाई बाई टू, यह आ गया यहाँ पर pi, three pi by two, four pi by two मतलब टू पाई, और ये फाइव पाई बाय, यह है ओमेगा टी की वैल्यू, राइट, यह है ओमेगा टी की वैल्यू। तो सबसे पहले मैं अगर वोल्टेज पर बात करूँ, क्योंकि वोल्टेज जो है E equal to E naught sine omega T पर है, तो अगर ई एम एफ के बारे में बात करूँ तो यह sine zero zero, sine ninety one, sine one eighty zero, sine three seven, sine two seventy minus one. और यहाँ पर देखिए बस ऐसे ही आपको जैसे आपने ऑलरेडी किया है वैसे ही कंटिन्यू कराना है। ये जो पहला ग्राफ मैंने निकाल दिया, ये निकाला है ई एम एफ से रिलेटेड, और यहाँ पर है प्लस ई नॉट और यहाँ पर है माइनस ई नॉट। फिर दूसरा निकालना है ग्राफ मुझे किसका, करंट का। तो मुझे यहाँ दिख रहा है करंट I not जो है, आई नॉट है E naught divided by R, तो E naught divided by R है, तो E naught divided by R होने के साथ थोड़ा सा कम होगा, तो कम होगा तो ठीक है, लेकिन बोथ are in phase, मतलब दोनों एक साथ ही वेरी होते हैं। तो ये जो दूसरा पार्ट है ये हो गया आपका करंट का ग्राफ, ये हो गया आपका करंट का graph. Are you getting this one? ये हो गया करंट का ग्राफ। तो जो उन्होंने पूछा है तो उस हिसाब से मैंने ला दिया। आप बोलोगे सर ये चार मार्क वाला क्वेश्चन ऐसे कैसे? तो डेफिनेटली बच्चों नोट्स मैंने आपको दिया है, नोट्स मैं आपको यहाँ पर अटैच कर दूँगा, तो आपको बहुत क्लियरली ये सारी चीजें विद स्टेटमेंट भी तो लिखना होता है, विद स्टेटमेंट भी तो लिखना होता है। लेकिन मैं एक तरीका ये भी बता दूँ कि क्योंकि ये जो चैप्टर है इसमें कई सारे ना इक्वेशन डेरिवेशन ही है, तो डेरिवेशन इक्वेशन ही होने की वजह से ये आसान हो जाता है। जो बच्चा दो तीन बार मतलब लिख के भी प्रैक्टिस कर लेना तो उसके लिए काफ़ी आसान हो जाता है। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों, ये तो मेरे तरफ से क्लियर हो गया।
फिर प्योरली इंडक्टिव एसी सर्किट, अभी जो हमने बात किया है उसमें हमने क्या किया, प्योरली रेजिस्टिव सर्किट लिया, बस उसी को फॉलो करना है, उसी पैटर्न को फॉलो करना है और ये क्वेश्चन को कवर कर लेते हैं। तो इसके लिए वापस से वही चीज मैं यहाँ पर पार्टीशन करवा देता हूँ ताकि हमें आसानी हो। शुरुआत यहाँ से कर देते हैं। यहाँ पर बताया है इंडक्टिव, इंडक्टिव का मतलब क्या हो रहा है, सर्किट में इंडक्टर का इस्तेमाल करना है, ओके, और एसी सर्किट है। चलो बात करते हैं यहाँ पर। और प्योरली इंडक्टिव का मतलब ये हो रहा है, इंडक्टर जो होता है वो एक तरीके से कॉइल होती है, लेकिन इसका रेजिस्टेंस भी होता है, कॉइल का रेजिस्टेंस भी होता है। पर जब बताया गया है प्योरली, प्योरली बताया गया है, प्योरली अगर बताया गया है तो सिर्फ आपको इंडक्टर लेना है, उसकी जो है रेजिस्टेंस की वैल्यू नहीं लेनी। तो ये इंडक्टर ऑफ वैल्यू एल, और यहाँ पर मैंने वोल्टेज दे दिया। तो मान लीजिए let E is equal to है E naught sine omega T, ये ई एम एफ की वैल्यू है, इतना मैंने यहाँ पर दे दिया। जैसे रजिस्टर में मैंने I equal to E naught by R लिखा था, वैसे अगर लिख दूं तो पूरा के पूरा यहाँ पर गलत होने वाला है। अभी क्या होगा ये समझ लो, इंडक्टर की जो बेसिक प्रॉपर्टी वो क्या थी, ये अभी वापस से पुराना चैप्टर जो Electromagnetic Induction वो चैप्टर जाएगा, लेकिन मैं थोड़ा सा अलग से मतलब ऊपरी ऊपर डिस्कशन करूंगा। समझने की बात यह है कि इंडक्टर की एक प्रॉपर्टी, एक टेंडेंसी है, अगर करंट बढ़ता है या करंट घटता है तो ये इसको अपोज करता है। अगर करंट बढ़ता है या घटता है तो ये दोनों सूरतों में क्या करता है, ये अपोज करता है, और अपोज करने के लिए खुद में एक ईएमएफ इंड्यूस्ड करता है। तो मैं बोलूं यहां पर induced EMF across inductor EL is equal to minus L D I by D T. ये कौन हो गया बच्चों, इंड्यूस्ड ईएमएफ अक्रॉस इंडक्टर। अभी क्या होगा, ये जो सोर्स है, सोर्स को ये अपोज कर रहा है, सोर्स के हिसाब से आप बात करो, इंडक्टर जो है सोर्स को अपोज कर रहा है, सोर्स कोशिश कर रहा है, सोर्स कोशिश कर रहा है कि किस तरीके से कांस्टेंट करंट मेंटेन कराया जाए। यहाँ के हालांकि कांस्टेंट करंट नहीं होगा, लेकिन करंट तो बढ़ा रहा है फिलहाल में। तो अगर करंट बढ़ा रहा है तो इसका सोर्स का टारगेट बहुत क्लियर है कि इसको करंट बढ़ाते बढ़ाते मैक्सिमम तक ले जाना था, लेकिन बीच में ये अपोज कर रहा है। तो ये तो बॉस है, इसने क्या करना चाहिए, इसने ईएमएफ जितना अपोज कर रहा है, सॉरी इंडक्टर जितना अपोज कर रहा है उसके एग्जैक्टली इक्वल और अपोजिट ईएमएफ यहां डेवलप करना चाहिए।
क्या करना चाहिए सोर्स ने, जितना इंडक्टर अपोज कर रहा है उसके एग्जैक्टली इक्वल अपोजिट ईएमएफ इसने डेवलप करा के देना चाहिए, ताकि ये जबरदस्ती से क्यों ना हो करंट को आगे बढ़ाते रहे। ये अपोज करेगा, ये उसको अपोज करेगा, तो इस तरीके से माइनस साइन आ गया। तो अभी क्या होगा, E is equal to हाँ माइनस, और ये ई एल जो था minus L D I by D T, तो E is equal to आ गया plus L D I by D T. Okay, so therefore D I is equal to E by L, और यहां लिख देता हूं बच्चों मैं डी टी। तो D I is equal to E की जगह पर ई नॉट है ना, E naught sine omega T D T, और यहां पर डिवाइडेड बाय जो था वो एल था। इसको करना है integration. So I is equal to integration D I over full cycle, तो integration E naught by L sine omega T और डी टी। फुल साइकिल नहीं करना है, सॉरी, फुल साइकिल कर दिया तो यार जीरो ही दे देगा ये आंसर, ठीक है। तो ऐसे लिमिट डालना है, बस ऐसे ही डालना है इसको। तो I is equal to E naught by L common, और integration of sine omega T is minus cos omega T divided by omega, यहां तक लाना है। इसमें कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी आता है जो जीरो हो जाता है, तो लिखने की जरूरत नहीं। So I is equal to negative E naught by, यहाँ मिल गया ओमेगा और ये एल और ये कॉस ओमेगा टी। ये बेसिकली एक रिजल्ट मेरे पास है, लेकिन इस रिजल्ट को चेंज करना है और चेंज करने के लिए आपको थोड़ी चीज़ें समझनी पड़ेगी। क्या होता है ना, एक मैं फॉर्मूला देता हूँ यहाँ पर, उसको समझ लो, इसको नोट डाउन करो। देखिए मेरे पास अगर साइन 90 डिग्री या फिर pi by two plus theta है तो ये होता है कॉस ऑफ थीटा, और साइन 90 माइनस थीटा है तो ये भी होता है कॉस ही थीटा। ये तो मतलब बहुत परेशानी वाली चीज हो गई है। क्या बोला मैंने, साइन 90 प्लस थीटा मतलब pi by two plus theta, वो भी कॉस थीटा होता है, और साइन 90 माइनस थीटा, ये क्वाड्रेंट में सारे पॉजिटिव होते हैं, तो ये भी कॉस थीटा आ गया। पाई बाई टू होने की वजह से साइन का कॉस हो रहा है, लेकिन सेकंड क्वाड्रेंट में साइन का कॉस ही होता है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में भी साइन का कॉस होता है, और दोनों जो है दोनों में पॉजिटिव नंबर ही आता है। अभी दिक्कत क्या हो रही है, मुझे इसमें से एक चूज करना है, क्योंकि परेशानी तो है। परेशानी क्या है, मुझे यहाँ पर कॉस की जगह पर मुझे साइन की टर्म लानी है। क्यों लानी है, क्योंकि ये बंदा जो है ये साइन में है, ये जो है ये साइन में है, तो मुझे फाइनल रिजल्ट भी साइन में ही चाहिए ताकि मैं इन दोनों को कंपेयर कर पाऊँ। तो अभी धर्म संकट क्या है, धर्म संकट यह है कि दोनों ही अपनी जगह पर सही है और किसका इस्तेमाल करूं। तो मैंने ये नोट डाउन के लिए दिया है आपको, सिर्फ नोट डाउन करने के लिए। अभी मैं बताऊंगा कि किसको इस्तेमाल करना है। तो इस्तेमाल किसको करना है उसके लिए समझ लीजिए।
ये pi by two plus theta वाली केस जो होती है, जो होती है वो लीड वाली सिचुएशन होती है, और pi by two minus theta जो होती है वो लैग वाली सिचुएशन होती है। Pi by two plus theta या फिर theta plus pi by two है ना, लीड वाली सिचुएशन, और pi by two minus theta जो है वो लैग वाली सिचुएशन है। डिफरेंस हो रहा है, माइनस हो रहा है कुछ तो लैग वाली, और ऐड हो रहा है तो लीड वाली सिचुएशन। तो अभी करना क्या समझ लो, मैं यहाँ बताऊँ आपको, जैसे ये वोल्टेज डेवलप हुआ या फिर यहाँ पर पावर सोर्स आया, समझ लो जैसे करंट बढ़ना शुरू हुआ, करंट बढ़ना ही शुरू हुआ था, करंट अभी बढ़ा भी नहीं है। मान लीजिए आपने स्विच ऑन कर दिया, करंट जिस तरीके से बढ़ने वाला था, तो ये बंदे ने करंट बढ़ने के पहले ही उस करंट को अपोज करने के लिए खुद की प्रोविजन तैयार कर दी। क्या बताया मैंने? करंट बढ़ने ही वाला है तो इसने पहले वोल्टेज डेवलप करा दिया ताकि वो ना आ पाए। तो वोल्टेज यहाँ पर लीड करता है, वोल्टेज यहाँ पर क्या करता है, लीड करता है। समझ लो मेरी बात, वोल्टेज लीड करता है, तो अगर वोल्टेज लीड करता है मतलब करंट लैग करना चाहिए। अगर वोल्टेज आगे है मतलब करंट पीछे होना चाहिए। तो भाई मेरा सीधा सा चॉइस है, मैं चॉइस में ना इसको ले लूँगा यहाँ पर अभी। तो मेरा जो करंट वाला रिजल्ट है I equal to minus E divided by omega L, cos की जगह पर मैं डाल देता हूं साइन, और sine pi by two minus theta की जगह पर ओमेगा टी। और फिर इस माइनस साइन को जब मैं अंदर डाल देता हूं ई बाय ओमेगा एल, और माइनस को अंदर डाल दिया तो अंदर आ गया sine omega t minus pi by two. ये इस तरीके से मेरे पास बच्चों आ गया रिजल्ट। ये दो मेरे लिए फॉर्मूले है जो इंपॉर्टेंट है। यस, तो मैंने किस तरीके से चॉइस किया है वो समझ लो, एक बार आप रिकॉर्डिंग वापस से देखना है तो देख लो, लेकिन मेरा चॉइस जो है ये इस तरीके से मैंने सेकंड चॉइस ले लिया। तो I equal to अभी क्या है, तो देखिए क्या होगा, इसको मैं कंपेयर करूँगा, ये था ना ई नॉट था क्या, E naught, E naught, E naught, E naught. So let E naught by omega L, इसको मैं आई नॉट बोल देता हूं, जो कि होगा peak value of current, peak value of current. So therefore I is equal to मिल जाएगा मुझे I naught sine omega t minus pi by two. तो अभी इसके बाद मैं इस रिजल्ट का इस्तेमाल करूँगा। यस, तो मेरे पास दो रिजल्ट्स हैं, इन दो रिजल्ट्स का मुझे इस्तेमाल करना है। कैसे इस्तेमाल करना है, तो सबसे पहले मैं फेजर डायग्राम पर काम करना शुरू कर दूँगा। तो फेजर डायग्राम पर काम करते समय, फेजर डायग्राम पर काम करते समय समझ लो हमें और आगे इस पर भी काम करना है, E naught by omega L पर भी काम करना है। तो फेजर डायग्राम को समझने के लिए पहले तो मैं इस तरीके से क्वाड्रेंट्स निकाल दूं, ये एक्स और वाई दिखा दूं यहाँ पर फिलहाल के लिए, तो कोई दिक्कत नहीं, एक्स वाई मतलब रिप्रेजेंटेशन के लिए। अच्छा, तो ईएमएफ के बारे में बात करूँ तो E equal to E naught sine omega t, जब से यही है इक्वेशन जो फिक्स है, करंट ही चेंज हो रहा है। तो देखिए ई नॉट है, तो ई नॉट, ई नॉट जो है पीक वैल्यू है, तो इसका एक वेक्टर बना दो, ई नॉट का एक वेक्टर बना दो, बना दिया, ई नॉट का एक वेक्टर बना दिया, इसकी पीक वैल्यू ई नॉट है और ये इस तरीके से रोटेट हो रहा है विथ एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा, और यहां पर है ओमेगा टी, ठीक है, ओमेगा टी, ये है ओमेगा टी। अभी करंट के बारे में, अगर करंट के बारे में देखो तो I equal to I naught sine omega t minus pi by two, तो sine omega t minus pi by two, तो आपको ओमेगा टी और उसमें से पाई बाई टू घटाना पड़ेगा, मतलब आप करंट जो यहां तक आ सकता था तो वो पाई बाई टू से पीछे रह गया, पाई बाई टू से पीछे रह गया, तो करंट यहां पर आ चुका है आई नॉट। हाँ, इसका भी एंगुलर स्पीड ओमेगा ही है, लेकिन यहां पर देखिए E naught sine omega t और उसमें से पाई बाई टू निकाल दिया, बाकी टेक्निकलिटी में नहीं जाना है। तो यहाँ इस ग्राफ को, इस फेजर डायग्राम को आपको समझ के रखना है, इसको ध्यान में रखना है, क्योंकि इसी का इस्तेमाल मुझे आगे चलकर करना है, इसी का इस्तेमाल मुझे आगे चलकर करना है, right. Are you getting this one? ये समझ में आ रही है बात? ठीक है, इसी का इस्तेमाल मुझे आगे चलकर करना है। तो ये फेजर डायग्राम आगे, फिर आगे बढ़ते बच्चों, इसका और एक ही भी डायग्राम रह चुका है और फिर ये E naught by omega L वाली सिचुएशन है, उस पर काम करना है। तो इसको ऊपर ले लूं मैं, कौन आ गया ऊपर, ठीक है, तो बस इतना ही रिक्वायर्ड होगा हमारे लिए। तो क्या करना है, देखिए E is equal to formula था E naught sine omega t और I equal to formula है I naught sine omega t minus pi by two. तो इसका जो ग्राफ है हमारा, है ना, वर्सेस ओमेगा टी वाला, चलो तो इसको कैसे निकालना है, या तो आप ऐसे रेफरेंस के लिए ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, या फिर इसको रेफरेंस की जगह पर मैं सीधे सीधे ऐसे वर्टिकल लाइन दे दूंगा, कोई दिक्कत नहीं, दे देते हैं।
ठीक है, यहाँ तक ला देते हैं ना, कोई कोई नहीं। तो ये जीरो, ये पाई बाई टू, ये आ गया पाई, ये आ गया थ्री पाई बाई टू और ये आ गया। आगे करना है तो आगे भी कर सकते हो आप, कंटिन्यूएशन में कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर क्या है देखिए, पहले तो साइन ओमेगा टी का बात करते हैं। तो ईएमएफ अगर बात करें तो E naught sine omega T, already आपने ये ग्राफ पर काम किया है तो इसमें कोई तकलीफ तो नहीं है, ये तो वैसे ही आने वाला है। इनिशियल इशू अभी यहाँ पर है, प्रॉब्लम अभी यहाँ पर है कि इसका क्या, करंट का क्या। तो करंट अभी not necessary कि करंट जो है ना, इसमें क्या होता है, करंट कम होगा ज़्यादा होगा कुछ भी हो सकता है, ऐसे नहीं है कि करंट की वैल्यू वोल्टेज से कम ही होगी, जो भी होगी। तो मैं सिर्फ रेफर करने के लिए लाइन दिखा रहा हूँ, अदरवाइज मेरा इंटेंशन अलग नहीं है। सिर्फ आपको रेफरेंस के लिए मैं इस लाइन को ला रहा हूँ कि मुझे करंट को ना इस लाइन पर दिखाना है। तो अभी करंट के बारे में बात करें तो क्या होगा, करंट के बारे में बात करें तो क्या होगा, तो पहला ऊपर वाला जो था ये ईएमएफ से रिलेट था, ये प्लस ई नॉट है और यहाँ पर ये माइनस ई नॉट था। तो अभी करंट क्या है, तो करंट के लिए मैं शॉर्ट टेक्निक दे रहा हूँ, समझ लो। ये ग्राफ बच्चे देखने के बाद स्टेट बोर्ड के टेक्स्ट बुक में देखने के बाद थोड़ा गलत हो जाता है, समझ लो, मतलब ध्यान में नहीं रख पाते हैं। तो मेरा कहना क्या है, आप इस फॉर्मूले को देखो, मैं शुरुआत ऐसी करता हूं कि मान लो ओमेगा टी जीरो है, मान लो ओमेगा टी जीरो है तो बच जाएगा माइनस पाई बाई टू। जब टाइम जीरो है तो ओमेगा टी भी जीरो हो जाएगा, तो ओमेगा टी जीरो है तो minus pi by two, sine minus pi by two होता है माइनस वन। तो minus one into I naught कितना हो गया बच्चों, माइनस वन, माइनस वन, इसका पूरा result minus one into I naught minus one, ये माइनस आई नॉट, ये सिर्फ समझने के लिए मैंने लिया है। तो मेरा कहना यह है कि अगर जब टाइम जीरो था, ये ओमेगा टी को रिलेट करा रहा है, तो जब ओमेगा टी जीरो था मतलब यहाँ पे हम थे, तो इसका रिजल्ट मिल गया माइनस आई नॉट. तो माइनस आई नॉट से आपको ग्राफ को शुरू करना है। दूसरी चीज, अभी अभी इसके ऊपर दिमाग नहीं लगाना है, इसके ऊपर दिमाग नहीं लगाना है। एक चीज जरूरी है कि आपने यहीं पर देख लिया कि जब वोल्टेज जीरो था तो करंट मैक्सिमम था, जैसे वोल्टेज जीरो है तो करंट था, वोल्टेज जीरो है तो करंट था। तो जब वोल्टेज मैक्सिमम हो गया, जब ईएमएफ मैक्सिमम हो गया, तो वोल्टेज को क्या, करंट को क्या होना चाहिए, जीरो। ये साइन का ही ग्राफ होने की वजह से। फिर यहाँ ईएमएफ जीरो हो गया तो इसने देना चाहिए मैक्सिमम।
फिर इसका मैक्सिमम हुआ तो इसको होना चाहिए जीरो, फिर ये जीरो हो गया तो इसको होना चाहिए मैक्सिमम। बस ग्राफ करते रहो, करते रहो, करते रहो। तो इस तरीके से। अच्छा, कुछ बच्चों को लगा कि ये पैरेलल ऐसे कुछ जा रहा है क्या, नहीं है, समझ लो इसको। अच्छा कैसे करते हैं ना, इसको पीछे भी एक्सटेंड करा के दिखाते हैं ऐसे ऐसे, तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि पिछले पीछे क्या हो गया। तो माइनस पाई बाई टू से शुरू कर दिया, कोई दिक्कत नहीं, वैसे भी कर लो। लेकिन मेरा तरीका यह है कि ओमेगा टी को जीरो रख दो तो ये माइनस आई नॉट यहाँ पर बच जाएगा, तो माइनस आई नॉट से शुरू कर दो और फिर आपका एक मैक्सिमम है तो एक मैक्सिमम है तो दूसरा मिनिमम है, फिर एक मैक्सिमम आया तो दूसरा मिनिमम हुआ, तो बस वही चीज़ किस्सा चल ही रहा। तो ये जो है ये करंट से रिलेटेड है, राइट। ये हो गया ग्राफ। अभी उस बात पर आता हूं मैं, मैंने क्या डिफाइन किया था, मैंने बोला था let I naught is equal to E naught divided by omega L. ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज है। I naught is equal to E naught divided by omega L, यही चीज इंपॉर्टेंट है, यही चीज महत्वपूर्ण है यहां पर। तो देखिए क्या होगा, कंपेयर विथ रेजिस्टेंस और रेजिस्टर्स सर्किट। तो उस सर्किट में हमने करंट को E naught divide by R दिखाया था। तो सीधी बात है, वोल्टेज डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस होता है। तो ये चीज क्या आ गई है, तो कहीं ना कहीं आप अगर कोरिलेट करना चाहो तो मुझे तो सीधे सीधे दिख रहा है कि ओमेगा टी और ये रेजिस्टेंस कुछ ना कुछ जो है वो एक ही चीज होने वाले हैं। तो सीधी बात है, यहाँ पर इसको मैं कह दूंगा ओमेगा एल को कह दूंगा एक्स सफिक्स एल। ये एल एल कैंसिल नहीं होगा, ये जो एक्स है, एक्स जो है इसके सफिक्स में जो एल है वो इंडक्टर को रिप्रेजेंट कर रहा है। किसको रिप्रेजेंट कर रहा है बच्चों? इंडक्टर को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसको कहा जाता है इंडक्टिव रिएक्टेंस। आप बोलोगे सर रेजिस्टेंस भी तो ठीक था ना, इसको रेजिस्टेंस कहा जाए तो नहीं, लेकिन अलग-अलग नाम देना जरूरी है किस बारे में बात कर रहे हैं। और दूसरा चीज ये भी है कि रेजिस्टेंस जो है ना वो, वो एक तरीके से अल्टरनेटिंग हो या डायरेक्ट हो, दोनों को अपोज ही करता है। यहां पर जो है आपको दिख रहा है ओमेगा, तो ओमेगा वजह से ओमेगा की वजह से काफी सारे चेंजेस होने वाले हैं। तो एक्स एल ओमेगा की जगह पर मैं टू पाई एफ लिख दूं तो टू पाई एफ एल इस तरीके से दिखेगा। मतलब ये हो रहा है, है ना, मतलब ये हो रहा है कि जो रिजल्ट अगर दिख रहा है तो X L directly proportional to frequency दिख रहा है रिएक्टेंस, और दूसरा X L directly proportional to inductor आ रहा है, ये भी चीज दिख रही है। इस पे अलग क्वेश्चन बनता है, समझ लो। मैं इसका क्वेश्चन आंसर जो हो गया वो अलग से देने वाला हूं आपको, तो उसमें आप देख लीजिए, वो पीडीएफ है आपके साथ, वो देख लीजिएगा उसमें। तो एक्सएल प्रोपोर्शनल टू फ्रीक्वेंसी और इंडक्टिव रिएक्टेंस क्यों? क्योंकि ये तो अपोजिशन ही है, लेकिन अपोजिशन फ्रीक्वेंसी बेस्ड है। ये अपोजिशन ही है, लेकिन ये अपोजिशन किस पर डिपेंड है? ये अपोजिशन फ्रीक्वेंसी पर बेस्ड है, फ्रीक्वेंसी पर रिलेट कर रहा है। अच्छा, इसका यूनिट क्या हो जाएगा? इसका यूनिट हो जाएगा ओहम। क्या हो गया यूनिट? यूनिट हो गया इसका ओहम। तो इसमें यूनिट में कोई दिक्कत नहीं है, मतलब दोनों के दोनों अपोजिशन ही है। मतलब ये इंडक्टिव रिएक्टेंस एक तरीके से क्या है बच्चों, एक तरीके से है opposition. Yes, opposition to what? Opposition to current. Current को अपोज करने वाली चीज है, लेकिन ये फ्रीक्वेंसी बेस्ड है। इसका एक डायग्राम भी मैं दे देता हूँ जो कि हमें आगे चलकर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस्तेमाल करना है। यस, क्या है तो अगर यहाँ पर मैं इंडक्टिव रिएक्टेंस डाल दूँ और यहाँ पर मैं फ्रीक्वेंसी डाल दूँ तो सीधे सीधे मुझे क्या दिखने वाला है, because XL directly proportional to frequency, तो मेरा जो ग्राफ आएगा कुछ इस तरीके से आने वाला है, स्ट्रेट लाइन। तो XL directly proportional to frequency होने की वजह से मुझे मिल जाएगी यहाँ पर स्ट्रेट लाइन। मतलब यह है जैसा फ्रीक्वेंसी बढ़ेगा, जैसा फ्रीक्वेंसी बढ़ेगा वैसे इंडक्टिव रिएक्टेंस बढ़ेगा, जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ेगा इंडक्टिव रिएक्टेंस बढ़ेगा। ये सारी चीजें हो गई है बच्चों इंडक्टिव रिएक्टेंस से रिलेटेड। ओके, गॉट it. तो जो जो है रिएक्टेंस में मैं एक बार रिवाइज कर दूं क्योंकि ये नया नई चीज होती है बच्चों के लिए। सबसे पहले हमने क्या, किस पर काम किया बच्चों, हमने काम किया एक इंडक्टर डिवाइस लिया, E equal to E naught sine omega T डाल दिया। हमें पता है कि जब अगर कुछ करंट वैल्यू चेंज हो जाती है मतलब क्या होता है, यहाँ से करंट बढ़ने वाला है तो ये खुद अपोज करने की कोशिश करता है, ये खुद का एक रिएक्टेंस, सॉरी ये खुद का एक इंड्यूस्ड ईएमएफ करा देता है minus L D I by D T, लेकिन जो सोर्स है सोर्स उसके अगेंस्ट में काम करता है तो E equal to minus E L. फिर उसके बाद में ये साइन डलवा दिए तो डी आई इक्वल टू आ गया साइन ओमेगा टी, फिर इसको इंटीग्रेट करवा दिया। ओवर कंप्लीट साइकिल नहीं करना है, ये गलती नहीं करना है, मैं बोल दिया था नहीं करना है गलती यहाँ पर, ठीक है। तो इसका इंटीग्रेशन हो गया, सॉल्व हो गया। फिर मेरे डिसीजन लेने का समय आया कि sir sine omega pi by two plus theta भी तो कॉस थीटा होता है और sine pi by two minus theta भी तो कॉस थीटा होता है। फिर क्या करना है, एक चीज समझ में आ गई है कि सबसे पहले वोल्टेज डेवलप होता है ताकि करंट को अपोज करे, तो वोल्टेज लीड करता है मतलब करंट लैग करता है, तो लैग के लिए मैंने pi by two minus theta का चॉइस ले लिया। तो उस तरीके से मैंने यहाँ पर फॉर्मूला रख दिया pi by two minus theta, theta तो ओमेगा टी है, फिर माइनस साइन को अंदर डाल दिया, यह आ गया। अच्छा E naught by omega L, ये बहुत ही हिस्टोरिक हमारे लिए, इसको, इसको नोट डाउन कर लिया, ये हो गया पीक करंट फिलहाल के लिए। फिर ये ग्राफ आ गया ई नॉट का, तो पहले से मतलब ये जहाँ पर है वहीं पर है, जो पहले रजिस्टर में करंट इसका सपोर्ट कर रहा था अभी क्या हुआ, करंट पीछे रह गया, इसके साथ वाला जो है ना इसका जो दोस्त है वो पीछे रह गया, कितने से पीछे रह गया, पाई बाई टू से पीछे रह गया, तो पाई बाई टू से पीछे रह गया, ठीक है। तो इसमें और एक सवाल जो मैं रह गया बताना मेरा, हाँ जरूरत भी नहीं थी एक्चुअली, आप समझ सकते हो यहाँ पर कि ईएमएफ लीड कर रहा है, इसका एंट्रेंस के लिए सम आ गया, ईएमएफ लीड कर रहा है मतलब करंट लैग कर रहा है, ईएमएफ लीड कर रहा है पाई बाई टू से, या फिर आप बोल सकते हो करंट लैग कर रहा है बाय पाई बाई टू से, किसको, तो EMF lead current, EMF current को लीड कर रहा है या फिर करंट ईएमएफ के लैग कर रहा है। चलो वो हो गया। इसके बाद फिर हमने यहाँ ये डायग्राम्स निकाली, ये रिजल्ट आया, एवरीथिंग is here. आगे बढ़ते हैं। <clears throat> आगे और एक इंटरेस्टिंग डिवाइस है। मेरा ये कहना है बच्चों, आप फुल फोकस के साथ में पहले तो फेजर समझ लिया आपने, मतलब इसका जो पूरा पूरा मतलब इसेंस अगर मैं चैप्टर का बोलूँ ना आपको, तो पहले फेजर पे फोकस करो, फिर रजिस्टर, फिर इंडक्टर, और फिर अभी जो आने वाला है वो कैपेसिटर। इंडक्टर में हमें एक बहुत ही बढ़िया चीज मिली है, वो क्या चीज मिली है? एक्सएल, इंडक्टिव रिएक्टेंस। वो भी इस अपोजिशन ही है, लेकिन फ्रीक्वेंसी बेस्ड है। फ्रीक्वेंसी बढ़ा तो वो अपोजिशन बढ़ा देता है, बस वो तरीका समझ लेना। अभी हमें पढ़ना है कैपेसिटिव रिएक्टेंस, तो इसको भी मुझे थोड़ा पार्टीशन देना पड़ेगा ताकि हमारे लिए जगह बचे। ओके, तो वापस वही चीज़, डिवाइस मैनेज कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। क्या हुआ ये, इससे क्या हुआ? हम्म, हम्म, ओके, तो यार यहाँ मैं डाल देता हूँ कैपेसिटर, ये आ गया कैपेसिटर और ये आपका सोर्स आ गया। तो वापस से वही चीज, let equal to E naught sine omega T आ गया है ना, ये आ गया E equal to E naught sine omega T. Got it, clear हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं इस पे। हाँ, ये आ गया E equal to E naught sine omega T, इसी का इस्तेमाल करना है। तो आपने एक चीज पढ़ी है जो हमें पता है, कैपेसिटर में क्या होता है, कैपेसिटर चार्ज होता है। तो जैसे जैसे चार्ज होता है, इसका चार्ज बढ़ते रहता है, तो हमें पता है Q equal to C into V। V for क्या था? V was potential difference, ये हमें पता है। तो हमें क्या करना है, ये पोटेंशियल डिफरेंस की जगह पर Q equal to लिखना है C और E, E for electron नहीं है, E for EMF है इसमें, ये तो गड़बड़ है चैप्टर के। तो E Q equal to C E रखना है, ठीक है। मतलब हमारा जो है ना पूरा डिसीजन बदलने वाला जो है, मतलब हमारा जो भविष्य बदलने वाला इक्वेशन है ये आ गया, ये है। अच्छा, C इंटू ई इक्वेशन। अभी क्या करना है, क्योंकि मुझे करंट फाइंड आउट करना है, तो मैं ऐसे सोचूँगा कि Q is equal to C और E की जगह पर E नॉट जो फॉर्मूला था साइन ओमेगा टी है।
लेकिन मुझे करंट के बारे में पता है I equal to जो होता है D Q by D T, क्योंकि वोल्टेज ही, वेरिएशन इन वोल्टेज ही है, ईएमएफ ही चेंज हो रहा है, तो ऑब्वियसली यहाँ का करंट भी चेंज होने वाला है। तो I equal to D Q by D T, rate of flow of charge, तो मैं इसका इस्तेमाल करना शुरू कर दूंगा। I equal to, ये बहुत दूर चला गया, इसको नजदीक लाते हैं, I equal to D by D T of C into E, D by D T of C into E के जगह पर E naught sine omega T, फिर C E naught common, D by D T of sine omega T is omega cos omega T, वापस से कॉस आ गया भाई, तो सी ई not omega और ये आ गया कॉस ओमेगा टी। इसको ऐसे ही ध्यान में रखो। अभी मुझे क्या करना है, मैं बोलूँगा let I naught is equal to E naught और ये सी ओमेगा, इसको कह दूंगा मैं peak value of what, current, इसको कह दूंगा मैं पीक वैल्यू ऑफ करंट। तो मुझे रिजल्ट मिल जाएगा I equal to I naught sine, extremely sorry, I equal to I naught cos omega T. अच्छा, ये रिजल्ट मिल चुका है। जब ये रिजल्ट मिल चुका है तो अभी क्या करना है, इसको तो इस्तेमाल करना है, लेकिन मुझे क्या है, जब फेज डिफरेंस के बारे में बात करना होता है तो मुझे, मुझे एक डिसीजन लेना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर लूँगा I equal to I naught cos omega T can be equal to sine omega T plus pi by two. ये वापस से वही चीज़ हो रही है जो पीछे वाली साइड स्लाइड में हुआ था। क्या हुआ था पिछली स्लाइड में, क्या हुआ था, तो ये समझ लो, मैंने यहाँ पर आपको दिया था, ये एक रिजल्ट को ध्यान में रखना है। Sine pi by two plus theta लेना है, sine pi by two plus theta equal to cos theta, sine pi by two minus theta equal to cos theta, right. Lag करते समय मैंने ये इस्तेमाल करने का बोला था और लीड करते समय ये, तो लीड के समय pi by two plus theta क्यों, तो यहाँ समझ लो लीड मतलब क्या है, या क्या यहाँ पर कुछ लीड हो रहा है, तो ये समझ लो। ये कैपेसिटर को चार्ज कुछ भी नहीं था, जैसे आपने स्विच ऑन किया तो यहाँ ऑल ऑफ सडन, जो आपने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पढ़ा होगा, all of sudden large amount of current passes. Current पहले पास होता है, क्यों? क्योंकि इसका चार्जिंग करना है। जब कैपेसिटर का चार्जिंग शुरू हो जाएगा तो उस हिसाब से कैपेसिटर पर पोटेंशियल डेवलप होना शुरू हो जाएगा। तो पोटेंशियल डिफरेंस जैसे जैसे डेवलप होता है करंट की वैल्यू कम होती है, क्योंकि क्या हुआ, जिस करंट ने चार्जेस देना शुरू किया उसी करंट को ये अपोज करने वाला है। मतलब क्या होने वाला है, चार्जिंग के लिए पहले करंट बहुत पास हुआ, जैसे चार्जिंग बढ़ रहा तो इसने खुद का पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप करना शुरू कर दिया, तो ये पोटेंशियल डिफरेंस आने वाले करंट को अपोज करेगा। क्यों करेगा? क्योंकि जब ऊपर का और नीचे का पोटेंशियल डिफरेंस सेम हो जाए तो करंट तो जीरो आ जाएगा। अभी यहाँ तो थोड़ा अलग किस्सा चलेगा क्योंकि वेरिएबल है, हर समय चेंज हो रहा है, मैं डीसी के बारे में बात कर रहा हूँ, लेकिन ये इस पर भी अप्लाई हो सकता है, जब इंक्रीज हो रहा है तब अप्लाई हो सकता है, डिक्रीज होते समय भी अप्लाई होता है। तो तरीका यह है, आप ऐसे समझो।
कैपेसिटर को चार्ज करने के लिए पहले करंट को पास होना पड़ेगा और जब पोटेंशियल डेवलप हो जाएगा तो करंट जीरो हो जाएगा। मतलब पहले करंट मैक्सिमम था तो करंट लीड कर रहा है, तो लीड करने के लिए मैंने यहाँ पर sine omega t plus pi by two का इस्तेमाल कर दिया। तो मेरे पास भाई दो इक्वेशंस है, एक इक्वेशन ये और ये एक इक्वेशन आ गया, ऐसे दो इक्वेशन मेरे पास में। तो मैं सीधे सीधे ऐसा बोल सकता हूं यहां पर क्या कि करंट लीड्स ईएमएफ, क्या हो रहा है, करंट लीड्स ईएमएफ, या फिर मैं बोल सकता हूं ईएमएफ लैग करंट, है ना, कितने से, तो देखो बाय पाई बाय टू, या फिर यहां पर भी लिखता हूं बाय पाई बाय टू। ये मुझे दिखाना है तो मैं पहले दिखा दूंगा और फिर वापस ये चीज पर आते हैं। तो वही फेजर डायग्राम बच्चों, वही फेजर डायग्राम। सबसे पहले आपको पता है कि E equal to E naught sine omega T, तो ये ई नॉट का फेजर, ठीक है, ये ई नॉट, ये एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से रोटेट हो रहा है और अभी जो एंगल है ये ओमेगा टी है, तो ये E naught is equal to आ गया। तो करंट के बारे में देखो तो I equal to I naught sine omega T है और ओमेगा टी के बाद में और आपको ऐड करना है पाई बाय टू, तो करंट जो है ओमेगा टी और ओमेगा टी के बाद में आ गया कहां पर, पाई बाय टू, तो करंट यहां पर आ गया बच्चों, तो ये करंट आ गया आई नॉट, ठीक है, और इन दोनों के बीच का एंगल कितना है, पाई बाय टू है। बस ये देखिए, अभी देखिए कैसे होगा, जैसे ये दोनों रोटेट हो रहे हैं, दोनों रोटेट हो रहे हैं, तो दोनों रोटेट हो रहे हैं, तो सबसे पहले देखो, पहले ई नॉट यहाँ पर है, लेकिन E naught plus E naught में जो ओमेगा टी है, omega T plus pi by two आगे कौन है, करंट है। तो सीधी सी बात है, यहाँ पर क्या हो रहा है, current leads EMF by pi by two, आप ये दे सकते हो, ये दे सकते हो। फिर अभी लास्ट में हमको ग्राफ भी निकालना है और इस चीज पर भी काम करना है जो मैंने यहाँ पर लिया है ना, इस पर भी हमें काम करना है। क्या काम करना है, इस पर काम करना है, ये समझ लो, ये इंपॉर्टेंट है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो पहले मैं ग्राफ निकाल दूं फिर वापस उस पर आ जाता हूं। तो ग्राफ कौन सा ग्राफ है, वही ईएमएफ और करंट वाला। तो नॉमिनल, ठीक है, ये है ओमेगा टी और ये ईएमएफ है तो ये जीरो, ये pi by two, pi, three pi by two, two pi, five pi by two. इसका भी एक तरीका होता है ध्यान में रखने का, zero, one pi by two, two pi by two, three pi by two, four pi by two, five pi by two. तो अगर कर ईएमएफ का तो वही ग्राफ चल रहा है यार, ईएमएफ का तो वही ग्राफ चल रहा है सुबह से, सुबह से वही ग्राफ चल रहा है। कौन सा? ये, ये बंदा तो चेंज नहीं हो रहा है क्योंकि इसका इक्वेशन हमने फिक्स करा दिया है, कोई दिक्कत नहीं। तो ये है ईएमएफ से रिलेटेड प्लस ई नॉट और यहाँ पर है माइनस ई नॉट, ठीक है। ये ईएमएफ से रिलेटेड ग्राफ है। और फिर समझने के लिए मैंने क्या कर दिया यहाँ पर और एक डॉटेड लाइन डाल दिया ताकि समझने में आसानी हो, ठीक है। तो करंट को मैं थोड़ा सा अलग इसमें ले लेता हूँ। फिर वही तरीका, क्या तरीका, ओमेगा टी को कर दो जीरो, करंट निकालने के लिए पहले ओमेगा टी को कर दो जीरो। जैसे इसको जीरो कर दिया, मतलब यहाँ पर मैं हूँ तो जीरो कर दिया तो सिर्फ बचा pi by two. Sine pi by two होता है वन, वन हो गया तो वन साइन, हाँ sorry, sine pi by two one, one multiply by I naught, I naught. तो करंट को आपको यहाँ से शुरू करना है, आई नॉट से करंट को यहाँ से शुरू करना है। फिर वापस से वही चीज़, देखिए ई एम एफ जीरो था लेकिन करंट यहाँ पर था, तो जब ई एम एफ मैक्सिमम हो गया तो करंट को जीरो होना चाहिए, जब ई एम एफ जीरो हो गया तो करंट को मैक्सिमम होना चाहिए, जब ई एम एफ मैक्सिमम हुआ तो करंट को जीरो होना चाहिए, जब ई एम एफ जीरो हुआ तो करंट मैक्सिमम, ई एम एफ maximum तो करंट जीरो, बस आ गया ग्राफ। तो ये जो है second graph, second graph is related to what? Second graph is related to current. Second graph is related to what बच्चों? Second graph is related to current. Got it? Clear हो गया ये सारे, सारा क्लियर हो गया बच्चों आपको? Yes, very good. तो इस तरीके से जो मैंने अभी तक डिवाइड, डिस्कस किया है, एक पॉइंट रह गया, रह जाएगा मेरी बातों में रह जाएगा, तो अरे यहीं पर दे देता हूं मैं। जो इंपॉर्टेंट चीज है पूरा ऊपर उठा लेता हूं ना, वो ये थी कि I naught is equal to E naught omega C. So therefore मैं लिख देता हूं E naught by I naught is equal to omega C. आपको पता है वोल्टेज डिवाइडेड बाय करंट तो रेजिस्टेंस था, तो रेजिस्टेंस की जगह पर यहां पर क्या आएगा, सॉरी क्या हो गया, इसी ई नॉट, ई नॉट, हाँ ये मैंने ही गलत कर दिया ना आगे, हाँ, तो ई नॉट को ये रखना है, आई नॉट को ये one by omega C, right, ये वन बाय ओमेगा सी। तो वन बाय ओमेगा सी, देखिए वोल्टेज डिवाइडेड बाय करंट जो होता है वो रेजिस्टेंस होता है एक तरीके से। तो इसको मैंने एक्स रख दिया, इसको रख दिया सी, इसको कहा जाएगा कैपेसिटिव रिएक्टेंस, इसको कहा जाएगा कैपेसिटिव रिएक्टेंस। और इसका जो यूनिट है बच्चों, ये यूनिट भी है ओहम। तो ये भी एक तरीके से अपोजिशन ही हुआ, ये भी एक तरीके से क्या हुआ, अपोजिशन हुआ। So therefore X C is equal to one by omega C is equal to one by two pi F C. अच्छा, चीज क्या समझ में आ रही है? X C capacitive reactance is inversely proportional to what? Frequency. बस यही मजेदार बात है यहाँ पर जो समझने की है। Yes, it is inversely proportional to frequency, it is inversely proportional to frequency, got it? तो इनवर्स प्रोपोर्शनल टू फ्रीक्वेंसी, तो इसका ग्राफ कैसे आएगा? ये तो मुझे रेक्टेंगुलर हाइपरबोला दिख रहा है। ये क्या चीज होती है? रेक्टेंगुलर हाइपरबोला यहाँ पर होता है कि अगर मैं इसको एक्स एक्सिस पर फ्रीक्वेंसी डाल दूं, यहाँ पर एक्स सी डाल दूं, तो देखिए क्या होगा। जैसे फ्रीक्वेंसी मान लीजिए जीरो थी तो एक्स सी की वैल्यू इन्फिनिटी आनी चाहिए, और अगर फ्रीक्वेंसी मैंने इन्फिनिटी ले लिया तो एक्स सी की value anything divide by infinity is what, zero. तो शुरुआत यहाँ से हो जाएगी, मतलब इन्फिनिटी तो बहुत दूर है। तो ग्राफ दिखाने का तरीका होता है ऐसे, जोड़ना नहीं है, किसी भी पार्ट पर जोड़ना नहीं है। So X C inversely proportional to frequency, ये चीज है। तो दोनों डिवाइसेस देखिए, इंडक्टर और कैपेसिटर, ये दोनों डिवाइसेस के बारे में बात करूं, दोनों डिवाइसेस के बारे में अगर मैं बात करूं तो दोनों डिवाइसेस में अगर बात करें तो वो जो इंडक्टर था वो फ्रीक्वेंसी जैसे बढ़ेगा तो अपोज करता है, इसमें फ्रीक्वेंसी बढ़ा, इसमें फ्रीक्वेंसी बढ़ा तो ये, ये अपोजिशन कम करता है। तो डीसी के बारे में अगर बात करूं, डीसी डायरेक्ट करंट जो होता है उसका फ्रीक्वेंसी होता है बच्चों जीरो। अगर ऐसे है तो एक्सएल इंडक्टिव रिएक्टेंस हो जाएगा जीरो और एक्ससी कैपेसिटिव रिएक्टेंस हो जाएगा, क्योंकि capacitive reactance reciprocal of frequency है, तो ये हो जाएगा यहाँ पर इन्फिनिटी। मतलब डीसी के लिए वो इंडक्टर अपोजिशन कुछ नहीं दे रहा था, ये उसका दोस्त निकला। लेकिन कैपेसिटर जो है ये अपोजिशन दे रहा है, इनफाइनाइट अपोजिशन दे रहा है, ये उसका दुश्मन हो गया। तो डीसी के लिए जो दोस्त है वो इंडक्टर है, और कैपेसिटर के लिए जो, कैपेसिटर को देखें तो डीसी के लिए कैपेसिटर क्या है, दुश्मन है। फिर आगे बढ़ते हैं। अभी मेरे लिए ना बच्चों ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि तीनों के तीनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो तीनों चीज़ें मैंने आपके साथ अभी तक शेयर किया है, तीनों चीज़ें मैंने आपके साथ जो शेयर किया है, बस वही इंपॉर्टेंट है कि यहाँ क्या बताया गया है, a circuit containing all three series LCR, LCR in series बताया गया, राइट, एलसीआर इन सीरीज। तो जितना मैंने अभी तक आपको पढ़ा है वो एक बार देख लो, फास्ट में देख लो, क्योंकि ना क्या होगा, उन तीनों का, तीनों का ज्ञान जो है, तीनों का नॉलेज जो है यहाँ पर एक्यूमुलेट करना है, यहाँ पर इस्तेमाल करना है। लेकिन इस्तेमाल करते समय कैसे इस्तेमाल करना है वो समझ लो।
ओके, चलो शुरू करते हैं, आगे बढ़ते हैं इसमें। तो सीरीज एलसीआर में ये इंडक्टर है, ये कैपेसिटर है और ये रजिस्टर मैंने डाल दिया। इन तीनों को एक पर्टिकुलर सोर्स के अक्रॉस मैंने डाल दिया। अभी मैं एक रूल ब्रेक करने वाला हूं। मैंने जब, मैंने जब शुरुआत की थी उसी समय से हमने अभी तक ना E equal to E naught sine omega T डाला है। अभी तक करंट में चेंजेस हो रहा था, जैसे करंट है I equal to I naught sine omega T plus हमने फाइव बता दिया, तो रजिस्टर में फाइव की वैल्यू जीरो मिल चुकी है। कैपेसिटर और इंडक्टर में वो पाई बाई टू मिल चुका है, मतलब current pi by two plus pi by two minus pi by two ऐसे मिल चुका है। अभी यहाँ पर क्या है ना, सिर्फ इस पर फोकस करो कि ये इंडक्टर है या कैपेसिटर है या रजिस्टर है, और तीनों में थोड़ा सा इसको ना और स्पेस दे देता हूँ, कुछ चीज़ों की ज़रूरत है। यहाँ पर मैंने सोर्स डाल दिया, ठीक है। अभी, अभी रिक्वायरमेंट क्या है वो समझ लो। मैं थोड़ा तीन ग्राफ यहाँ पर दूँगा और उन तीन ग्राफ में से कोई एक चीज़ मुझे निकालनी है। तो सबसे पहले समझ लो, रजिस्टर के बारे में जब हमने बात किया तो रजिस्टर में जो फेजर डायग्राम थी वो इस तरीके से थी, ई नॉट भी ऐसे था और आई नॉट भी ऐसे था, राइट। फिर दूसरा हमने कैपेसिटर या इंडक्टर पर पहले बात की, तो इंडक्टर पर जब हमने बात की तो उसमें देखो ई नॉट तो ऐसे ही था लेकिन करंट ऐसे था, ठीक है। फिर हमने बात किया कैपेसिटर पर, तो कैपेसिटर में ऐसा हुआ इंडक्टर का ईएमएफ ऐसे ही है, सॉरी ईएमएफ ऐसे ही है, लेकिन करंट जो था ये यहाँ पर था। ये तीन ग्राफ मैंने यहाँ पर दिखा दिए, इनका इस्तेमाल कैसे करना वो सिर्फ समझना। इन तीनों में एक चीज कॉमन है, ये चीज समझ गए, because all are in series, ये सारे के सारे सीरीज में होने के वजह से इन सब में से जो करंट है वो करंट सेम पास होने वाला है, करंट जो है सेम पास होने वाला है। और दूसरी चीज मुझे समझने के लिए कि इसके वोल्टेज जो होगा, ईएमएफ जो होगा, वो ईएमएफ हर एक में अलग होना चाहिए। अभी ईएमएफ अलग होना चाहिए, इसीलिए अभी हम दूसरा चीज क्या करने वाले हैं कि जैसे मैं रजिस्टर के बारे में बात कर रहा हूं तो मैं इसको ई आर बोल दूँगा। अगर मैं, अगर मैं इंडक्टर के बारे में बात कर रहा हूं तो इसको ई एल बोल दूँगा, और अगर मैं कैपेसिटर के बारे में बात कर रहा हूं तो इसको मैं ई सी बोल दूँगा।
आप बोलोगे सर तीनों के तीनों तो एक ही डायरेक्शन में दिख रहे हैं, तो नहीं, ऐसा नहीं है। इसमें करंट जो है अभी भी करंट जो है अलग-अलग डायरेक्शन में दिख रहा है। मुझे मेरे सामने जो टारगेट है वो टारगेट ये है कि करंट को मुझे एक पर्टिकुलर एक्सिस पर लाना है। तो जो चीज कॉमन होती है उस चीज को हम लोग एक्स एक्सिस पर डाल देते हैं। तो सबसे पहले मैं ऐसा करूंगा, सब में अगर देखें तो करंट की जो वैल्यू है एक्स एक्सिस पर डाल देता हूं। करंट को मैंने एक्स एक्सिस पर डाल दिया, आई नॉट, इसमें भी आई नॉट और इसमें भी आई नॉट। ठीक है, थोड़ा स्पेसिंग दे देते हैं। ओके, फिर बात करते हैं इंडक्टर पर। इंडक्टर में क्या हो रहा है? इंडक्टर में देखिए करंट और वोल्टेज में ना 90 डिग्री का फर्क था, 90 डिग्री का। तो अपनी उंगलियां ऐसी रख लो 90 डिग्री पर और इसको रोटेट करो, धीरे धीरे रोटेट करो, ताकि, ताकि जिस उंगली को आपने करंट दिखाया है, जिस उंगली को आपने करंट दिखाया है वो उंगली आपकी पॉजिटिव एक्स एक्सिस पर आ जाए। तो जब आप ऐसे करते हो, इसको रोटेट करना है, किस तरीके से रोटेट करना है कि जिस उंगली को आपने करंट बोला है वो उंगली एक्स एक्सिस पर आ जाए। तो मुझे ऐसा दिखेगा कि ये जो वोल्टेज वैल्यू है ये वाई एक्सिस पर आ गई है। तो इंडक्टर के अक्रॉस का जो वोल्टेज दिख रहा है ये वाई एक्सिस पर आ गया, ऐसे बार ऊपर पाई बाई टू से, करंट के पाई बाई टू से। दूसरा कैपेसिटर पर बात करते हैं। आप कैपेसिटर पर उंगलियां रख दो, अभी उस उंगली पर फोकस करना है जो करंट को डिनोट कर रही है। उंगली जो करंट को डिनोट कर रही है वो ये है, जो करंट को डिनोट कर रही है ये उंगली है। आपको क्या करना है, करंट वाली उंगली को पॉजिटिव एक्स एक्सिस पर लाना है। मतलब इसको ऐसे घुमाना है, घुमाते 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 इस तरीके से लाना है कि जो करंट वाली उंगली है वो आ जाए पॉजिटिव एक्स एक्सिस पर। जब करंट वाली उंगली पॉजिटिव एक्स एक्सिस पर आ जाए तो वोल्टेज वाली उंगली जो है निगेटिव वाई एक्सिस में आ चुकी है। तो ये आ गया बच्चों ईसी। देखिए यहां पर निगेटिव पाई बाई टू और रजिस्टर के बारे में, ये दोनों उंगलियां एक ही डायरेक्शन में, तो आपको वही टारगेट है, करंट वाली उंगली जो है एक्स एक्सिस पर आ जाए। तो लेकिन ये दोनों साथ में ही घूमते हैं, तो साथ में ही घूमते हैं तो बस दोनों के दोनों साथ में ही एक्स एक्सिस पर आ जाएंगे। मतलब यहाँ पर दिखाना है तो ऐसे ही दिखाऊंगा मैं। तो सबसे बेसिक जो मेन पार्ट है, इसमें कोई इक्वेशन को मतलब साइन कॉस इसमें किसमें भी हमको आगे चलकर इतना डिटेल में नहीं पढ़ना है, सिर्फ एक चीज पर फोकस करना है कि इनके जो वेक्टर्स है ये वेक्टर्स क्या इंपॉर्टेंट है। तो इनकी वेक्टर की जो लोकेशन है, ओरिएंटेशन है, उसको समझ लो। हमने सबसे प्राइमरी चीज जो की है वो ये की है कि सबका जो करंट था, सबका जो करंट था वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस में लाके रख दिया।
उस हिसाब से देखिए इंडक्टर का वोल्टेज हमेशा प्लस वाई एक्सिस पर दिखेगा, कैपेसिटर का वोल्टेज हमेशा नेगेटिव एक्सिस, निगेटिव वाई एक्सिस पर दिखेगा, और रजिस्टर तो ऐसे ही था। अभी मैं क्या करूंगा समझ लो, मैं इमेजिन करूंगा इंडक्टर के अक्रॉस का वोल्टेज जो है that is greater than voltage across capacitor. इसके हिसाब से मैं बात करना शुरू कर दूंगा। मैं पहले इन तीनों को ना एक साथ लाने वाला हूं, तो तीनों को जब एक साथ ला दूं तो सबसे पहले रजिस्टर को देखो, तो रजिस्टर को मैं ऐसे दिखा देता हूं, ये रजिस्टर, इसको दिखा दूं मैं ई आर, और इसी डायरेक्शन में था करंट हमारा, जिसको मैंने आई नॉट बोल दिया। अभी करंट को I L I C नहीं करना है क्योंकि तीनों में से करंट सेम ही था। तो मुझे एक पता है कि जिस डायरेक्शन में रजिस्टर का वोल्टेज दिखाया मैंने उसी में करंट भी उसी डायरेक्शन में होगा। अच्छा ठीक है, तो E M F across inductor, इसको थोड़ा ऊपर दिखाना है बच्चों, ठीक है, E M F across inductor, तो इसको नाम दे देता हूं मैं ई एल, ई एल। फिर कैपेसिटर आ गया, कैपेसिटर नीचे, तो कैपेसिटर के अक्रॉस का वोल्टेज मैं नीचे दिखा देता हूं, इसको थोड़ा अलग कलर दे देते हैं, ये आ गया ई सी। तो अभी चीज क्या हो रही है ना, वेक्टर मैंने आपको पहले बोला था वेक्टर का सिर्फ नॉलेज चाहिए, और अगर वेक्टर का नॉलेज है तो बस ये आसान है। वेक्टर का क्या नॉलेज है, तो वेक्टर का ये नॉलेज है, ये वेक्टर और ये वेक्टर एक दूसरे के अपोजिट काम कर रहे हैं। तो चीज समझ लो, ये तीनों सीरीज में है, लेकिन गड़बड़ ये बात की हो गई है, ये दोनों एक दूसरे के विरुद्ध काम कर रहे हैं, एक दूसरे के अपोजिट में काम कर रहे हैं। इन दोनों के अक्रॉस का वोल्टेज जो होगा, एक अगर प्लस हो तो दूसरा माइनस होना चाहिए। तो इससे होगा क्या, ये एक दूसरे के साथ जब ऐड करवाने की कोशिश करते हैं तो एक में से दूसरे की वैल्यू घटती है, कम होती है। तो ये दो वेक्टर की तरह ट्रीट कर लो। ये मैंने बड़ा वेक्टर इमेजिन कर लिया था तो उस हिसाब से मैंने बड़ा दिखा दिया है। तो E L is greater than E C मैंने बताया है, not necessary कि वो बड़ा होना चाहिए। तो ये समझने के लिए एग्जाम्पल, तो ये वेक्टर है, ये वेक्टर है, इन दोनों वेक्टर का सब्ट्रैक्शन कर दो तो आपको एक नया वेक्टर मिल जाएगा। ये जो नया वेक्टर है, ये नया वेक्टर है E L minus E C magnitude का ऊपर की डायरेक्शन में। फिर आगे क्या करना है, फिर आगे आप, आगे आपको, आपके पास अभी तीन वेक्टर्स थे, तीन वेक्टर्स में ये ऊपर वाला और नीचे वाला वेक्टर था, इनका वेक्टर एडिशन मैंने करा दिया, E L minus E C हो गया। और अभी जो बचा है रजिस्टर, तो यहां से यस, तो आपको ये समझना है, इनका लास्ट में ये बन जाएगा बच्चों रिजल्टेंट वेक्टर। ये रिजल्टेंट वेक्टर और इस रिजल्टेंट वेक्टर को कहा जाएगा ई नॉट। ये रिजल्टेंट वेक्टर है हमारा ई नॉट, जो कि यहाँ पर वोल्टेज प्रोवाइड किया था, तो जो वोल्टेज प्रोवाइड किया उसकी पीक वैल्यू जो है वो है ई नॉट, राइट। ये जो वोल्टेज प्रोवाइड किया है उसकी वैल्यू है ई नॉट, और यहाँ पर जो एंगल बनेगा इसको हम कह देंगे फाई। तो अभी बात यह है कि इसमें अगर आप राइट एंगल ट्रायंगल को ढूंढ सकते हो तो ढूंढ लो। देखो क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल जो दिख रहा है, क्या कर दिया मैंने, कोई बात नहीं, ये क्या चीज है, हाँ राइट, ये राइट एंगल ट्रायंगल को देख लो, ये राइट एंगल ट्रायंगल को देख लो। तो ये जो राइट एंगल ट्रायंगल है इसमें मैं देखूँगा tan phi is equal to, पहले tan phi ले लेता हूँ, tan phi equal to opposite side, opposite side क्या है, तो ये अपोजिट साइड है E L minus E C divided by adjacent side E R. ये चीज को मैं यहाँ पर मेंशन करा दूँगा, इस काम की चीज है। आगे बढ़ते हैं। फिर दूसरा, अगर इसमें ट्रायंगल में देखो तो ये हाइपोटेनियस है, तो हाइपोटेनियस का square is equal to adjacent side का स्क्वायर प्लस अपोजिट साइड जो है उसका स्क्वायर। तो इस तरीके से ई नॉट मिल चुका है मुझे square root of E R का square plus E L minus E C इस ब्रैकेट का स्क्वायर। तो मुझे क्या बताना है वो यहाँ पे समझ लो, क्योंकि इसके पहले अगर डिस्कशन होता तो शायद नहीं समझता। मान लीजिए इसके पास है हंड्रेड वोल्ट, इसके पास है ट्वेंटी वोल्ट और इसके पास है फिफ्टी वोल्ट। अगर मैं किसी को पूछूँ कि अप्लाइड वोल्टेज कितना था, तो ये पीक वैल्यू मतलब ये आरएमएस वैल्यू, तो आरएमएस आंसर मिलने वाला है, तो इसमें नहीं पढ़ते अभी आरएमएस वगैरह में सम सॉल्व करते समय लाएँगे। अगर किसी को मैं पूछूँ कि अप्लाइड वोल्टेज कितना था, तो कोई भी क्या करेगा, हंड्रेड प्लस ट्वेंटी प्लस फिफ्टी कर देगा। मतलब उसको लगता है कि जो अप्लाइड वोल्टेज है वो डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है इक्वली, लेकिन यहीं पे गलती कर देते हैं। जो अप्लाइड पीक वोल्टेज है E naught is equal to, अंदर क्या दिख रहा है तो ई आर, ये तो दिख रहा है, ई आर का स्क्वायर करना पड़ेगा प्लस, और यहाँ पर देखिए बच्चों ये दोनों ऐड नहीं हुए, ये वोल्टेज जो था इंडक्टर का वो और कैपेसिटर का, तो hundred minus twenty, hundred minus twenty, eighty, उस एटी का स्क्वायर, मतलब अंदर में कुछ अलग आता, क्या आता, ई आर फिफ्टी का square plus E L minus E C hundred minus twenty जाके एटी, एटी का स्क्वायर आता। तो इस तरीके से यह अलग से ही काम करता। तो आपको फोकस करना है इक्वेशन पर, ये इक्वेशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है।
ये इक्वेशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, गॉट it. फिर अभी मैं क्या करूंगा, ये जो टेन फाइव मैंने लिखा है तो टेन फाइव पर थोड़ा काम करूंगा। देखिए टेन फाइव इक्वल टू जो मैंने E L minus E C divided by मैंने ई आर लिखा है। तो अभी ये चीज समझ लो, अभी ये चीज समझ लो कि अगर फाइव पॉजिटिव है, ऊपर है, तो आप कह सकते हो ईएमएफ लीड करंट। अगर फाइव पॉजिटिव मतलब ये ई नॉट ऊपर आया, क्योंकि मैंने ऑलरेडी क्या लिया था E L greater than E C, तो ये डिफरेंस स्वाभाविक है, पॉजिटिव आना चाहिए। तो अगर टेन पॉजिटिव से टेन थीटा पॉजिटिव आता है, टेन फाइव पॉजिटिव आता है, है ना, फाइव पॉजिटिव, फाइव पॉजिटिव, ये गलत हो गया। If tan phi positive, extremely sorry, if tan phi positive, अगर टेन फाइव की वैल्यू पॉजिटिव है, टेन फाइव की वैल्यू पॉजिटिव तो फाइव भी पॉजिटिव आने वाला, कोई दिक्कत नहीं है यार, मतलब वो सही था। Phi positive phi negative, X axis के ऊपर पॉजिटिव और नीचे निगेटिव होता है, होता ही होता है, सही था। सो टेन फाइव की वैल्यू अगर पॉजिटिव आ जाती है तो ईएमएफ लीड करंट, टेन फाइव की वैल्यू अगर निगेटिव आ जाती है तो ईएमएफ, क्योंकि ये नीचे आएगा तो टेन फाइव निगेटिव तो फाइव भी निगेटिव आएगा, तो निगेटिव आएगा तो EMF lag current, got it. आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। Phi positive EMF lead, phi negative EMF lag, या फिर टेन फाइव और टेन फाइव पर लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, आ गया। और मैं क्या करूंगा, टेन फाइव इक्वल टू, आप समझ लो यहां पे ना गेम चेंज होने वाला है, इसको समझ लो। यहां पर क्या चेंज होने वाला है, क्योंकि तीनों में से करंट तो सेम जा रहा है, तो वोल्टेज जो होता है वो होता है करंट मल्टीप्लाई बाय रेजिस्टेंस, दे सकते हो आप। तो करंट मल्टीप्लाई बाय रेजिस्टेंस, क्योंकि ये इंडक्टर है तो इसका रेजिस्टेंस हम लोग एक्सएल ने डिफाइन कर दिया, जिसको रिएक्टेंस कहते हैं, माइनस ईसी, तो यहां पर आई नॉट, और देखिए कैपेसिटर है तो कैपेसिटर जो है उसका रिएक्टेंस जो होता है वो XC divided by I naught, और नीचे क्या देना है तो रेजिस्टेंस जो है, तो रेजिस्टेंस जो होना होगा वो अपोज करने वाला है, तो डेफिनेटली यहां पर आएगा E R, sorry I naught R. So tan phi is equal to, फिर मुझे फॉर्मूला मिल चुका है X L minus X C divided by R. ये एक और फॉर्मूला है जिस पर हमें अभी ग्राफ पर काम करना है। क्या काम करना है वो समझ लो। Tan phi equal to X L minus X C divided by R. तो आप एक समझ लो, अगर मुझे करंट सेम ही है तीनों में से, तो मैं ये भी बोल सकता हूं, मैं ई एल की जगह पर, मैं ई एल की जगह पर एक्स एल लिख दूं, मैं ई सी की जगह पर एक्स सी लिख दूं, मैं ई आर की जगह पर आर रख दूं, वोल्टेज की जगह पर, मतलब उसके रिएक्टेंस डाल दिए। तो अभी आपको पता ही है एक्सएल है एक्सी है, obviously E L greater than E C था तो XL greater than XC हो गया। यहाँ पर इन दोनों का मिलाकर एक नया वेक्टर तैयार हो गया, इसको हम कहेंगे एक्सएल माइनस एक्सी। तो अभी क्या, अभी रिजल्टेंट देख लीजिए इसका और इसका मिला के, तो जो रिजल्टेंट आएगा, रिजल्टेंट जो है वो नेट, नेट रिएक्टेंस या नेट अपोजिशन होगा। ये जो मैंने दिखा दिया ये रिजल्टेंट, रिजल्टेंट को कहा जाएगा Z। और देखिए ये जो है ये वापस है फाई, क्योंकि tan phi equal to opposite side जो कि एक्सएल माइनस एक्सी है डिवाइडेड बाय एडजेसेंट साइड जो कि आर थी, तो यहीं पे था। तो Z है क्या, तो Z है क्या, तो मैं Z के बारे में बात करूं तो बच्चों Z जो है यहाँ पर, here Z इसको कहा जाएगा इंपिडेंस, और इसका यूनिट क्या है, तो हाँ यूनिट वापस से वही है हो। तो यार एक ही चीज को मतलब बार बार अलग अलग तरीके से क्यों ला रहा है, तो देखिए रेजिस्टेंस पहले से था, अभी हमें फ्रीक्वेंसी डिपेंडेंट जो अपोजिशन मिला उसको हमने रिएक्टेंस बोल दिया कि डिपेंड इंडक्टर है तो इंडक्टिव रिएक्टेंस, कैपेसिटर अपोज करेगा तो कैपेसिटिव रिएक्टेंस। अभी क्या होगा, इसमें ये सारे के सारे एक्टिव पैसिव सारे कंपोनेंट्स आना शुरू हो जाते हैं। तो हमें इंपिडेंस इसलिए बताना है कि सर्किट के अंदर ना अकेला रजिस्टर नहीं है या अकेला कैपेसिटर नहीं है, इनके कॉम्बिनेशन में कुछ ना कुछ चल रहा है, तो इसीलिए इसको कहा जाएगा इंपिडेंस। तो इंपिडेंस की वैल्यू है कितनी, तो आप इससे, इससे लगा सकते हो। तो Z ये हाइपोटेनियस की तरह काम करेगा, is equal to adjacent side का स्क्वायर जो कि रेजिस्टेंस का स्क्वायर है, प्लस अपोजिट साइड जो दिख रहा है बच्चों वो दिख रहा है X L minus X C इस ब्रैकेट का स्क्वायर। तो ये चीज मेरे लिए ना काफी महत्वपूर्ण होगी, काफी इंपॉर्टेंट होगी। यस, ये इंपॉर्टेंट है। इसके साथ में मैं और एक चीज जोड़ देता हूं, मैं जोड़ देता हूं यहां पर कॉस फाई। ये कॉस फाई तो बहुत बहुत गजब वाली चीज होगी, जिसको हम आगे चलकर कहने वाले हैं पावर फैक्टर। जी हाँ, इसको हम कहने वाले हैं पावर फैक्टर। तो पावर फैक्टर क्या है, तो इस डायग्राम से अगर बात करूं, इससे अगर बात करूं तो मुझे मिलेगा cos phi adjacent side divided by hypotenuse R by Z. अगर आपको और लिखना है आगे तो लिख दो आर डिवाइडेड बाय जेड का meaning square root of R square plus X L minus X C bracket का स्क्वायर। कहाँ चला गया, लिखना है तो लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है। यहां तक तो सही था। आर बाई जेड, जेड की ये वैल्यू रख दो ना नीचे, कोई दिक्कत नहीं है। Cos phi factor, right, cos phi, cos phi important है, कॉस फाई को कहा जाएगा पावर फैक्टर। तो हमारा अगला टारगेट जो होगा ना वही होगा कि कॉस फाई की वैल्यू कैसे निकाला जाए, कॉस फाई की वैल्यू किस तरीके से निकाला जाए, यही हमारा अगला टारगेट होने वाला है। I hope you are understanding this things. यहाँ तक तो सारी चीजें समझ में आ गई होगी बच्चों। ये सीरीज में एलसीआर मैंने ला दिया। चलो आगे बढ़ते हैं।
Power in AC circuit, yes ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले अच्छा ये अलग-अलग इक्वेशन आपके लिए है तो मैं एक-एक डेरिवेशन करके देने वाला हूँ, एक-एक डेरिवेशन पूरे करके देने वाला हूँ, ठीक है। पहले बात करते हैं क्या बताया गया, average power in purely resistive circuit, purely resistive circuit. तो सबसे पहले क्या करना है समझ लो। सबसे पहला पॉइंट यह है कि प्योरली रेजिस्टिव सर्किट में E is equal to था E naught sine omega T और I is equal to था I naught sine omega T, ये दो चीजें थी। बाकी लेट, सपोज, कंसीडर, ये सारी चीजें नोट्स में आपको मिल जाएगी, मैं दे दूँगा। तो अभी जो है ये दोनों में जो है, दोनों में अगर बात करें तो दोनों एक साथ इंक्रीज हो रहे हैं, दोनों एक साथ डिक्रीज हो रहे हैं। तो इंस्टेंटेनियस पावर, इंस्टेंटेनियस पावर जिसको मैं पी इन लिख दूँगा वो हो जाएगा इस टाइम का वोल्टेज और इस टाइम का जो करंट है वो। तो जब मैं पी इन को लिख देता हूँ तो ये आ जाएगा E equal to E naught sine omega T, तो E naught sine omega T और I equal to I naught sine omega T, तो इसमें ई नॉट आई नॉट अलग और ये आ जाएगा साइन ओमेगा टी अलग, ठीक है। लेकिन ये बच्चों हो गया इंस्टेंटेनियस, ये एवरेज नहीं हुआ, ये इंस्टेंटेनियस है। हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए एवरेज वैल्यू। तो एवरेज के लिए क्या बताया मैंने आपको, तो एवरेज के लिए वही सारी चीज़ें चल रही है। एवरेज जो शुरुआत से चल रहा था, तो ये जीरो टू टी ला दिया मैंने। इंस्टेंटेनियस की वैल्यू रखना है और डी टी से इंटीग्रेट करवाना है, मतलब डी टी वेरिएबल फैक्टर है, तो जीरो टू टी और यहाँ पर आ गया डी टी। चलो एक एक रखना शुरू कर देते हैं। So P average is equal to, तो सबसे पहले नीचे का इंटीग्रेशन अगर मैं कंप्लीट करवा दूं तो integration of D T will be T और आउट ऑफ मतलब यहाँ पर आ जाएगा वन बाई टी लिमिट रखने के बाद। फिर यहाँ पर देखिए zero to T, P in, P integration P in E naught I naught sine omega T था, मैंने गड़बड़ कर दी ना <laughs> साइन स्क्वायर, सॉरी, साइन और साइन जो था, साइन और साइन जो था तो इसका साइन स्क्वायर होना चाहिए था। हो जाता है ना गड़बड़ इतना, मतलब जब से मैं बात ही कर रहा हूँ, क्लास में स्टूडेंट होते हैं तो कैसे उनसे इंटरेक्शन होता है। हम्म। चलो तो यहाँ लिख देता हूँ मैं ई नॉट आई नॉट और ये साइन स्क्वायर ओमेगा टी और ये डी टी, ठीक है। तो यहाँ आ गया ई नॉट और I naught divided by T अलग निकल गया, integration zero to T sine square omega T और डी टी। तो ऑलरेडी मैंने इसके पहले इसको डिराइव करके दिया है, इसका इक्वेशन तैयार करके दिया है, आप उसी स्लाइड को रेफर करके इसको सॉल्व करो। अभी मैं सॉल्व नहीं करने वाला हूँ। After solving you can get, या फिर जिन बच्चों को तकलीफ है तो देखिए zero to T sine square omega T D T Omega t d t is nothing but T by two. Therefore ये इक्वेशन हो जाएगा P average is equal to हाँ E naught I naught divided by T into this is T by two. तो इसमें टी टी कैंसिल हो गया, तो एवरेज पावर आ गया E naught I naught by two. या तो ऐसे इक्वेशन को याद रख लो, या फिर क्योंकि ऐसे इक्वेशन को क्यों याद रखना है, क्योंकि अगर आपको ऐसा इक्वेशन दिया है तो E naught I naught direct उठा लो, उसको डिवाइड बाय टू कर दो। या फिर मोस्ट पॉपुलर क्या है, तो मोस्ट पॉपुलर ये है कि P average is equal to E naught by root two कर देता हूँ और इसको I naught by root two कर देता हूँ, है ना। डिवाइड बाय जो टू था उसको रूट टू रूट टू अलग से करवा दिया। तो P average is equal to ये आ गया बच्चों ई आर एम एस और ये आ गया I R M S. तो इस तरीके से मुझे जो पावर मिला है, पावर जो मिला है, यस ये पावर है। देखिए ये पूरा नहीं है, ये सिर्फ मैंने आपको आपके बोर्ड के हिसाब से करा दिया, इसलिए इसके बाद में कॉस्ट वैल्यू होती है लेकिन पावर फैक्टर होती है, तो पावर फैक्टर को लास्ट में डिस्कस करने वाले हैं। सिर्फ इस रिजल्ट को ध्यान में रखो कि P average in pure resistance is E R M S into I R M S, ये हो गया। आगे क्या होने वाला है मैं समझाता हूँ आपको। आगे क्या होने वाला है ना, आगे हमें एक्चुअली एक इक्वेशन मिलने वाला है E R M S I R M S और यहाँ पे आने वाला है कॉस फाई। क्योंकि जब हम लोग प्योर रजिस्टर लेते थे तो मैंने शुरुआत में ही लेक्चर के बता दिया है कि प्योर रजिस्टर में जो करंट और वोल्टेज था इनका जो फेज डिफरेंस था वो था जीरो, क्योंकि दोनों देखिए ना ईएमएफ और करंट दोनों इन फेज थे। तो जब इन फेज थे तो फाइव जीरो था, तो फाइव जीरो के होने, होने की वजह से कॉस फाइव, जिसको हम लोग पावर फैक्टर कहते हैं, इसकी वैल्यू वन मिल चुकी है। तो इसी वजह से ये एवरेज जो है वो ई आर एम एस और I R M S, क्योंकि हालाँकि इसके आगे वाला नंबर मल्टीप्लाई बाय वन है तो यहाँ तक ये नंबर मिलने वाला था, ये वैल्यू मिलने वाली थी। तो इसको ऐसे डिस्कस करना है, ऑब्वियसली एंट्रेंस के हिसाब से ऐसे डिस्कस होता है, लेकिन, लेकिन अगर बात करूँ मैं यहाँ पर तो ये डेरिवेशन है तो ये करना पड़ेगा, इतना करना पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> Average power associated with inductor. तो एसोसिएटेड विद इंडक्टर के बारे में अगर बात करूँ, average power associated with inductor के बारे में बात करूँ तो चलो यहाँ पर भी थोड़ा स्पेस शायद लगेगा, लगेगा नहीं लगेगा पता नहीं, अगर लगा तो लगा, नहीं तो नहीं, थोड़ा आगे ज़्यादा आगे वाला है, चलो ठीक है। तो वही चीज़ है बच्चों, लेट इंडक्टर में आपको पता है आपने लिया था E equal to E naught sine omega t, और फिर क्या लिया था आपने, ये लिया था I इक्वल टू आपने जो डिराइव किया था, हमने जो डिराइव किया था आई नॉट साइन, यहाँ था बच्चों omega t minus pi by two, यहाँ था omega t minus pi by two. तो मैं एक चीज़ क्या करूँगा, दोनों, दोनों तरीके हैं, तो मैं पहला तरीका जो है ये इसको जैसे sine A cos B cos A sine B से करना होता है तो नहीं करना है आपको। ये चीज़ तो पता है, आपने जब डिसीजन ले ही लिया उस समय पढ़ाई करते करते ऑलरेडी ये स्टेप से आप आए हो, तो इसका आंसर आपको पता है माइनस कॉस ओमेगा टी आता है। तो ये आ गया I equal to minus I naught cos omega t. और गड़बड़ कोई होने वाली नहीं है, समझ लो इसका आंसर जीरो आने वाला है, इसका आंसर जीरो आने वाला है, तो अच्छे से समझ लो इसको। तो देखिए इंस्टेंटेनियस पावर ये था ई इंटू आई, तो ई और ई नॉट, ई की जगह पर E naught sine omega T, I की जगह पर आई नॉट साइन ओमेगा टी, तो ई नॉट आई नॉट. उसके अलावा इन दोनों में माइनस साइन भी है, तो यहाँ आ गया साइन ओमेगा टी और ये आ गया कॉस ओमेगा टी। मैं इसमें थोड़ा एडजस्टमेंट कर देता हूँ, तो minus E naught I naught divided by two कर देता हूँ, मल्टीप्लाई टू कर देता हूँ, ताकि क्या हो जाए, मुझे और चीज़ें सिंप्लीफाई होने में मदद मिलेगी। तो E naught I naught by two, ये two sine omega t cos omega t होता है sine of two omega t. देखिए ना, two sine theta cos theta is sine two theta, ठीक है, ये हो गया। फिर मुझे एवरेज पावर चाहिए, तो एवरेज पावर तो बच्चों यही था, जीरो टू टी इंस्टेंटेनियस का डी टी इंटीग्रेशन के अंदर और जीरो टू टी ये डी टी। तो नीचे वाली चीज़ तो भैया वन बाई टी आ गई है, ऊपर पी इंस्टेंटेनियस रखूँ तो इसमें से E naught I naught by two बाहर निकल जाएगा, या फिर रख देता हूँ इंटीग्रेशन जीरो टू टी, यहाँ क्या minus E naught I naught by two और ये आ गया sine two omega t D T is equal to minus E naught I naught by ये टू टी और अंदर zero to T sine of two omega t D T. तो अभी क्या होगा, जीरो टू टी इसको मैं इंटीग्रेट कर रहा हूँ अलग से, sine two omega t D T is equal to, तो इसका इंटीग्रेशन आएगा minus cos two omega t divided by two omega, कहाँ से कहाँ तक इंटीग्रेशन है, जीरो से लेकर टी तक। तो is equal to minus one by two omega cos two omega की जगह पर ट्वाइस पाई बाई टी, और स्मॉल टी में मैं पहले अपर लिमिट डाल देता हूँ माइनस, फिर कॉस, ये तो जीरो ही था तो कॉस ऑफ जीरो, इसके पहले ऐसा रिजल्ट हमने निकाला है। Sine two one by two omega, ये देखिए बच्चों टी टी कैंसिल हो गया और ये cos four pi, cos four pi की वैल्यू होती है वन माइनस कॉस जीरो की वैल्यू होती है वन, तो ये रिजल्ट मिल चुका है जीरो, तो ये जीरो मिल चुका है। तो ये इस, अगर इसको इक्वेशन वन बोलता मैं तो एवरेज पावर वुड बी ठीक है, जिनका मैथमेटिक्स में थोड़ा कमजोर हाथ चल रहा है, तो उन्होंने क्या करना है, इसको रोक के रखना है, देखना है क्या करना है। मैंने, मैंने टू ऐसे रख दिया, ओमेगा को टू पाई बाई टी रख दिया और टाइम की जगह पर अपर लिमिट डाल दिया, फिर माइनस और इसकी जगह पर लोअर लिमिट डाल दिया जीरो जीरो, ये आंसर जीरो मिल चुका। तो इक्वेशन वन भी क्या हो जाएगा, क्योंकि जीरो से मल्टीप्लाई हो गया तो ये आ गया जीरो। इस तरीके से average power associated with inductor is zero. लेकिन हालाँकि एंट्रेंस के हिसाब से अगर मैं बताऊँ तो एवरेज फार्मूला मेरे पास था E R M S, I R M S और कॉस फाई, क्योंकि पहले से हम लोग पढ़े हैं कि इंडक्टर में करंट और वोल्टेज में अगर बात करें तो वोल्टेज लीड करंट या E M F lead current by pi by two था, तो सीधे सीधे कॉस पाई बाई टू की वैल्यू जीरो आती है, तो एवरेज पावर आपका क्या मिलने वाला था, जीरो मिलने वाला था। तो इस तरीके से इंडक्टर का आंसर आ गया जीरो। चलिए इसके आगे वाला क्या है, average power associated with capacitor. तो कैपेसिटर का मैं सॉल्व करा के नहीं दूँगा, वही चीज है, वही चीज है जो सिर्फ थोड़ा मॉडिफाई होके आएगी, कैसे आएगी मैं दिखा दूँ आपको। तो बच्चों देखिए, E is equal to हम लेते थे E naught sine omega T और I is equal to लेते थे I naught sine omega T plus pi by two. तो इसकी वजह से ये बनता था आई not sign की जगह होगा कॉस ओमेगा टी। देखिए ये रिजल्ट और इसके पहले वाला जो है ना, इसमें सिर्फ माइनस का फर्क है। इंस्टेंटेनियस पावर अगर बात करें तो E इंटू आई को अगर आप ले लो तो ये आ जाएगा E naught I naught sine omega T और वापस से वही कॉस ओमेगा टी। तो इसमें adjustment E naught I naught by two into यहाँ पर टू करने की वजह से ये होता था साइन टू ओमेगा टी। बस पहले वाला जो रिजल्ट, इसकी पहले वाली स्लाइड वाला ही रिजल्ट चल रहा है, सिर्फ क्या चल रहा है यहाँ माइनस साइन नहीं है। तो ये आपको सॉल्व करना है। एट दी एंड आंसर इसका भी आने वाला है जीरो, एवरेज पावर इसका भी आने वाला है जीरो। यस, तो ये एक बार करके देख लो, इजी है, समझ में आएगा। Average power in series LCR, yes ये इंपॉर्टेंट है, ये भाई काफी इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, कैसे करना है समझ लो। तो average power in series LCR, तो लेट मैं बोलूँगा E equal to E naught sine omega T अगर है तो I is equal to maybe I naught sine omega T या तो प्लस या माइनस फिर फाई है। और अच्छा ये क्या चीज चल रही है, सीरीज एलसीआर में हमने करंट को फिक्स करा दिया था, तो मैं दिखा रहा हूं, अगर मैं ऐसे वोल्टेज ले लूं तो करंट को मैं प्लस माइनस फाइव से दिखा दूं क्योंकि लीड लैग वाली सिचुएशन है, या फिर मैं ऐसे ले लूं कि E equal to E naught sine omega t plus minus phi, या तो आपने वोल्टेज को लीड लैग दिखा दिया तो करंट की वैल्यू आ जाएगी I equal to I naught sine omega t, है ना। मुझे जो दिखाना है वो ये है कि इंस्टेंटेनियस पावर जब मैं लेता हूं तो मुझे ई इंटू आई लिखना है, तो इससे क्या हो जाएगा, दोनों आप रिजल्ट चेक कर लो, ई नॉट आई नॉट अलग हो जाएगा, तो sine omega t into this value, sine omega t plus phi into this value, तो दोनों एक ही आ रही है, तो sine omega t multiply by sine omega t plus minus phi, ठीक है। अभी इसको क्या करना है, किस तरीके से करना है ये समझ लो। तो इसको मैं, इसको मैं यहां पर दिखाने वाला हूं, देखिए इसको यहीं पर एक्सपांड करा दूं मैं, तो P in is equal to E naught I naught, और ये साइन ओमेगा टी वैसे ही रख देता हूँ, और ये जो बच्चों साइन ए प्लस बी वाली सिचुएशन, तो साइन ए कॉस बी वाली situation plus minus cos A sine B वाली सिचुएशन। तो एक्सपांशन के बाद में क्या आएगा, इंस्टेंटेनियस पावर आएगा ई नॉट आई नॉट, ये साइन को भी अंदर डलवा दो तो आंसर आ जाएगा sine square omega t cos phi plus minus, ये साइन को मल्टीप्लाई कर दो तो sine omega t cos omega t और फिर आ गया साइन फाई। चलो कोई दिक्कत नहीं, ये वापस से आपको वो दिख रहा है sine omega t cos omega t, इसमें एडजस्टमेंट करा दो, करा दो, कैसे कराना है। Average power is again integration zero to t instantaneous dt divided by integration zero to t dt आ गया, ठीक है। तो ये नीचे वाला देखिए क्या होगा, dt है तो t आ गया, ये ई नॉट है, ये आई नॉट है और डिवाइडेड बाय टी। अंदर क्या, तो अंदर ये पूरी चीज थी, तो पहले जीरो टू टी इसको मैं अलग से लिख देता हूँ साइन स्क्वायर ओमेगा टी और cos phi d t plus इसको अलग से लिख देता हूँ मैं, यहाँ पर लिख देता हूँ जीरो टू टी, है ना, sine omega t cos omega t और ये आ गया साइन ऑफ फाई। तो करना क्या है बच्चों, ये जीरो टू टी में ही चल रहा है सब, सारा का सारा तो इसमें ही चल रहा है। तो P average E naught I naught by T, तो यहाँ पर क्या, यहाँ पर देखिए सबसे पहले में क्या होगा, sine square omega t cos phi, तो कॉस फाई बाहर निकल जाएगा और साइन स्क्वायर ओमेगा टी को अलग से आपको इंटीग्रेट करा के दिखाना है। मैंने ऑलरेडी ये सारी स्टेप्स पढ़ाई है आपको, अभी तक हुआ है। तो साइन स्क्वायर ओमेगा टी का रिजल्ट मुझे टी बाई टू मिलने वाला है, प्लस माइनस ये sine omega t cos omega t में हम लोग क्या करते थे, अभी इसके पहले इंडक्टर में हमने पढ़ा है, टू टू से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दो तो साइन टू ओमेगा टी आ जाएगा, ये साइन फाई तो कांस्टेंट है, कोई बात, बात नहीं। साइन फाई बाहर निकलता था और इंटीग्रेशन के अंदर ये होता था, डी टी यहाँ पर होना चाहिए था, तो साइन फाई बाहर निकल गया और इसका जो आंसर है ये आंसर आना था जीरो। तो लास्ट में क्या बचा, average power is E naught I naught by T, तो, तो हाँ टी ठीक है, इंटू टी बाई टू और कॉस फाई। तो टी टी कैंसिल हो गया, रिजल्ट आ गया एवरेज पावर का E naught I naught by two cos phi, या तो ए या फिर E naught by root two I naught by root two cos phi, फिर last E R M S, yes I R M S cos phi, है ना। ये चीज आ रही है। यही तो हम लोग जब से काम कर रहे हैं यार, इसी पर तो काम कर रहे थे, कितनी देर से इस पर ही काम चल रहा है। तो पहले प्योर रजिस्टर, प्योर रजिस्टर पर फाई की वैल्यू जीरो थी तो कॉस फाई की वैल्यू वन आ गई है, पावर फैक्टर की वैल्यू वन आ गई है, और एवरेज पावर था E R M S I R M S. Inductor में फाई की वैल्यू पाई बाई टू है और इसी वजह से कॉस की वैल्यू जीरो हो चुकी है, तो एवरेज पावर जीरो हो चुकी है। कैपेसिटर में फाई की वैल्यू पाई बाई टू थी तो वापस से पी एवरेज कितना आ गया, जीरो आ गया। बस ऐसे ही काम कर रहे हैं। गॉट it, clear है? चलो आगे बढ़ते हैं, जब तक पढ़ना है तो पढ़ लो, बस थोड़ा ही पोर्शन रहा है अभी, हो जाएगा cover. Yes, series resonance circuit, ये क्या चीज होती है सीरीज रेजोनेंस सर्किट, है ना। सीरीज रेजोनेंस सर्किट क्या होता है? तो आपने सीरीज एलसीआर तो पढ़ लिया ऑलरेडी, उसमें, उसमें वो जो तीनों थे सीरीज में एलसीआर थे, राइट। तो सीरीज रेजोनेंस चीज क्या होती है? रेजोनेंस चीज जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर क्या करना है देख लीजिए, इन सीरीज जो था हमें z की वैल्यू एक मिली थी root of R square plus X L minus X C bracket square, ये चीज मिली थी। तो रेजोनेंस के बारे में हमें बात करना है, रेजोनेंस के बारे में हमें बात करना है। तो इसमें चलो क्या लिखना है उसी पर मैं बात करूंगा। हाँ, तो सबसे पहले सीरीज एलसीआर की आपको डायग्राम तो दिखानी पड़ेगी, कोई दिक्कत नहीं है, दिखा दो। एल, सी और आर, इसके अक्रॉस आपने ये वोल्टेज डलवा दिया, तो एल, सी और आर है। इसका जो इंपीडेंस था, इंपीडेंस कुछ इस तरीके से था, R square plus XL minus XC bracket square, ठीक है। तो होगा क्या, ए एक्सएल और एक्सी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो होता क्या, ये दोनों जो है फ्रीक्वेंसी बेस्ड है, मतलब एक्सएल जो है ये omega L which is twice pi F L. और एक्स सी जो है ये है वन बाय ओमेगा सी, जो कि है one by two pi F C. इन दोनों की थोड़ी स्पेशलिटी समझ लो आप, दोनों की स्पेशलिटी मैं ग्राफ से दिखाऊँगा आपको, ग्राफ से दिखाऊँगा। तो ग्राफ से स्पेशलिटी कैसे समझ में आएगी वो देख लो। ये दोनों के दोनों ना फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड होते हैं। तो फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड होते हैं तो होता क्या है, ये कैपेसिटिव जो है ये एक्स सी ऐसे काम करता है और ये इंडक्टिव ऐसे काम करता है एक्स एल। मतलब अगर फ्रीक्वेंसी जब बहुत कम है तो एक्स एल, एक्स सी बहुत ज्यादा है, एक्स एल जीरो है। लेकिन जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ रहा है एक्स एल बढ़ रहा है और जो कैपेसिटर की वैल्यू रिएक्टेंस वो घट रही है। तो इन दोनों में जो बर्ताव अगर आप देखोगे तो सिर्फ एक ही स्टेज ऐसी आती है जिस स्टेज पर अगर आप देखो इस पर्टिकुलर स्टेज पर दोनों की वैल्यू जो है वो सेम होगी। इस फ्रीक्वेंसी को मैं बहुत ही स्पेशल नाम दे दूँगा, अ, जहाँ पर एक्स एल और एक्स सी दोनों की वैल्यू सेम आती है। ऐसा क्यों? इसको मैं कह दूँगा रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी। तो मीनिंग क्या है वो समझ लो, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी मीनिंग क्या है, क्यों हम लोग ले रहे हैं इसको समझ लो। बाकी इस पॉइंट को अगर छोड़ दिया तो किसी हर एक पॉइंट को अगर बात करो आप तो एक्स एल और एक्स सी की कुछ ना कुछ वैल्यू है। अगर कुछ ना कुछ वैल्यू है तो जेड की वैल्यू अगर बात करें तो जेड की वैल्यू में एक्स एल और एक्स सी अगर कुछ ना कुछ है, भले ही पॉजिटिव निगेटिव कोई भी नंबर मिले, उसका स्क्वायर होने की वजह से वो नंबर पॉजिटिव आएगा। इसकी वजह से जेड की वैल्यू हमेशा बड़ी हुई होगी। मतलब इस पर्टिकुलर पॉइंट को अगर छोड़ दे तो Z की वैल्यू हमेशा ज्यादा ही होगी, क्योंकि एक्सएल और एक्सी जो है इसमें कोई ना कोई नंबर मिलेगा, वो आर स्क्वायर के साथ में ऐड हो जाएगा। मैं ऐसा क्यों बता रहा हूं, इसके पीछे एक लॉजिक है। जो हम लोग करंट के बारे में बात कर रहे हैं, current, so that current is EMF divided by reactance. तो रिएक्टेंस की जगह पर यहाँ पर इंपीडेंस आ जाएगा। तो मेरा बेसिकली जो मोटिव है समझाने का वो ये है कि मैं पूरा के पूरा फोकस कर रहा हूँ करंट पर अभी, कि सर्किट में से करंट का बिहेवियर कैसे आने वाला है जैसे फ्रीक्वेंसी बदलने वाली है। तो यहाँ पर जो दिख रहा है कि करंट जो है ये इंपीडेंस पर डिपेंड है और इंपीडेंस के अंदर एक्सएल और एक्सी दोनों है, <clears throat> इन दोनों के नंबर कुछ ना कुछ है तो जेड की वैल्यू हमेशा कुछ ना कुछ बनी हुई रहेगी। लेकिन एक बार ऐसे होने वाला है at F R X L equal to X C, ये एक्सएल और एक्सी की वैल्यू सेम है, तो इस पर्टिकुलर समय में जेड की वैल्यू जो है मिनिमम वैल्यू होगी। और जेड की मिनिमम वैल्यू क्या होगी, तो जेड की मिनिमम वैल्यू अगर आप रख दो एक्सएल और एक्सी की वैल्यू इक्वल रख दो तो ये जीरो हो जाएगा, और जीरो होने की वजह से R square plus zero R square और आउट ऑफ रूट are हो जाएगा। मतलब circuit is behaving as Pure resistive circuit, pure resistive circuit मतलब सर्किट में इंडक्टर कैपेसिटर दोनों है, लेकिन बिहेवियर पूरा गड़बड़ा गया। बिहेवियर इस तरीके से हो रहा है कि सिर्फ रजिस्टर की तरह काम कर रहा है। तो सिर्फ अगर रजिस्टर की तरह काम कर रहा है तो definitely I naught is equal to E naught divided by जो मैंने जेड मिनिमम डाल दिया है, तो E naught by Z minimum मतलब आर। तो यहाँ जो बच्चों देखिए करंट, तो करंट की वैल्यू, ये वैल्यू मिल चुकी है मुझे मैक्सिमम, ये वैल्यू मिल चुकी है मुझे मैक्सिमम। मतलब क्या हो रहा है, मतलब ये हो रहा है कि जब रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी आएगी तब ये दोनों के इंडक्टर रिएक्टेंस जो हो गए, सॉरी दोनों के रिएक्टेंस जो हो गए वो इक्वल हो जाएँगे, जिससे Z की वैल्यू मिनिमम हो जाएगी और करंट की वैल्यू मैक्सिमम हो जाएगी। सर्किट में से मैक्सिमम करंट बढ़ने वाला है। तो फायदा क्या है, तो फायदा क्या है मैं आपको दिखा दूँ यहाँ पर। फायदा ये होने वाला है, तो सबसे पहले मैं ये बोलूं इन दोनों को अगर XL और XC same है मतलब ओमेगा एल और वन बाय ओमेगा सी दिखेगा। ये रेजोनेंट पर चल रहा है, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी तो एफ आर है, उसी तरीके से ओमेगा आर आ जाएगा two pi that F R. तो मैं ये भी लिख सकता हूँ, मैं क्यों दिखा रहा हूँ समझ लो, क्यों दिखा रहा हूँ, दिखाने के लिए इसलिए दिखा रहा हूँ कि मुझे बताना है कि ये जो है ना ओमेगा, ये रेजोनेंट है, ये भी रेजोनेंट है, तो ये ओमेगा ओमेगा इधर आ गया तो ओमेगा आर का square is equal to one by L C. तो resonant angular frequency is one by root of L C. ये मेरा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला बच्चों। और इससे अगर फ्रीक्वेंसी की बात हो जाए तो ये twice pi F R one by root L C मतलब F R equal to one by two pi root L C बनना चाहिए। तो इंडक्टर कैपेसिटर की वैल्यू अगर मैं चेंज करूँ तो होता क्या, ये एक फ्रीक्वेंसी भी जनरेट करता है, ये समझ लो। इंडक्टर और कैपेसिटर मिलकर एक फ्रीक्वेंसी भी जनरेट कर रही है, ये फ्रीक्वेंसी जनरेट कर भी कर रहा है, ये डिवाइस फ्रीक्वेंसी जनरेट कर रहा है। और रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी का मतलब ऐसे हो रहा है कि रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पर करंट की वैल्यू मैक्सिमम है, करंट की वैल्यू मैक्सिमम है, बाकी समय में करंट की वैल्यू मैक्सिमम नहीं थी, इसी समय में मैक्सिमम है। इसका मतलब ये हो रहा है कि करंट मैक्सिमम मतलब सर्किट एक्टिव है। तो सर्किट एक्टिव है इसका मतलब क्या हो रहा है, तो इसके लिए, इसके लिए मैं ग्राफ दिखाऊँगा यहाँ पर, वो ग्राफ को समझ लो कि करंट अगर मैं निकालता हूँ वाई एक्सिस पर और फ्रीक्वेंसी डालता हूँ मैं एक्स एक्सिस पर, तो करंट वर्सेस फ्रीक्वेंसी, तो एक स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी पर मुझे करंट मैक्सिमम मिलेगा, फिर मिनिमम मिलने वाला है। क्योंकि बाकी कोई भी चीज़ पे देखिए, बाकी किसी भी चीज़ में, बाकी किसी भी ग्राफ में आप देख लो, यहाँ पर बाकी कहीं पर भी इसमें देख लो, इस पॉइंट को अगर छोड़ दिया तो कहीं पर भी एक्सएल और एक्ससी की वैल्यू है, डिफरेंस भले ही हो, पॉजिटिव निगेटिव कोई भी नंबर निकले, लेकिन उस नंबर से आपका एक्सएल माइनस एक्ससी का नंबर बढ़ेगा और उसकी वजह से जेड की वैल्यू बढ़ेगी और जेड की वैल्यू बढ़ने की वजह से करंट घटेगा ही घटेगा। तो अब पॉइंट ये है कि एक सर्टन रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पर करंट मिल चुका है मैक्सिमम, तो कितना मिल चुका है, करंट मैक्सिमम मिल चुका है, जिसको मैं यहां पर कह दूंगा, यहां पर यह करंट मिल चुका है। करंट की वैल्यू है आई नॉट मैक्स, जो कि है ई नॉट डिवाइडेड बाय, ठीक है। फिर क्या करना है, इस वैल्यू को डिवाइड बाय रूट टू करना है। क्यों रूट टू करना है, इस पर होता है पावर हाफ, तो इस यहां पर जितना पावर होगा उस पावर का हाफ पावर मिलता है इस समय। जब आप I max को डिवाइडेड बाय कर दो root two is equal to, ये हो जाएगा E naught by root two और आर। तो इसमें क्या हो रहा है, इस फ्रीक्वेंसी को, ये इस पीक को यहाँ दो बार कट कर रहा है, तो ये जो होगा इसको मैं बोल दूंगा लोअर फ्रीक्वेंसी और इसको कह दूंगा मैं अपर फ्रीक्वेंसी। ये F1 और ये F2। ये होता है बच्चों यहाँ पर बैंडविड्थ। बैंडविड्थ के बारे में अभी नहीं बात करना है, पहले मैं सीरीज रेजोनेंस को कवर करा दूं। इस क्वेश्चन में वो चीज़ नहीं करना करानी है कवर, ठीक है, ये इतना ही बोलना है। तो ये जो चीज़ है ये कैसे काम कर रही है, जब हम एल और सी को चेंज करते हैं तो ये जो सर्किट है ये खुद का एक फ्रिक्वेंसी डेवलप करता है। तो ये फ्रिक्वेंसी जो है उस पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी पर करंट सर्किट में से मैक्सिमम पास हो सकता है। ये एक तरीके से एक्सेप्टर सर्किट की तरह भी काम करता है। मतलब क्या, जैसे हमारे घर में रेडियो है तो हम रेडियो में कोई ट्यूनर चेंज करते हैं। ट्यूनर मतलब क्या होता है, ट्यूनर स्पेसिफिकली या तो आप इंडक्टर या तो कैपेसिटर, इन दोनों में से कोई चेंज कर रहे हो। जैसे आप चेंज कर रहे हो मतलब उसके अंदर का जो एलसीआर सर्किट है उसकी एल और सी की वैल्यू चेंज कर रहे हो। चेंज करते करते अगर आप देखो वो डिवाइस एक स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी सिलेक्शन के लिए बना है, तो मान लीजिए 95 एफएम वाली 95 मेगाहर्ट्ज वाला सिग्नल यहाँ तक पहुंच रहा है। आपने रेडियो में भी एलसी सर्किट को चेंज करा दिया, इसने भी 95 मेगाहर्ट्ज तैयार कर लिया, दोनों 95 95 मेगाहर्ट्ज मैच हो गए, तो ये बोलेगा कि हाँ यार मतलब सिग्नल आ रहा है तो सिग्नल को एक्सेप्ट कर लो। तो सिग्नल को एक्सेप्ट कर लो, वो चैनल एक्सेप्ट हो जाता है, और जो एक्सेप्ट हो गया तो आगे वाला जो चीज़ प्रोसेस है वो तो गाने बजा रहा है या अनाउंसमेंट चल रहा है, वो सारी चीज़ें आप सुन सकते हो। तो ये एक्सेप्टर सर्किट की तरह काम कर रहा है, मतलब इस फ्रीक्वेंसी पर ये डिवाइस जो है एक्टिवेट होने वाला है, काम करने वाला है, ठीक है, करंट बढ़ाने वाला है। तो ये हो गया आपका सीरीज एलसीआर वाला कॉन्सेप्ट। तो कैरेक्टरिस्टिक ऑफ सीरीज एलसीआर, तो सबसे पहले चीज दोनों सेम होनी चाहिए, इंडक्टिव और कैपेसिटेंस, सॉरी इंडक्टिव रिएक्टेंस और कैपेसिटिव रिएक्टेंस। फिर हमने ये फॉर्मूला निकाल दिया, इंपीडेंस मिनिमम होता है, इंपीडेंस मिनिमम होता है, है ना, और सर्किट पूरी तरीके से क्या करता है, प्योरली रेजिस्टिव काम करता है। करंट क्या होता है, मैक्सिमम होता है। करंट क्या होता है, मैक्सिमम होता है। Number of frequencies are fed to it, it accepts only one frequency, resonant frequency accept करते हैं। मतलब रेडियो के साथ तो यार अलग-अलग सारी फ्रीक्वेंसी आती है, लेकिन जब हम ट्यूनर चेंज करते हैं तो एक स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी को ही सिलेक्ट करते हैं। The current is maximum for this frequency, hence it is called as acceptor circuit. Got it? चलो आगे बढ़ते हैं। शार्पनेस और क्यू वैल्यू, शार्पनेस और क्यू वैल्यू क्या है, तो इसमें थोड़ा डायग्राम को मैं बड़ा कर दूं, मैं ये टेक्स्ट बुक में से ही लिया है। तो ऑलरेडी मैंने आपको क्या बताया, यहाँ पर देखिए ये E naught by R, I naught मतलब ये, इसको मैंने बोला था I max which was E naught divided by R, इसको डिवाइड बाय रूट टू कर दो तो यह आ गया ई नॉट बाय, है ना, E naught by root two R. तो ये दो जगह पर कट कराता है, यहाँ पर और यहाँ पर। तो ये लाइन देखिए, ये ओमेगा वन है और ये ओमेगा टू है, ये रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी है। इसको और बड़ा कर देते हैं, ठीक है। तो अभी चीज क्या है, ये शार्पनेस या क्यू फैक्टर जो होता है वो कौन होता है, तो क्यू वैल्यू होती है resonant frequency divided by omega two minus omega one. ये omega two minus omega one क्या है, ये होता है इसका बैंडविड्थ, जैसे यहाँ पर दिया बैंडविड्थ। ये ट्वाइस डेल्टा ओमेगा कौन चीज है वो भी बताता हूँ मैं आपको। जैसा कि ओमेगा टू है, आप ओमेगा टू को ऐसे लिख सकते हो omega R, omega two is omega R plus ये जो चीज है इसको कहा जाएगा डेल्टा ओमेगा। ओमेगा वन को मुझे लिखना है तो omega one is equal to omega one में क्या होता है ओमेगा आर माइनस, क्योंकि ओमेगा आर में से ये चीज आप कम करना है, इसको कहा जाएगा डेल्टा ओमेगा, तो माइनस डेल्टा ओमेगा। तो जब मुझे omega two minus omega one चाहिए, omega two minus omega one चाहिए, तो देखिए हम्म, तो क्या होगा, omega two omega R plus delta omega minus omega R minus delta omega. तो ये omega R omega R cut हो गया, तो यह आ गया omega delta omega minus minus plus, तो ये ट्वाइस ऑफ डेल्टा ओमेगा आ गया। तो क्यू वैल्यू या शार्पनेस वैल्यू आ गई है omega R divided by twice of delta omega, ये एक वैल्यू आ गई है। इसके अलावा एक्चुअल में एक फॉर्मूला है, वो क्या है, क्वालिटी या शार्पनेस इज इक्वल टू होता है one by R root L by C.
तो क्वालिटी वैल्यू या शार्पनेस जो होती है, पीक की जो शार्पनेस होती है वो इनवर्स प्रोपोर्शनल होती है रेजिस्टेंस पर। तो इसमें एक चीज दिख रही है आपको, जिसका रेजिस्टेंस ज्यादा है, रेजिस्टेंस ज्यादा है उसकी क्यू वैल्यू कम आ रही है, मतलब शार्पनेस कम आ रहा है। देखिए हाई वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस, जैसे देखिए अगर बात करें यहाँ पर देखिए मॉडरेट रेजिस्टेंस है और यहाँ पर लो रेजिस्टेंस है इस पीक के लिए, जितना रेजिस्टेंस कम है उसकी क्यू वैल्यू ज्यादा है, शार्पनेस उसकी ज्यादा होगी। गॉट इट बच्चों? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यस, ये एक पैरेलल रेजोनेंस सर्किट है, बस अभी थोड़ा ही एक्चुअली पॉइंट बचा है तो उसको मैं कवर करा देता हूँ फास्ट में। इसको समझने का तरीका ये होगा, आपको दिख रहा होगा तो इसको मैं कुछ इस तरीके से समझाता हूँ। अ, इसके लिए ना पेंडुलम वाली किस्सा, पेंडुलम वाली चीज़ अगर ले ले तो बहुत आसानी से समझ में आता है। चलो ठीक है, एज्यूम कर लो ये पेंडुलम है, है ना, पेंडुलम है। इसी की तरह समझ लो, जैसे अगर मैं इसको यहाँ तक यहाँ लाता हूँ तो बच्चों पेंडुलम में ये ऑसिलेट होता है, जैसे मैं छोड़ देता हूँ तो ये ऑसिलेट होने वाला है, राइट। अभी ऑसिलेट होता है तो इसको अब एनालॉगी करना है, क्या है समझ लो। जैसे ये पेंडुलम को मैं यहाँ पर लाता हूँ तो यहाँ लाता हूँ मतलब इसके पास में अभी कौन सा एनर्जी है, पोटेंशियल एनर्जी है, मतलब जो स्टोर्ड एनर्जी है that is what potential energy. तो पोटेंशियल एनर्जी इसके पास में है, स्टोर्ड एनर्जी है। जब छोड़ देता हूँ तो छोड़ देता हूँ तो ये जब आता है नीचे नीचे, तो जब मीन पोजीशन क्रॉस करता है तो इसके पास आता है काइनेटिक एनर्जी। अभी पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम था, यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी नहीं था, लेकिन जैसे जैसे नीचे आ गया तो potential energy got converted to kinetic energy. नीचे इसके पास काइनेटिक एनर्जी सबसे ज्यादा है तो ये रुकेगा नहीं, ये आगे बढ़ेगा। Now kinetic energy is getting converted to what, potential energy. वापस से potential energy is the stored energy. बीच में काइनेटिक एनर्जी था, मतलब काइनेटिक एनर्जी का मीनिंग हो गया यहाँ पर था उसके पास में, हाँ काइनेटिक एनर्जी मतलब मोशनल एनर्जी। तो अभी इसको किस तरीके से लेना है, सबसे पहले इस डिवाइस को ना कैपेसिटर को फुल्ली चार्ज करना है। तो इसमें आपको एक चीज थोड़ी ऐड करनी होती है, क्या होती है यहाँ पर एक्चुअली ना ऐसा की होता है, जो की को हम क्लोज कर देते हैं at time t equal to zero.
तो पहले अगर बात करें इसके पास अगर चार्ज क्यू नॉट है तो कैपेसिटर के पास जो एनर्जी स्टोर्ड है, कैपेसिटर के पास इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी जो स्टोर्ड है वो होगी Q naught square divided by two C, इतना एनर्जी स्टोर्ड है। तो वही किस्सा हो रहा है बच्चों, स्टोर्ड एनर्जी है। स्टोर्ड एनर्जी है मतलब क्या हो रहा है, स्टोर्ड एनर्जी मतलब ये जैसे पेंडुलम यहाँ पर था बस वैसी सिचुएशन है। जब आपने स्विच क्लोज कर दिया तो मैंने यहाँ पर इसको छोड़ दिया तो ये ऑसिलेट होना शुरू हो जाएगा। तो होगा क्या, जैसे ही मैं की क्लोज कर दिया इसमें से जो है करंट फ्लो होना शुरू हो जाएगा, करंट फ्लो होना शुरू हो जाएगा तो इसका डिस्चार्जिंग होना शुरू हो जाएगा। जैसे डिस्चार्जिंग होता है तो इंडक्टर यहाँ है, इंडक्टर की प्रॉपर्टी है अगर करंट चेंज हो रहा है, करंट में बदलाव आ रहा है तो ये मैग्नेटिक फ्लक्स तैयार करेगा, ये अपोज करने वाला है। तो ये अपोज करने के चक्कर में क्या होगा कि कैपेसिटर की एनर्जी कम हो रही है और यहाँ पर एनर्जी बढ़ रही है। तो अभी इस स्टेज पर मान लीजिए इसके पास एनर्जी है Q square by two C और इसके पास, इसके पास कौन सी एनर्जी है, इसके पास मैग्नेटिक एनर्जी है हाफ ऑफ एल आई का स्क्वायर। इस समय में ये बीच वाली सिचुएशन समझ लो ना, यहाँ से छोड़ दिया तो ऑल ऑफ सडन तो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी नहीं मिलेगा, पोटेंशियल एनर्जी है, जैसे जैसे नीचे आएगा पोटेंशियल घटेगा लेकिन काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगा। तो ये इंटरमीडिएट वाली स्टेट है जब पोटेंशियल एनर्जी घट रहा है और इसको काइनेटिक एनर्जी मिल रहा है, इसमें काइनेटिक कहाँ से आ गया। तो करंट जो है ये मोशन से रिलेटेड है और चार्ज स्टोर्ड था वो स्टोरेज से रिलेटेड था। तो ये पोटेंशियल को रिलेट करो, ये काइनेटिक को रिलेट कर दो। तो दिक्कत क्या है, दिक्कत कोई नहीं है, समझ लो ये एनर्जी कन्वर्ट हो रही है धीरे धीरे। Now electrostatic energy is getting converted to magnetic energy. थोड़ी देर बाद ये पूरा डिस्चार्ज हो गया, लेकिन इसके पास मैग्नेटिक एनर्जी ज्यादा है, तब करंट मैक्सिमम है, तो इसके पास पूरा के पूरा एनर्जी आ गया, magnetic energy half of L I naught का square, half of L I naught का स्क्वायर दिख रहा है ना, यस दिख रहा है। तो half of L I naught का स्क्वायर, ये मैक्सिमम एनर्जी आ गई, मैग्नेटिक एनर्जी आ गई है। तो इससे हुआ क्या, कैपेसिटर की total energy, potential energy got converted to kinetic energy, मतलब इसमें करंट मैक्सिमम है। वो सिचुएशन अगर देखना है तो ये सिचुएशन यहाँ पर ऐसे दिखने वाली है। पेंडुलम यहाँ पर था, अभी मान लीजिए पेंडुलम यहाँ तक पहुँच चुका है, ये रुकने वाला नहीं है, इसके पास बहुत ज्यादा काइनेटिक एनर्जी है, मतलब 100% potential got converted to kinetic. अभी क्या होगा, अभी ये होगा, ये कैपेसिटर को सपोर्ट करने वाला है, कैपेसिटर को इस साइड से चार्जिंग करने वाला है, तो कैपेसिटर का चार्जिंग शुरू हो गया, इसका एनर्जी कम हो गया, मतलब ये सिचुएशन रिपीट यहाँ पर आ गई है। तो वापस से क्या आ गया, half of L I square और यहाँ पर Q square by two C. लेकिन समझ लो जो मैंने ये चीज ली है, ये पेंडुलम यहाँ पर था, यहाँ आ गया, अभी ये यहाँ से आगे निकलने वाला है, इसकी डायरेक्शन चेंज हो गई है।
डायरेक्शन चेंज हो गई है, पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पर मैक्सिमम होने वाला है, यहाँ मैक्सिमम होने वाला है, यहाँ मैक्सिमम था, अभी यहाँ मैक्सिमम होने वाला है। कैपेसिटर के साथ में सेम चीज हो गई है। क्या चीज हो गई है, देखिए पहले पोलैरिटी ऊपर पॉजिटिव था, अभी पोलैरिटी नीचे बढ़ रहा है, तो नेक्स्ट स्टेज में पोलैरिटी नीचे पूरा बढ़ गया और इसका करंट जीरो हो गया। तो अभी मैग्नेटिक एनर्जी कितना है, जीरो है, और यहाँ पर Q naught square by two C, वही तो चीज होने वाली थी। ये यहाँ पर आ गया तो ये रुक जाएगा, इसके पास पोटेंशियल एनर्जी ज्यादा होगा। बस बच्चों यही प्रोसेस जो है ना, ये on and off repeat repeat होने वाली है। तो रिपीट रिपीट होने के चक्कर में इसमें जो है ना ये ऑसिलेशन जनरेट करता है। यस, इसी को कहा जाता है एलसी ऑसिलेटर सर्किट। अच्छा, ये इसमें कंफ्यूजन हो जाएगा क्योंकि मैं डायग्राम को देखकर किया हूं, इसको कहते हैं एलसी ऑसिलेटर, है ना। मैंने वो हेडिंग दिखाई नहीं, मैंने डायग्राम देख के ना शुरू कर दिया। तो ये एलसी ऑसिलेटर सर्किट हो गया। तो अभी पैरेलल रेजोनेंस पर भी जाते हैं, वही एक रह गया, पैरेलल रेजोनेंस पर भी जाते हैं। बस एक, आ, पाँच मिनट का ब्रेक ले लूं मैं, जस्ट पाँच मिनट का ब्रेक, बस थोड़ा सा ही रहा है एक्चुअल में देखा जाए तो थोड़ा सा ही रहा है, या कंप्लीट करवा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कंप्लीट करवा देते हैं, कोई इशू नहीं है। तो सबसे पहले मैं पैरेलल रेजोनेंस को काम करा लूं। पैरेलल, पैरेलल रेजोनेंस सर्किट में क्या करते हैं, इस तरीके से इंडक्टर डाल दो और यहां पर एक कैपेसिटर डाल दो, ठीक है। और क्योंकि ये दोनों के दोनों पैरेलल है तो दोनों के अक्रॉस आपको जो चीज़ देनी है वो यही देनी है कि मैं दोनों को वोल्टेज ना सेम दे रहा हूँ। सीरीज में हमने वैसा नहीं किया, सीरीज में हमने कहा कि करंट दोनों में से सेम है, सीरीज में हमने कहा करंट दोनों में से सेम है। अभी आपको यही चीज़ समझनी है, ये चीज़ समझनी है कि इसमें से अगर मान लीजिए करंट I L पास हो रहा है और इसमें से करंट आई सी पास हो रहा है, तो I L और आई सी दिया कैसे जाए, क्योंकि दोनों के अक्रॉस का वोल्टेज तो सेम है। तो मैं बोलूंगा I L जो होगा, I L equal to, यहां पर था पीक करंट, पीक करंट कितना, तो वोल्टेज डिवाइडेड बाय मैं इसका रेजिस्टेंस दे देता हूं एक्सएल, और कितना, तो साइन, आपको पता है इंडक्टर में करंट जो था I equal to I naught sine omega t minus pi by two था, I equal to I naught sine omega t minus pi by two था, तो मैंने आई इंडक्टर का दिखाने के लिए एल दिखा दिया, आई नॉट की जगह पे वोल्टेज डिवाइडेड बाय उसका रेजिस्टेंस दिखा दिया, sine omega t minus pi by two. फिर कैपेसिटर में क्या चीज चल रही थी, तो I C equal to I naught, I equal to I naught, I naught की जगह पर E naught divided by X C डाल देता हूं, और क्या, तो साइन यहां पर आ जाएगा omega t plus pi by two, ये कैपेसिटर में चीज थी। तो अभी क्या होगा, तो अभी क्या होगा, यहां पर I is equal to I L plus I C लेना है, यहां क्या लेना है, I is equal to I L plus I C लेना है। लेकिन अभी आपको पता है ये जो I L है लिख दूं मैं पहले, E naught by omega L sine omega t minus pi by two, और ये I C E naught by omega L, ऐसे लिख देता हूं मैं, E naught by E naught by X L, और यहां E naught by X C sine omega t plus pi by two, got it, ठीक है। तो ई नॉट मैं क्या करता हूं समझ लो, ई not XL वैसे ही लिखता हूं और sine omega t minus pi by two, तो ये था बच्चों माइनस कॉस ओमेगा टी, ये कब किया है मैंने, इंडक्टर में हमको, मैंने आपको पढ़ाया है। फिर यहां पर देखिए ये आ गया plus E, E naught by X C, ये कॉस ओमेगा टी ये आ गया। फिर तो ई not common निकाल दो तो अंदर बच जाएगा वन बाय एक्स सी और ये minus one by X C, और कॉस को भी कॉमन निकाल दो, ठीक है, ये हो गया आई। तो अभी मैं क्या करता हूं, देखिए कॉस तो वेरिएबल दिखा रहा है, मतलब अल्टरनेटिंग जो चेंज हो रहा है, ठीक है, ये फ्रीक्वेंसी जनरेटर में ओमेगा जो है उसके हिसाब से ये दोनों मतलब ऑसिलेटर की तरह काम करने वाले हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि अगर मुझे करंट मिनिमम चाहिए तो मैं एक चीज कर सकता हूं, करंट मिनिमम मुझे अगर जीरो करवाना है तो मैं इस पर भी करवा सकता हूं, इस पर भी कर सकता हूं। क्या कर सकता हूं, अगर one by X L minus one by X C की वैल्यू जीरो हो तो, मतलब वन बाय एक्स एल और one by X C same हो, मतलब X L equal to X C हो, ये तो चीज दिखी हुई है। तो जब फ्रीक्वेंसी चेंज करो आप, तो फ्रीक्वेंसी चेंज करते समय ऐसी चीज सिचुएशन हो जाए जब एक्सएल और एक्सी दोनों सेम हो जाए, उस समय में करंट की वैल्यू मिनिमम हो जाएगी। और कौन सी फ्रीक्वेंसी पर, तो एक्सएल मतलब that omega R omega L और एक्सी मतलब वन बाय ओमेगा सी। तो मैंने आर क्यों बोला, उस स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी पर, उस स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी पर एक्सएल और एक्सी सेम होने वाले हैं, उसको मैं रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी बोल देता हूं, वापस वही चीज आ रही है। तो omega R square is equal to one by L C, तो omega R equal to one by root L C आ गया। और इसी को फ्रीक्वेंसी में मॉडिफाई कर दो तो one by two pi root L C. लेकिन बच्चों दोनों में बहुत फर्क है। उस समय आपने देखा तो करंट मैक्सिमम हो रहा था, इस समय में करंट जीरो हो रहा है, मिनिमम हो रहा है। तो करंट मिनिमम हो रहा है मतलब ये होगा, ये ऐसी फ्रीक्वेंसी है जिस समय ये सर्किट जो है करंट जीरो करवाएगा। करंट जीरो हो रहा है, इसका मतलब ये हो रहा है कि सर्किट ऑफ होने वाला है, स्विच ऑफ होने वाला है, या फिर वो उस फ्रीक्वेंसी को रिजेक्ट करने वाला है। वो फ्रीक्वेंसी आ जाए तो ये पूरा सर्किट करंट जीरो करवा देगा। तो करंट की वैल्यू और फ्रीक्वेंसी अगर बात करें तो ये इसका ग्राफ ऐसे आता है। इसको इंटेंशनली बताया जाता है, यहाँ पर रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पर करंट की वैल्यू मिनिमम दी जाती है।
जीरो ही होती है, लेकिन दिखाने का यही तरीका होता है। तो मिनिमम वैल्यू दी जाती है करंट की। तो इस सर्किट को हम कहते हैं रिजेक्टर सर्किट। इस सर्किट का स्पेसिफिकली काम है, वो फ्रीक्वेंसी आ जाए तो पूरा सर्किट ऑफ करवा दो, उस फ्रीक्वेंसी को रिजेक्ट कराना है, एक्सेप्ट नहीं करना। तो I hope you understood this one. बस इसका भी लास्ट पार्ट है चोक कॉइल का, उसको मैं समझा दूं आपको। तो चोक कॉइल का मतलब क्या होगा ना, ये इंडक्टर है और मान लीजिए इंडक्टर को मैं आयरन पर डाल देता हूं, आयरन बार पर। तो ये जो इंडक्टर है और इंडक्टर और आयरन, इसी को मैं कह दूंगा चोक। इसका इस्तेमाल कहां पर होता है तो वो समझ लो। पुराने जो ट्यूबलाइट हुआ करते थे, ये ट्यूबलाइट है, तो पुराना ट्यूबलाइट अगर है यहाँ पर तो इसमें ये चोक कॉइल यहाँ पर हुआ करता था। आपने देखा होगा घर में एक आध दूसरा कोई अगर बहुत पुराना घर जहाँ पर है, दादा दादी का, नाना नानी का, उसका घर होगा तो उनमें ये ट्यूबलाइट अभी भी कहीं ना कहीं दिखेगा। ये चोक कॉइल होता है। ये चोक कॉइल का काम एक्चुअल में क्या होता है समझ लो। ये काम करता है, ये जो काम करता है ये एसी पर काम करता है। पहले तो ये जो ट्यूबलाइट है एसी पर काम करता है। आजकल जो ट्यूबलाइट है वो एलईडी ट्यूबलाइट्स है। एलईडी क्या होता है ना, एलईडी एसी लेता है लेकिन उसको फिर डीसी में कन्वर्ट करा के लेता है। इतनी टेक्नोलॉजी तो अपग्रेड हो गई है, लेकिन पुराना जो था ये एसी पर काम करता है। तो इसमें क्या है ना, समझ लो ये कॉइल है, ये कॉइल का इस्तेमाल है ऐसे है कि इसको फ्रिक्वेंसी है, तो फ्रिक्वेंसी है तो inductive reactance proportional to frequency हुआ करता था। तो इसका 50 हर्ट्ज अगर फ्रिक्वेंसी है तो ये अपोज कर रहा है, मतलब थोड़ा अगर बात करें तो इसका, इसका इंपॉर्टेंट ये है कि इंडक्टर कॉइल जो है वो एक तरीके से अपोज करती है। तो एक तरीके से इसका इस्तेमाल थोड़ा अगर इन शॉर्ट बताया जाए तो यस, टू अपोज। अपोज क्यों करना है? तो देखिए सिंपल बात है, करंट को कंट्रोल करना है तो करंट को अपोज करना पड़ेगा। मुझे जितना करंट चाहिए, तो ज्यादा अगर करंट आ रहा है तो उस करंट को मुझे अपोज करना है, मतलब कम कराना है। तो एक तरीके से ये रेजिस्टेंस की तरह ही काम कर रहा है। लेकिन जो चोक कॉइल होता है उस कॉइल का खुद का एक रजिस्टर होता है, इसी वजह से कॉइल है और कॉइल के साथ में रजिस्टर भी है, कॉइल के साथ में रजिस्टर भी है। तो इसका एक ग्राफ होता है, देखिए एक्स एल और ये आर। तो होगा क्या, ये दोनों मिला के एक इंपीडेंस प्रोवाइड करते हैं, that impedance is Z, और ये वैल्यू आ गई फाइव। और जेड की वैल्यू कितना है, तो जेड की वैल्यू आ गई बच्चों root of R square plus X L का स्क्वायर, ठीक है। फिर इससे मैं लिखता हूं कॉस फाई, तो कॉस फाई आ जाएगा adjacent side divided by that Z value. अभी समझने वाली बात क्या है, समझने वाली बात क्या है कि मैं जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर रहा हूं उसका ना लॉस कम हो, उसका इस्तेमाल ज्यादा हो, उसका एनर्जी का लॉस कम हो। तो लॉस कम कैसे होगा? तो अगर लॉस कम करना है टू रिड्यूस पावर लॉस, कॉस फाई जो है that must approach to zero. Cos phi की वैल्यू जीरो तक मुझे लानी है। कॉस फाई की वैल्यू जीरो तक अगर मुझे लानी है तो क्या करना पड़ेगा, क्योंकि कॉस फाई की वैल्यू अगर जीरो तक लानी है तो क्या करना पड़ेगा, मुझे फाई की वैल्यू 90 तक ले जाना होगा। कॉस फाई की वैल्यू अगर जीरो करवानी है तो फाई की वैल्यू मुझे 90 तक ले जाना पड़ेगा। 90 तक ले जाने के लिए इस डायग्राम को देखो, इस डायग्राम को मैं चेंज करा देता हूँ। अगर मैं एक्स एल की वैल्यू बढ़ा दूँ और रजिस्टर की वैल्यू घटा दूँ तो होगा क्या, इनका जो जेड वैल्यू है वो जेड वैल्यू यहाँ पर आ जाएगा, फाई वैल्यू बढ़ चुका है। मतलब इन शॉर्ट मुझे सर्किट में रेजिस्टेंस कम करना पड़ेगा और इंडक्टिव रिएक्टेंस को बढ़ाना पड़ेगा। अगर मैं और इंडक्टिव रिएक्टेंस को बढ़ा दूं और रेजिस्टेंस को और कम करा दूं तो ये Z की वैल्यू मतलब फाई की वैल्यू और बढ़ गई है। तो इन शॉर्ट रेजिस्टेंस को घटाओ, इंडक्टेंस को बढ़ाओ, इस तरीके से बढ़ाओ ताकि फाई की वैल्यू 90 के करीब आ जाए। 90 के करीब आ जाए तो कॉस की वैल्यू जो है कॉस पाई बाई टू जीरो हो जाएगा। तो कॉस पाई बाई टू अगर जीरो होता है तो होगा क्या, जो एवरेज पावर का फॉर्मूला था E R M S I R M S cos phi, तो ये नियरली हो जाएगा जीरो। इससे ना लॉस हो जाएगा कम। पुराने ट्यूबलाइट में वही दिक्कत होती है कि ज़्यादा पावर कंज्यूम करता था, इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा कंज्यूम करता था। तो वो कम करने के लिए electricity consumption, proper electricity consumption, loss कम करने के लिए फाई की वैल्यू बढ़ाना चाहिए था। बढ़ाने के लिए रेजिस्टेंस कम करो, इंडक्टिव रिएक्टेंस बढ़ा दो। ठीक है बच्चों, ये यहाँ तक मुझे लगता है चैप्टर तो खत्म हो चुका है। मैं न्यूमेरिकल से रिलेटेड ना एक अलग ही मतलब ऐप का आपको लिंक दे दूँगा मैं। उस ऐप में मैं क्या करने वाला हूँ, इससे पूरे के पूरे 16 चैप्टर के जो न्यूमेरिकल्स हो गए वो भी मैं कवर करा के लेने वाला हूँ। तो बस मतलब एक दो दिन में मैं अनाउंसमेंट वैसे कर दूँगा, तो आप उस तरीके से ऐप, ये पूरी तरीके से फ्री होगा, इसमें कोई कॉस्ट नहीं लगने वाला है, पूरी तरीके से फ्री होने वाला है। सिर्फ आपको एक ही चीज़ है, सारा का सारा ऑर्गेनाइज्ड मिलने के लिए मैं ऐप पर आपको दे दूँगा। ठीक है बच्चों, चलिए थैंक यू वेरी मच।